Hello guys, my name is Nitish and you are welcome to my YouTube channel दो दिन पहले मैंने आपके साथ एक वीडियो शेर किया था जहाँ पे मैंने SQL का complete roadmap आपके साथ discuss किया था और उसी वीडियो में मैंने आपके साथ resources भी शेर किये थे कि आप SQL कहां से सीख सकते हो और अगर आपको याद होगा तो मैंने last में ये भी बोला था कि मैं आपके साथ within two days खुद का SQL course शेर करूँगा और इस वीडियो में मैं वही करने वाला हूँ इस वीडियो में मैं आपको end-to-end SQL पढ़ाऊँगा data science के लिए और क्योंकि मैंने एक ही वीडियो में सब कुछ पढ़ाया है बिफोर स्टार्टिंग एक तो points में clear करना चाहूँगा ये जो वीडियो है ये actually मेरा एक pre-recorded course है जो मैंने इस साल के शुरुआत में एक college में लिया था during their placement training तो यहाँ पर you would see कि सामने से कुछ बच्चे questions वगएरा पूछेंगे और reply करूँगा तो थोड़ा interactive है also इसमें मैंने बहुत सारे MCQs वगएरा भी solve किये हैं और बहुत real world datasets लिया है movies का dataset लिया है, Titanic का dataset लिया है तो आप थोड़ा related feel करोगे और एक चीज यह जो पूरा का पूरा course है वो MySQL based है हमने जो database choose किया है वो MySQL है तो यह मैं पहले से clear करना चाता था third point is कि not only इसमें मैंने SQL queries पढ़ाई है end to end, मैंने आपको databases भी पढ़ाई है मतलब database related जो concepts होते हैं कि database क्यों use करना चाहिए और database के जो कुछ important concepts होते हैं जैसे कि ER diagram, keys और database के जो important functionalities हैं सब कुछ मैंने इसमें बहुत आराम से discuss कर रखा है अब यह आपके उपर अगर आप बहुत जल्दबाजी में वीडियो देख रहे हो आपका कुछी दिनों में interview है तो आप जा करके क्या कर सकते हो कि सिर्फ SQL queries के ओपर focus कर सकते हो otherwise I would recommend आप एक बार end-to-end ये वीडियो देख लो एक दो FAQs मैं जल्दी से आपके सामने बोलना जाऊंगा एक doubt आपके दिमाग में आ सकता है कि क्या ये 5-6 गंटे का वीडियो देख करके SQL complete हो जाएगा The answer is no This is a beginner's course अगर आपने ये कर लिया तो आप थोड़ा अगर practice कर लो उसके बाद मुझे लगते हैं कोई भी job interview crack कर पाओगे बट सिर्फ पढ़ करके interviews crack नहीं होगे जो resource मैंने पिछले वीडियो में शेर किया था वो resource इस वीडियो में भी शेर कर रहा हूँ आप लोग make sure ये 5-6 घंटे का वीडियो देखो और इसके बाद जा करके SQL को खुब practice करो और एक बार अगर आपने practice कर लिया तो आपकी probability बहुत high है jobs को crack करने की एक और चीज़ मैंने इसमें एक चीज़ और पड़ाया है कि python के साथ databases को integrate करके SQL को कैसे use किया जाता है ये आपको बाकी जगों पे शायद ना मिले और बहुत लोग बोलेने कि ये उतना important नहीं है but I feel कि आपको इस चीज़ का knowledge होना चाहिए तो ये कुछ बाते थी मेरी तरफ से जो मैं starting में बताना चाहता था that's it now let's start the video so what we are going to do is we are going to take a practical example using which we will understand first of all कि how useful databases are and how can we use databases alongside python ठीक है मेरा पूरा idea आज के session का बस इतना है कि आपको databases के लिए prepare करना है मैं अच्छे से जानता हूँ कि when I was a student and I used to study about DBMS it was one of the boring subjects that I did in my college मतलब मेरे को boring लगता था क्योंकि reason समझ में नहीं आता था और फिर पढ़ते पढ़ते नींद आ जाती थी और आपको भी वही पढ़ना है and I don't want that I really don't want कि आप database को एक boring subject की तरह लो क्योंकि databases actually boring नहीं है जब आप company में जाके काम करोगे databases के उपर तो you would realize कि databases are such an interesting topic और इसको use करते हैं real world में जो चीज़े हैं वो आप बना सकते हो वो swiggy का app बनाना या फिर आप facebook की website बनाना उन सब में databases के concepts use होते हैं तो आज की class में what we will do is we will use database to build class ठीक है तो for that you will have to download a few softwares अभी आप साथ में नहीं कर पा होगे so what you have to do is you have to first download this software called XAMPP XAMPP is a great software जो आप अपने machine पे install करके databases को अपने machine पे run कर सकते हो otherwise आपको कोई server use करना पड़ सकता है AWS जासा तो I prefer XAMPP इसमें दो चीज़े आपको bunny बनाई मिल जाती है एक है Apache which is your web server इसको use करके आप browser में सारा database के साथ काम कर सकते हो second is MariaDB which is basically MySQL का backend ठीक है MySQL हम use करेंगे MySQL is one of the most powerful databases around और अच्छा है बढ़िया है हम इसके उपर काम करेंगे ठीक है तो अगर आप इसको तो what I would suggest is कि अभी आप बैट करके साथ में पढ़ो और बाद में वीडियो को देख करके आप इस पूरी चीज़ को repeat करें इस project को दुबारा से बनाओ ठीक है ओके अब second software जो आपको चाहिए वो है Pycharm Pycharm is a software using which you can write Python का code in a much more managed fashion ठीक है आप ये सारा code वैसे idle में भी कर सकते हो बट Pycharm में बहुत सारे features होते हैं जैसे code का suggestion आता है libraries install हो जाती है वहीं पे मुझे output देख जाता है कुछ भी error होता है तो मुझे पहले ही बता देता है तो ये proper code editor है और इस तरह के code editors के उपर ही काम करोगे जब आप industry में काम करोगे ठीक है तो there are multiple options either you go with Pycharm or you can go with VS code or you can go with whatever atom जो भी आपको पसंदे sublime text ठीक है but I am going to use Pycharm because I prefer writing code python code in Pycharm ठीक है तो देखो setup is very simple what you will do is you will open up Pycharm first you will open up Pycharm this is Pycharm और Pycharm में you would create a new project इस project का नाम आप रख सकते हो hit db demo 2 क्योंकि one मैंने अल्रेडी करा रखा है first batch में यहाँ पे यह मेरा folder बन गया इस path पे my projects db projects के अंदर and I will create a new python file over here by the name of app छीक है and I will create one more file for my database और इसका नाम होगा db helper छीक है अब यहाँ पर आपको इस project में काम करने के लिए एक library install करना पड़ेगा उसको बोलते है mysql.connector उसका काम क्या होता है वो python से mysql का connection करता है so that python में code लिख करके आप mysql के database में changes कर पाऊ या उसको access कर पाऊ तो you will have to import this library called mysql.connector ठीक है अब यह आपको ऐसे error दिखाने लग जाएगा बोलेगा कि यह install नहीं है यह आपको install करना पड़ेगा तो आप क्या करोगे आप नीचे यहाँ पर तर्मिनल में जाओगे यह पाइचाम आपको टर्मिनल का feature देता है टर्मिनल का feature is very simple it's basically command prompt running from this location यह command prompt ही है यहाँ पर बस आपको यह command लिखना है pip install space mysql.connector बस आप यह command लिख करके जैसी enter मार होगे यह install करके आपके machine पर download करतेगा ठीक है internet चाहिए पड़ेगा आपको और यह अभी भी error थो कर रहा है उसका reason क्या है कि मेरे machine पर actually 2-3 versions है python के और मैंने किसी एक version में mysql.connector already install कर रहा है तो यह शायद कोई दूसरा वाला है और कुछ compatibility issue की वज़े से इसमें mysql.connector आ नहीं पा रहा है तो हमें क्या करना पड़ेगा मतलब मुझे क्या करना पड़ेगा हो सकता है आपको यह problem ना है I will go to settings settings में I will go to my project वहाँ से I will go to python interpreter और वहाँ पे मेरा interpreter है 3.8 जिसमें यह सारे modules installed है पहले से ही इन में से कहीं भी mysql.connector नहीं है so I will go to actually मैं 3.8 यूज़ करता हूँ machine learning के लिए so यहाँ पर अगर आप notice करो यहाँ पर काफी सारी libraries है जो machine learning से related है और मैं 3.7 यूज़ करता हूँ for normal python development websites बगेरा बनाने के लिए तो यहाँ पर यह देखो इस जगा पे मेरा mysql connector है ठीक है so I will just click on apply okay और अब क्या हुआ कि मेरा जो back end है मतलब मेरा जो interpreter इस project का वो 3.7 हो गया और 3.7 हो जाने की वज़ेसे वो error चला गया so अगर मैं यहाँ पर mysql लिखूं तो मुझे suggestion आ रहा है like this ठीक है so this is the first line you need this library in order to write code for your databases ठीक है अब यहाँ पर हम लोग का setup complete है हम लोग आके code करेंगे बट उसके पहले थोड़ा सा आप database का flavor लो ठीक है databases कैसे काम करते है so first of all databases क्या होते है database is basically this thing जहाँ पर आप data को organize और store और retrieve कर सकते हो इसके बारे में हम लोग और formal discussion करेंगे when we will reach this part जब हम यह सब पढ़ेंगे database system overview and all यहाँ पर हम बहुत proper theoretical discussion करेंगे today's code is more about hacking hacking in the sense कि आप जल्दी से चीज़े बस एक बार चला के देखोगे ठीक है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे हम एक database create करेंगे और फिर हम उसके साथ काम करना स्टार्ट करेंगे ठीक है तो अभी आपने XAMPP कोल के एक software install किया आप XAMPP को start करोगे जैसे आप start करोगे तो आपको यह control panel दिखाई देता है जहाँ पे बहुत सारी services होंगी Apache, MySQL, FileZilla, Mercury, Tomcat ठीक है अब यहाँ पे यह जो दो services है Apache और MySQL यह आपके काम के services है तो जब आप initially start करोगे तो आपको ऐसे दोनों ऐसा दिखाई देगा आप Apache को start कर दोगे और आप MySQL को start कर दोगे अभी आपको बाकी services से कोई मतलब नहीं है जैसे आप इन दोनों को start करोगे अब आप क्या कर सकते हो अब आप अपने database को अपने browser में open कर सकते हो कैसे you can just go to your browser and you can just type localhost flash phpmyadmin जैसे आप यह open करोगे आपको यह जो दिखाई दे रहा है this is your database server this is not your database database server का मतलब क्या हुआ कि this is a computer server is a computer this is a computer जहाँ पे आपके सारे databases है so it is a computer जहाँ पे multiple databases है और यहाँ पे if you want you can create your own database so यहाँ पे देखो left side में you can see यह मेरे अलग-लग databases है जैसे मैं Amazon type के एक project पे काम कर रहा था तो मैंने Amazon बोल के एक database बनाया यह कभी मैंने sample बोल के एक database बनाया यह मैंने test बोल के database बनाया ठीक है now if you want you can create a new database on this database server कैसे यहाँ पे databases का option है इस पे आप जैसी click करोगे यहाँ पे आपको create database का option आएगा ठीक है यहाँ पे आप क्या करोगे आप यहाँ पे एक database का नाम दे दो hit-db-demo last class में मैंने बनाया था और मैं जैसी create पे click करोगा यहाँ पे notice करना यहाँ पे database आ जाएगा यह देखो अब मैं जैसी click करोगा इसके उपर यहाँ पे यह दिखाई दे रहा है no tables found in database now one important concept is this कि आप directly database के अंदर data store नहीं करते instead आप क्या करते हो database के अंदर tables बनाते हो और tables के अंदर rows and columns में data store करते हो I hope आपको यहाँ तक समझ में आ रहा है ठीक है तो अधा पूरा the hierarchy is this कि first database server होता है उसके अंदर database होता है उसके अंदर tables होते हैं और tables के अंदर rows and columns होते हैं जहाँ पे आप data store करते हो ठीक है अब हमें कौन सा table create करना है हम बनाने वाले हैं एक login registration system जहाँ पे हम user को login करवाएंगे उसको registration करवाएंगे तो basically मुझे एक table चाहिए to store user का information और currently मैं क्या-क्या information store करने वाला हो I am going to store user का नाम उसका email और उसका password if you want आप और चीज़े भी store कर सकते हो we are just going to store three things name, email and password and we will store one more thing called user ID जहाँ पे हम उसका एक unique ID store करेंगे जैसा college में आपका role number होता है तो हम एक table बना रहे है by the name of users जिसमें 4 columns होंगे जैसे मैं यहाँ पे go पे click करूँगा एक नया page खुलेगा जो काफी दरावना लगेगा यहाँ पे आपको अपने database का description देना है कि column by column क्या क्या है उसके अंदर ठीक है तो यहाँ पे first row में आपको first column का information देना है मैं बोल रहा हूँ मेरा first column का नाम होगा ID second का नाम होगा name third का होगा email और fourth का होगा password ठीक है फिर आपसे पूछा जा रहा है कि what will be the type of your database ठीक है so मतलब type of your database नहीं type of the column of your database so ID का type क्या होगा integer क्योंकि ID integer होगा name कैसा होगा यहाँ पे string नहीं होता यहाँ पे var care होता है variable character email कैसा होगा var care होगा variable character password कैसा होता है var care होगा variable character ठीक है मतलब आप 11 digit का integer store कर सकते हो तो मैंने वहाँ पे 11 लिख दिया या फिर नहीं भी लिखो तो चलेगा by default 11 होता है ठीक है var care में the maximum string that you can store is of length 256 0 से 255 तो मैंने तीनों जगा maximum value डाल दिया क्योंकि मुझे tension नहीं लेना now you might ask कि what if मुझे 255 से ज़ादा बड़ा कुछ store करना है जैसे कि user ने blog लिखा तो उसके लिए एक दूसरा option होता है उसको बोलते है text बट हम text नहीं use करेंगे हम var care use करेंगे ठीक है now इसके बाद एक important concept ये है कि यहाँ पर एक option होता है AI बोलके AI मतलब auto increment मैं क्या करूँगा मैं अपने ID को AI कर दूँगा AI करने का logic क्या होता है कि जैसे जैसे आप नया user add करते हो तो आपको हर अगले user का ID पिछले वाले user से एक बढ़ा के करना होता है तो जब आप नय user को डाल रहे हो database में तो आपको हमेशा पहले चेक करना पड़ेगा कि last user जो है उसका ID क्या है और फिर उसमें एक add करके add करोगे फिर से उसको database में अब यह थोड़ा hectic काम है तो इससे अच्छा यह है कि मैं अपने database को क्या बोलता हूँ कि तुम चेक कर लेना कि last user जो है उसका ID क्या है उसमें एक add करके automatically insertion कर देना मुझे attention नहीं लेना that is AI अब मैंने जैसी यहाँ पर AI किया यह index automatically primary हो गया इसका मतलब यह जो मेरा column था इसको मैंने primary key बना दिया अब primary की क्या होता है यह हम बहुत detail में पढ़ेंगे इस पॉइंट पर बस ऐसे समझ लो कि इन चार columns में से मुझे कोई एक column ऐसा चाहिए था जिसको use करके मैं सारे users को uniquely identify कर पाऊँ जैसे आपके college में अगर मुझे आप तक पहुँचना है तो unique identifier would be your role number क्योंकि नाम भी repeat हो सकता है तो आपका role number would be a better unique identifier separate users ठीक है and that's it इतना करके आप बस यहाँ पर save पर click करोगे and आपका table बन जाएगा तो अभी तक हमने क्या किया guys अभी तक हमने अपना zamp install करने के बाद database server open किया उसके अंदर एक नया database बनाया और उस database के अंदर एक नया table बनाया that's it हभी तक हमने इतना ही काम किया ठीक है अब एक important discussion और वो discussion यह है कि आप कभी भी किसी भी database के साथ कितना भी complex project कर रहे हो कितना भी complex maybe आप facebook बना रहे हो या फिर आप college का website बना रहे हो किसी भी complexity level का project अगर आप कर रहे हो तो आप database में सिर्फ 4 ही काम करते हो you do this crud crud में c का मतलब होता है create r का मतलब होता है retrieve u का मतलब होता है update d का मतलब होता है delete तो आप कभी भी एक database से जब interact करते हो तो आप इन 4 में से कोई एक ही operation करोगे सोच के देखो जब मैंने database बनाया तो मैंने create किया जब मैंने table बनाया तो भी मैंने create किया अब सोच के देखो अगर मैं login कर रहा हूँ एक user को एक webpage में एक user अपना email password डाल रहा है और login बटन पे click कर रहा है सोच के बताओ ये operation इन 4 में से कौन सा होगा I guess आपको समझ में आना चाहिए you are doing retrieve आप पूछ रहे हो कि ये email और ये password का बंदा database में है की नहीं तो आप search कर रहे हो तो login करना is a good example of retrieve करना अब माल लो आपने क्या किया आपने अपने किसी friend के post पे कुछ comment किया था जो की बहुती अच्छा था जो उसके पापा नहीं देख सकते थे तो आपके दोसने आपको call किया और बोला भाई comment edit मार दे तो जो आप comment edit कर रहे हो it's actually a good example of update कुछ भी level पे edit करना is a good example of update आप whatsapp पे message भेज़े आपने realize किया कि नहीं भेजना था आपने जट से delete कर दिया this is an example of delete सोच कि देख लो आप इतना सारा काम दिन भर में करते हो 50 applications यूज करते हो किसी भी application का कोई भी operation imagine कर लो and you would realize कि वो हमेशा इन चारों में से कोई एक काम ही होगा हमेशा database मतलब ये चार काम और जैसी आप ये समझ जाते हो ना फिर databases के उपर काम करना रोड़ा easy हो जाता है because at the end you know कि कुछ भी कर रहो हूँ यही चार चीज़े तो कर रहो हूँ मैं अपना database को drop कर रहो delete कर रहो that is deletion मैं अपने table में दो columns add कर रहो that is update करना मैं किसी को search कर रहो that is retrieving so you do these four operations only that's it that's the idea और यह हम follow करेंगे so सबसे पहले what I will do is मैं यहाँ पर using zam I will show you कि आप कैसे यह चारो operations कर सकते हो ठीक है so सबसे पहले मैं आपको insert operation दिखाता हूँ कि how can you add a new user to your table यहाँ पर आपको insert tab दिखाई देगा insert में आपको क्या करना है यहाँ पर आप let's say आपने user को add किया you are just providing all the necessary details और यहाँ पर आपने डाल दिया one two three four ठीक है I am not passing id I hope आपको समझ में आ रहा है क्यों मैं ऐसा कर रहा हूँ क्योंकि id is auto increment मेरा mysql automatically figure out कर लेगा कि boss यहाँ पर क्या करना है ठीक है so अगर मैं वहाँ पर जाओ और go पर क्लिक करो ठीक हो वो क्या बोल रहा है one row inserted ठीक है और अगर मैं browse पर जाओ you can see कि हमने हमारा पहला user add किया हमारे database में ठीक है एक और user को add करते है insert पर क्लिक किया एक दूसरे user को add किया unkit unkit add the rate gmail.com password उसका कुछ भी है और go पर क्लिक कर दिया और अब फिर से browse पर क्लिक किया we have two users so आपने just देखा how can you add a new user to your table using the insert tab ठीक है अब मैं आपको जल्दी से देखाता हूँ search करना ठीक है कि नितिश नाम से कोई बंदा है की नी मैंने go पर क्लिक किया ये देखो ये बंदा है मैं फिर से search पर गया मैंने search किया कि कोई बंदा one नाम से है की नी go पर क्लिक किया देखो फिर से है मैं search पर गया मैंने check किया कोई ऐसा बंदा है जिसका id 0 से लेके 5 तक के बीच में हो मैंने go पे click किया और actually दो users है जिनका id 0 से 5 के बीच में तो you can actually do very flexible searching retrieve operation on your database वो हम करेंगे जब हम यह सब पढ़ेंगे यहाँ पर retrieving data जब हम पढ़ेंगे तो we will learn these concepts बहुत carefully और मैं आपको practically भी करके दिखाऊंगा बट अभी बस आपको flavor दे रहा हूँ कि यह 4 operations होते हैं तो searching आपने देखा अब देखो update कैसे करते हैं let's say यह मेरा user है मुझे इसका password update करना है second वाले का तो मैं बस इसके उपर double click कर दूँगा और मैं लिख दूँगा 2345 और मैं बहारा के click कर दूँगा यहाँ पर देखो लिखा रहा है one row affected और यहाँ पर you can see आपका second user का password आपने edit कर दी आप उसका name, email, कुछ भी edit कर सकते हो you can edit everything ठीक है? you can also delete stuff यहाँ पर देखो हर row के आगे delete का option आ रहा है let's say मुझे first user को delete करना है मैंने first वाले पर click किया, ok पर press कर दिया और यह देखो delete हो गया तो अभी हमने just देखा कि यह 4 operations आप database में कैसे करते हो but obviously यह 4 operations आप database में घुस के नहीं करते what you do is यह 4 operations आप python या किसी और programming language के through करते हो आपको यह access नहीं रहता कि आप directly database में घुस करके सब कुछ कर रहो यह सारा काम आप programming language के through करो ले ठीक है, तो what I will do now is इस database को use करते हुए I will create a छोटा सा project जिसको use करके आप login registration करवा पाओगे इस database के अंदर, that is going to be our end goal for today's class ठीक है, let's start with the coding part कि कैसे हम यह login registration system बना सकते no swarm, once the data is deleted you cannot retrieve it इसलिए delete नहीं करना चाहिए delete नहीं करना चाहिए, बहुत careful रहना चाहिए, databases के साथ जब आप deal कर रहे हुए, आप तो भी ultra careful ठीक है, तो yeah, let's start with the project guys, let's start with the project ठीक है, so सबसे पहले मैं app.py में जा रहा हूँ, यहाँ पे मैं अपना सारा logic लिखूँगा, related to my project और database से related सारा logic मैं इस file में लिखूँगा, ठीक है देखो, सबसे पहले I am creating a class, let's say हम एक project बना रहे है, flip card तो flip card का login system बना रहे हैं, ठीक है यहाँ पर we will have constructor जो की क्या करेगा इस method को call करेगा menu बोल के, ठीक है और मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर menu बोल करके, एक function बना रहा हूँ, एक method बना रहा हूँ, ठीक है और यहाँ पर लिखा हुआ है तो हमारे पास GUI बनाने का capability नहीं है इसलिए हम गरीबी में यह गरीब वाला menu बना रहे है जो हमने पहले भी कभी बनाया है जहाँ पर लिखा हुआ है enter one two register two enter two two login anything else two leave ठीक है, कुछ भी और प्रेस करेगा प्रोग्राम बंद हो जाएगा ठीक है यहाँ अभी जीद, you can use VAMP VAMP भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं दोनों सेम ही चीज़ होता है ठीक है user कुछ input देगा उसको मैं एक variable में ले रहा हूँ user underscore input ठीक है, like this और यहाँ पर I am just writing up routing code it says if user input is equal to equal to string of 1 I will call self.register बोल के function elif user input is equal to equal to 2 तो I will call self.login बोल के function और else user ने कुछ भी और प्रेस किया तो what I will do is I will import sys call a library and I will write sys.exit with an error code of 1000 कुछ भी एक error code डाल सकते हो यह आपकी company का internal code हो गए और फिर हम क्या कर रहे है यहाँ पर जा रहे है and we are creating a function called register ठीक है meanwhile अब आपको क्या करना है जब आप इस class का object बनाओगे यहाँ पर फिलाल मैं pass लिख देता हूँ जब आप यहाँ पर इस class का object बनाओगे obj is equal to flip cart इस class का जब आप object बनाओगे तो यह constructor trigger होगा और menu को call करेगा इसी step में आपको क्या करना चाहिए you should connect connect to the database यह साही time है database से connect करनेगा ठीक है database से connect करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा हमें उस file को call करना पड़ेगा so we will write from actually यहाँ पर what I will do is I will write the code to connect to the database ठीक है so यहाँ पर we will create a class by the name of db helper ठीक है और इसके अंदर we will write a constructor और यहाँ पर आपको बस एक line का code लिखना है mysql.connector.connect बोल के एक function होता है जिसमें आप चार चीज़े provide करते हो और वो चार चीज़े होती है पहला host मतलब IP address of your database server जो अभी है फिलहाल local host मतलब मेरा खुद का machine आपका username क्या है उस machine के उपर सभी का root होकर जब आप zampt install करोगे what will be the password password सभी का blank होता है और database का नाम क्या है आपके database के server के उपर क्योंकि देरा multiple databases हमारे database का नाम है hit-db-demo you can see that यह देखो यह हमारे database का नाम hit-db-demo ठीक है जैसी आप यह code run करते हो यह function आपको पलट करके connection object देता है जिसको आप store कर लेते हो in a variable ऐसा क्यों करते हो क्योंकि database बहुत शक्की मिजाज का बंदा होता है वो जितनी बार आप उससे बात करने का try करोगे उतनी बार आपको बोलेगा login करो उतनी बार बताओ अपना username password तो आप क्या करते हो एक बार login करके वो details इस object में store कर लेते हो अब इस object को use करके आप हर बार आगे subsequently डेटाबेस से बात कर सकते हो ठीक है अब बस आपको इस चीज करने आपको एक connection object आपने बना लिया आपको एक cursor object बनाना होता है so cursor object क्या होता है it's basically an object in python जिसके बास capability है database से बात करने का ठीक है वो आपको बनाना जरूरी है so मैं cursor object बना रहा हूं मैं उसका नाम रख रहा हूं my cursor and this will be equal to cell.con.cursor like this अब मैं इस my cursor को use करकर के बार-बार database से बात करूँगा ठीक है now this step is risky because यहाँ पर आप database से connection कर रहो कुछ भी हो सकता है यह machine हो सकता है बंद हो जाए hack हो जाए या फिर आपने कुछ गलत बता दिया कुछ भी हो सकता है तो यहाँ पर गलती होने का chance है तो आप इस पूरे code को try के अंदर डाल देते हो like this और यहाँ पर आप लिख देते हो accept और accept में आप print कर देते हो let's say you print कुछ भी connected to database और यहाँ पर आप else में आते हो और यहाँ पर आप print कर देते हो some some error occurred could not connect to database ठीक है that's the code right अब आप क्या करोगे बस यहाँ प्या होगे इस वाली file में और यहाँ पर आप क्या करोगे सबसे पहले import करोगे from db helper file I'll import the db helper class और इस class के constructor में आप क्या करोगे इस class का object बनाओगे कैसे ? you would write self.db यह आपके database object का नाम है and this will be equal to db helper class का object so जैसे आप इस class का object बनाओगे automatically यह पूरा code execute होने लग जाएगा और आप connect कर जाओगे और या तो यह print होगा या तो यह print होगा let me show you मैं क्या कर रहा हूँ मैं इस code को run कर रहा हूँ इस वाले को नाम तो सही है क्यों run नहीं कर रहा है यह code sir db hepler हो गया sir उपर class db hepler हो गया oh sorry कैसे तुम को दिखा पहले ही देखिया था क्या तुमने ने तो फिर वहाँ भी गलत ही आया हो गया या वहाँ भी गलत ही पकड़ा होगा उसने db helper है यहाँ पर मैंने गलत ही लिखाता है इसका मतलब this should be db helper यही तो फाइदा होता है code editors का वो reason नहीं है अभी भी error वही आएगा अगर मैं इसको दुबारा run करू could not connect ऐसा क्यों हो रहा है mysql.connector.connect host मैंने प्रोवाइड किया user root है password blank है और database यह है कोई और database ट्राई करते हैं जो हमारे यहाँ पर है sample बोलके database है अगर मैं यहाँ पर लिखू sample क्या मैं sample से connect कर पा रहा हूं sample let's see sample भी connect हो रहा है की नहीं नहीं connect हो रहा है क्या reason हो सकता है exam तो चल रहा है exam तो चल रहा है hmm host user name तो नहीं होता I'll just check user name होता है तो शायद बलती हो सकती है हाँ my bad so actually यहाँ पर user name होता है यह parameter का नाम ठीक है and you would see connected to database ठीक है अब यहाँ पर आप कुछ भी गलती करोगे let's say आपने कुछ ऐसा database का नाम दे दिया जो नहीं है जैसे कि यह database नहीं है तो क्या होगा यह code यह out अगर मैं यहाँ पर कुछ गलत डाल दूँ तो कुछ भी हो रहाँ जा यह code गलत में कैसे काम कर रहा है गलत में it should not work except में except मैंने लिख रहा है connected to database अरे यार यही पर मैंने उल्टा लिख रहा है जब यह नहीं हो रहा है तो मैं बोल रहा हूँ कि connected to database और else में मैं बोल रहा हूँ कि some error इसलिए शुरू मैं connect हो गया था अभी disconnected है sorry my bad अगर accept हुआ it means कुछ error हुआ और यहाँ पर अब बाकी changes में revert कर रहा हूँ यहाँ पर user नहीं होता user name नहीं होता user ही होता है और यहाँ पर सब कुछ ऐसा ही लिखा sorry it was a stupid mistake अब इसको run करने पर it should show connected ठीक है और अब अगर मैं यहाँ पर जाके database का नाम गडबड कर दूँ let's say hit demo one कर दूँ और अब run करूँ तो अब यह error आएगा ठीक है some error record अगर आप यहाँ पर जाओ यह कुछ भी और करो माले लो आपने IP address गलत लिखा यह यह server down है database server down है in that case also it will throw this error some error record ठीक है अब अगर आप चाहते हो कि इसके बाद error है तो code काम ही ना करे तो आप यहाँ पर भी import कर सकते हो sys ठीक है और यहाँ पर आप लिख सकते हो sys.exit0 0 is the exit code for database error let's say तो आप code आगे जाएगा ही नहीं अगर कुछ भी आपने गलत दिया code फट जाएगा और आगे नहीं जाएगा यह देखो इसके आगे गया ही नहीं which is good user को हम आगे नहीं भेजना चाहते सब कुछ मैं ठीक करते तो और यह code लिख करके I'll go back and now we are here यहां तक आई हो आपको कोई पहशानी नहीं होनी चाहिए हाँ अभी जी we can also create database using code वो हम करेंगे मंडे को मंडे को हम python में code लिख करके या फिर sql में code लिख करके we'll create our database जैसे आज हमने क्या कि हमने directly GUI को use करके database create कर दिया था मंडे को हम लोग code से create करेंगे ठीक है उसको sql बोलते है sql query run करेंगे ठीक है so now guys अब हमें क्या करना है यह register function बनाना है so register function बहुत simple है आप user से तीन चीज़े मांगोगे आप सबसे पहले पूछोगे enter the name उसको आप एक variable में store कर लोगे let's call it name फिर आप एक और variable बनाओगे email बोलके और इसमें आप store कर लोगे जो भी user email देगा ठीक है फिर आप लिखोगे password input enter the password ठीक है तीनों चीज़े मांगने के बाद आप क्या करोगे आप self. आप यहां पर एक function लिखोगे इस class में एक method लिखोगे registration करवाने का you will create a method by the name of register और इसको चाहिए होगी टीन चीज़े एक name एक email और एक password और यहां पर आप वो code लिखोगे जिससे database में actual registration होगा ठीक है अब यहां पर आपको सीखना पड़ेगा SQL queries जिसके उपर आप काफी time spend करोगे यह पूरा part SQL queries का ही है SQL का मतलब होता है structured query language which is kind of the programming language for databases ठीक है तो जब भी आप यहां पर कुछ नया insert कर रहे थे let's say मैं यहां पर फिससे एक नया value insert कर रहा हूँ तो actually behind the scenes वो SQL query run हो रहा था I'll show you कि कहां पर run हो रहा let's say 1234 is the password और मैं आप यहां पर go पे click किया था तो आपको यह दिखाई दिया था कि एक row insert हो गया but behind the scenes यह code run हो था this was the code जो execute हो था यही same code हमें क्या करना पड़ेगा python में run करना पड़ेगा to register a new guy so what you will do is you will use the cursor object हमेशा database से बाग करने के लिए cursor object को use करोगे और इस object के अंदर एक class इस object के class के अंदर एक method होता है उसको बोलते है execute ठीक है और इस execute में you pass the query you pass the query like this ठीक है you pass the query like this और यहाँ पे what you will do is अगर आप यह query run करोगे तो हर बाल यही values insert होगी obviously आपको यह नहीं चाहिए आपको यह चाहिए कि जो name, email और password में है यह values insert हो so what I will do is I will just create string formatting जो मैं अपने strings में बढ़ा था like this and like this और आप बाहर आओगे और यहाँ पे dot format में लिख दोगे name, email and password चीक है यह आप क्या करोगे यह query execute करोगे और यह query since आप database से connected हो यह string जा करके database पर run कर जाएगा और insertion हो जाएगा ठीक है you have to just make sure कि जब आप insertion करते हो उस process में in fact आप कभी भी अगर कोई write operation perform कर रहे हो मतलब अगर आप update कर रहे हो delete कर रहे हो या फिर create कर रहे हो तो you always have to write this commit वाला step ठीक है अब यह commit step क्या होता है यह हम बहुत detail में पढ़ेंगे जब हम लोग acid properties पढ़ेंगे databases का वहाँ पर आपको यह समझ में आएगा but for now बस ऐसे समझ लो कि this is a two step process to register a new user into your database अब यहाँ पर गडबड हो सकता है इसलिए आप क्या करोगे इस पूरे code को try accept block के अंदर डाल दोगे so अगर आपने इसको try के अंदर डाल दिया यहाँ पर आपने लिखा accept और अगर accept में घुसे तो आप return कर रहे हो minus one मतलब कुछ error हो गया और else में आप return कर रहे हो one मतलब सही से insertion हो गया ठीक है this is the logic राजदीप my cursor is an object जिसको use करके आप database से बात करते हो उसके अंदर ऐसे functions है जो database से आए होए data के साथ काम कर सकता है it is a object a class specifically created to interact with database बस यही समझ लो उसके अंदर functions जो है वो database से बात करने में आपको help करते है ठीक है so अब देखो यह register function को अगर आप name, email और password देते हो तो यह आपको minus one return करता है या one return करता है minus one का मतलब insertion नहीं हुआ और one का मतलब insertion हो गया ठीक है so आप मैं क्या करूँगा इसी register को call करूँगा यहाँ वाले register से ठीक है क्योंकि मेरे पास name, email, password है I would write self.db.register और register में आइल पास name, email and password ठीक है और वो palette के मुझे minus one या one देगा तो I would store it in response बोलके एक variable और अगर if response is one इसका मतलब वहाँ से insertion हो गया I would print registration, registration, successful ठीक है and I will call self.menu again ठीक है else I would print registration, failed और in fact in any case हम लोग menu उसको दिखाएंगे तो इसको बाहर ले आते है over here, ठीक है that's the code for registration एक बार इस code को try करते हैं गईस मैंने इस code को run किया यहाँ पर मैंने डाला one enter your name तो मैंने कुछ नया नाम डाला रचसे amit amit at the rate gmail.com password 1234 enter मारा, it says registration successful और फिर से ये menu आ गया जाके देखते हैं database में amit insert हुआए कि नहीं ये देखो एक और बार try करते हैं फिर से हमने किया one मैंने लिखा ankita ankita at the rate gmail.com 2345 enter मारा, फिर से successful browse पे गए ये देखो अगला user भी add हो रहा है so that is how you do registration guys that is how you do registration ठीक है so यहां तक अगर आपको कोई परिशानी है please let me know this is the code जो हमने लिखा registration का और उसमें हम इस function को call किये जो कि इस class का function है जिसका काम था database में actual insertion करना और आप ऐसा ही करते हो guys आप हमेशा database का code अलग रखते हो और अपना बाकी application logic अलग रखते हो और in fact आपका जो view होता है जो user को दिखाई देता है वो भी अलग रखते हो but since हमारे पास कोई view नहीं है user को दिखाने के लिए कोई GUI नहीं है इसलिए हमने third file नहीं बनाया इसलिए हमने third file नहीं बनाया so login के लिए मैं फिर से database में घुस करके एक function मनाऊंगा database में घुस करके पहले मैं एक function मनाऊंगा इस function का नाम होगा search और अगर आप इसको एक email और एक password अगर देते हो तो यह search करेगा कि यह email password वाला बन्दा database में है की नहीं अब यहाँ पर you run a different SQL query यह SQL queries आप पढ़ोगे next week but इस बार जो SQL query है वो ऐसा दिखाई देता है so you would write you would write self dot फिर से my cursor इसके पास है execute हमेशा SQL query execute के अंदर ही execute होता है ठीक है और यहाँ पर you would write this query you would write select all the rows from users table wherever email का value is like email like email and password का value is like password और आप बाहर आ करके dot format लिख होगे और यहाँ पर आप पास कर दोगे उपर से आपको जो email और password मिल रहा है this is the query इस point पर आपको इन queries का जाधा tension नहीं लेना है यह queries हम लोग बहुत detail में next week पढ़ने वाले है आज की class का main objective is कि आपको दिखाना है कि future में जो आप पढ़ने वाले वो किस तरीके से useful है इस तरह के applications बनाने में तो अभी tension मतलो अब यह query जब run होता है तो यह read query है this is not a write query write query क्या होता है जब आप database में changes करते हो जैसे कि create, update or delete this is a read query, retrieval यहाँ पे कुछ data palette करके आता है तो आप क्या करते हो आप यह code लिखते हो self अब जैसे आपने यह code run किया तो इस code से जो भी data palette के आया वो my cursor में आके store हो गया तो आप लिखते हो self.mycursor.fetchAll बोलके एक function होता है जो वो सारा data fetch करके आपको देता है और आप उसको एक variable में store कर लेते हो and you call it data और अब आप यहाँ पे print कर रहे हो whatever is inside data यहाँ तक आईकेस कोई परिशानी नहीं है यही हमारा function ठीक है अब मैं गया वापस app.py में और यहाँ पे मैंने एक function मनाया by the name of login और यहाँ पे मैंने user से सबसे पहले मांगा enter email और इसको एक variable में store कर लिया by the name of email फिर मैंने एक और variable मनाया password और इसमें मैं user से मांग रहा हूँ input enter password मिरे पास email भी है मिरे पास password भी है अब मैं self.db object यूज़ करूँगा db object के पास search वाला function है जिसको दो चीज़े चाहिए name और sorry email और password वो मैं भेज़ दूँगा क्योंकि मिरे पास दोनों है सो मैंने लिखा email, password ठीक है अब ये function call हो जाएगा ये execute हो जाएगा data fetch होगा और data print होगा अब देखो इससे क्या होगा मैंने इस code को run किया और मैंने इस बार लिखा तू और उसने मैंसे पूछा email डालो मैंने डाला nitsh nittish gmail.com enter मारा 1234 जैसी मैंने enter मारा ये देखो guys database से ये data return हुआ एक list के अंदर एक tuple है और उस tuple में उस user का सारा information है उसका id है उसका name है उसका email है और उसका password है अब देखो अगर मैंने इस code को दुबारा run किया और इस बार मैं कुछ गलट डालो एक ऐसा user जो exist ही नहीं करता लाइक ये user exist नहीं करता तो मुझे पलट के क्या मिल रहा है एक empty list जिसमें तेरा zero tuples it means ऐसा कोई user मुझे नहीं मिला तो अगर आप मुझसे कोई पूछे कि how can I decide कि login हुआ कि नहीं तो बहुत simple है जब मैं इस function को call कर रहा हूँ तो वहाँ से पलट के मुझे data मिल रहा है मालो जो भी data आ रहा है वो यह function मुझे return कर दे रहा है तो मैं उस data को receive कर रहा हूँ in a variable called data और अब मैं यहाँ पर check कर रहा हूँ कि यह data is actually a list या तो tuple वाला list या तो empty list तो मैंने check किया if length of data is equal to equal to zero इसका मतलब क्या हुआ कि जो भी details मैंने डाले वैसा कोई user exist नहीं करता तो I would print incorrect incorrect email slash password मैंने क्यों नहीं बता है उसको password गलत है कि email गलत है क्योंकि मैं उसको confused रखना जाता हूँ he might be a hacker मैं क्यों बता हूँ कि email गलत है या password गलत है ठीक है और else और by the way यहाँ पर मैं उसको फिर से login के पास ही भेज़ दूँगा वो दुबारा login कर पाएगा else else मतलब जो data है उसके अंदर at least एक item है इसका मतलब हो गया कि भाईया वहाँ पर कोई ना कोई user है ठीक है तो उस case में मैं बस क्या करूँगा मैं लिखूँगा print hello comma मुझे user का नाम निकालना है तो user का नाम निकालना है मतलब मुझे उस list के अंदर गुसना है पहले tuple के अंदर गुसना है और उसके second item को निकालना है क्योंकि वहाँ पर नाम है तो I would write data का first item will be the tuple और tuple का first item will be the name and that's my code अगर मैं इसको run करूँ और यहाँ पर 2 लिखूँ और यहाँ पर मैं अगर सही वाला डालू nitish at the rate gmail.com password is 1234 दिखो क्या रहा है hello Nitish बड़ अगर मैं यहाँ पर कुछ और डालू let's say कोई और user ankita let's say ankita2345 उसका password है मैंने लिखा 2 यहाँ पर मैंने लिखा ankita at the rate gmail.com 2345 enter मारा देखो यहाँ आ पर आ रहा है hello ankita it's as if आप ऐसे समझ सकते हूँ कि हर किसी को उसका profile page दिख रहा है अब obviously मैं पास profile pages नहीं है इसने मैं string के थ्रूँ आपको बताना चाहता हूँ कि we are able to identify कि login कौन user कर रहा है ठीक है अब यहाँ पर आप क्या आगर सकते हो यहाँ पर उपर में you can create one more menu you can create one more menu like def login menu यह उन users को दिखाऊगे जो login कर चुके है ठीक है so what you will do is आप यहाँ पर यहाँ पर you will write input यहाँ पर you would write one enter one to see profile two enter two to edit profile three enter three two delete profile something like that ठीक है और enter four two logout जो options आप देते हो GUI में वही same options हम अपनी गरीबी में दे रहे यहाँ से आप user से input मांग सकते हो और फिर accordingly अलग-लग functions बना सकते हो जो कि हम बनाना सीखेंगे आज की class का objective वो नहीं है और यहाँ से आप फिर क्या कर दोगे आप call कर दोगे self.login menu को और अब अगर आप उसको run करो तो लेट से अगर आप कुछ गलट डाल रहे हो जो user नहीं है तो आपको यह input मिल रहा है incorrect email password और आपको दोबारा बोला जा रहा है एंटर करने के लिए और मैं इस बार सही डाला nitish at the rate gmail.com password 1234 और इस बार देखो मिरको बोल रहा है hello Nitish और अब बोल रहा है enter 12C profile enter 2 to log edit profile enter 3 to delete and enter 4 to logout ठेक है and that is how guys you build applications बतलब अब I know this is not the most complex application that you will do but यह application अगर आप आदे घंटे 45 minutes में बना सकते हो using databases imagine अगर आप एक पूरा महीना किसी project के उपर काम करो तो you can actually build any of the products that you use on a daily basis आप Amazon बना सकते हो आप clipcard बना सकते हो आप gana.com बना सकते हो आप कोई भी website बना सकते हो अगर आपके बस database का power हो database has made this so easy सारा data यहाँ पर maintained है और आप इसी data से पूरे टाइम इंटराक्ट करेगा इसी data से आपका Android आप भी इंटराक्ट करेगा इसी data से आपका iOS आप भी इंटराक्ट करेगा so database is a central figure in software development और problem क्या है कि हम college में पहले पढ़ते हैं DBMS as theory तो जैसी हम यह सब पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे rules हैं कि इस तरह से करो उस तरह से करो तो पहले हमने कुछ बनाया ही नहीं फिर उसके पहले हम इतना सारा ग्यान दे दिया गया तो हम चट जाते हैं बोर हो जाते हैं then we leave कि छोड़ो यार क्या फालतू है but when you go to a company and when you are actually working as a web developer or a software developer then you would realize कि okay database is a must concept जब मैं college में था trust में मैंने बहुत मुश्किल से पढ़ाई करके paper निकाला था but जब मैं industry में आया और मैंने 2-3 projects बनाए उसके बाद मैंने सबसे बहले एक database की proper किताब खरीदी जो मेरे को पढ़ने में एकदम नफरत होती थी college में वो किताब खरीदी आज तक वो किताब यहाँ पे पीछे shelf में रखा हुआ है और उसको मैं refer करते रहता हूँ यह सब पढ़ने के लिए कि अच्छा यह इसके good practices है इसके bad practices है trust me guys if you are good at databases आप कभी भी कम package वाला job नहीं लोगे जिस software developer को database अच्छे से आता है he can become a very good back-end engineer और back-end engineers जो अच्छे होते हैं उनका salary तगडा होता है ठीक है okay yeah guys okay so let's start with DBMS and थोड़ा सा आठका class theory based है ठीक है कल से ऐसा नहीं रहेगा कल से चीजें practical होंगी हम लोग queries वगरा लिखेंगे but today's class is mostly theory और इतना थेवरी आपको I would say पता होना चाहिए I would not say कि फाल्तु है ठीक है so let's start with DBMS we'll start with this basic question data क्या होता है कोई answer करेंगा data क्या होता है क्योंकि कोई words ही नहीं बचते data क्या होता है बताने के लिए तो what is data यह काम करते है google करते हैं what is data data are characteristics or information usually numeric that are collected through observations ठीक है DBIR data आपको पता है क्या होता है हाँ सही बोला पिनाकी ने raw facts and figures perfect data होता है raw facts and figures अब data से आप क्या कर सकते हो आप information create कर सकते हो तो अगर आप उसके उपर processing करो तो आप उसको information में convert कर सकते हो और फिर आप information से knowledge create कर सकते हो I'll give you one example यह example in 3DQ में ही पढ़ा मैंने उन लोगोंने यह example दिया कि 90 के उपर है यह data है marks 90 के उपर है अब इससे information क्या हुआ first division और knowledge क्या हुआ कि वो topper है class का यह knowledge बन गया तो यह एक pyramid है यह आपको समझना होता है सबसे bottom में होता है data उसके उपर होता है information और information के उपर होता है knowledge तो इसलिए data is kind of important आपको सबसे पहले समझना चाहिए requirements of data अगर आप databases का बात कर रहे हो databases के context में बात कर रहे हो data का तो data के यह 5 properties होनी चाहिए ठीक है पहला होता है integrity integrity का मतलब data should be accurate and consistent दोनों words का मतलब समझना accurate का मतलब वो सही चीज बता रहा है और consistent का मतलब हमेशा जो बता रहा है वही बता रहा है मेरा नाम क्या है नितिश this is accurate information कल भी मेरा नाम क्या है नितिश मरने तक मेरा नाम क्या है नितिश that is consistency तो integrity होना चाहिए एक accuracy होना चाहिए और consistent होना चाहिए that is integrity database में जब भी data रखोगे it has to be it has it should have integrity ठीक है second availability हमेशा अवेलेबल होना चाहिए अगर आप एक social networking website बना रहे हो जहापे आप database से data निकाल निकाल के users को दिखा रहे हो तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि 12 बज़े से लेगे एक बज़े तक user अपना profile नहीं देख सकता या किसी time पर profile अवेलेबल नहीं है कि उसमें किसी भी level पे कुछ भी problems अकर करे तो security होना चाहिए data का कि वो हमेशा secure रहे data जैसा है वैसा है उसमें कुछ परिशानी नहीं होना चाहिए independent of application एक database application अगर आप बना रहे हो लेट से आप facebook जैसा कोई application मना रहे हो तो वो application एक ही database से चलेगा और वो database का application android में भी खुलेगा ios में भी खुलेगा website भी बनेगा desktop software भी बनेगा सभी जगह से same data आपको दिखाई देना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि मेरा नाम android पे कुछ और दिख रहा है iphone पे कुछ और दिख रहा है same data should be available across platforms, across applications and the last one is concurrency same data को अगर multiple लोग access कर रहे हैं तो सबको same चीज दिखाई देनी चाहिए और in fact सब कोई सारा data access कर पाए यह ensure करना पड़ता है इसको बहते है concurrency तो यह requirements पकड करके databases design होते हैं तो अब एक question आता है और उसलिए आता है क्योंकि एक चीज हमेशा आपको पता चलनी चाहिए पता होनी चाहिए if you are going to become software developers especially backend type पे कि databases are costly आप कोई भी website यूज करो जहां पर आप databases खरीद होगे लेट से आप AWS यूज कर रहे हो या फिर आप I don't know Google Cloud यूज कर रहे हो GCP या फिर आप Azure यूज कर रहे हो या फिर आप GoDaddy यूज कर रहे हो कोई भी यूज करो कुछ भी यूज करो आप वहां पर जाके देखोगे कि आपके databases का काफी price होता है यहाँ पर database होगा let's say RDS तो you would see कि databases are actually costly मतलब उसमें लिखना और उससे read करना costly operation होता है ठीक है और in fact अभी कुछ दिन पहले मेरा student मेरे को ping किया WhatsApp पे बोलता सर मेरा AWS में monthly bill आया 7 लाक रुपेगा उसने पता नहीं क्या किया था उसने सारे services on कर दिया थे maximum पे मतलब maximum hardware capability पे और उसने उसका link बहुत सारे लोगों के सारे share कर दिया था कुछ application बना करके खूब सारे लोगों ने open किया उसके college में और उसका bill आगया 7 लाक रुपेज का पता नहीं 7 लाक रुड़ा जादा है बट 7 लाक का उसका bill आया और बंदा रो रहा था तो मैं बस आपको यह बताना चाहरा हूँ कि databases are costly यह सबको पता होता है industry में read write दोनों costly होता है database के उपर ठीक है तो लोगों ने सोचा होगा कि अगर database costly है तो उससे आसान क्या है उससे easy cheaper option क्या है तो एक तो simple cheaper option है data store करने का and that is files सीदे-सीदे files में चीज़े लिख लो files में चीज़े store कर लो files में चीज़े क्यों नहीं store कर सकते जो चीज़े आप database में store करते हो उसको file में क्यों नहीं store कर सकते इसका reason हम लोग discuss करेंगे why not use files limitation क्या होती है flat files की flat files मतलब normal files notepad जैसी text files की problem क्या होती है कि first of all dependency of the program on physical structure of data let's say आप बोल रहे हो कि user ने अपना email password जो बताया है उसको मैं text file में store करूँगा rather than storing it in a database तो आपने बोला कि email और password की बीच में comma लगा दूँगा so that मेरे को पता चल जाए कि ये email हो और ये password है अब python से जब आप उस data को fetch करोगे तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा उस पूरे string को fetch करना पड़ेगा जिसमें email भी है password भी है अब उसके बीच में comma है तो email को निकालने के लिए क्लिए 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 आपको split करना पड़ेगा comma के ऊपर ठीक है क्योंकि अलग से नहीं store कर सकते, आपको कुछ ना कुछ निखना पड़ेगा, otherwise आप space पे split करते, तो वही मैं बोल रहा हूं कि dependency of program on physical structure of data, file में कैसे stored है, second, complex process to retrieve data, data जो होता है, especially यो files होती है, उनको open करना एक complex process होता है, आपको एक buffer open करना बढ़ता है, और buffer के through आप file को byte by byte read कर ठीक है, and it's a complex process, मतलब speed, concurrency, यह सब features implement करना बहुत difficult हो जाता है, इसलिए लोग बड़े scale पे, जब खूब सारे लोग किसी website पे आ रहे हैं, तो उस तरह की website में आप files use नहीं करना चाहोगे, because आप concurrent operations नहीं चला पाऊगे, buffers को आप सही से handle नहीं कर पाऊगे, application को secure नहीं access नहीं कर पाते हैं, file मतलब समहाओ वो code साही से काम नहीं करता, misbeak करने लगता है, तो लोगों ने इसका solution यह निकाल ला है कि एक ही file की multiple copies बना दो, और खूब सारे लोग आ रहे हैं, तो लोगों को divide कर दो, कुछ लोगों को पहली copy पे बेज़ दो, कुछ लोगों को second copy पे मतलब access कर सकते हैं, कुछ लोग access नहीं कर सकते हैं, इस तरह के आप roles define नहीं कर सकते हैं, last one is data redundancy, since file है, उसमें आपको सब कुछ ऐसे ही as it is store करना है, तो data में redundancy आता है, मतलब repetition होता है data में, जो की अच्छी चीज नहीं है, ठीक है, so because of these limitations, you do not use files as your data storage mechanism while building websites or applications or any sort of software, what you do is, instead you try to use a database, because databases होते हैं इतने कांगे कि वो सब कुछ solve कर पाते हैं, and maybe इसी दे उनको पैसा भी लगता है, ठीक है, now you can ask this question, तो files कहां पे use कर सकते हैं, what is the use of files, when to use files, so सबसे पहला तो है on device access, कभी भी अगर आप कोई ऐसा application बना रहे हो, software बना रहे हो, जिसको offline data store करने की मतलब उसको device पे ही data store करना है, तो आप files में data store करोगे, I'll give you one or two examples, one example is कि आप एक calculator application बना रहे हो, जिसमें आप history का feature दे रहे हो, होता है ना, आप history पे click करते हो, तो आपने past में कौन-कौन से calculations की हैं, वो display होता है, right, तो अब ये data आप database में store नहीं करोगे, database generally central होता है, central होता बट यहाँ पे मुझे क्या करना है, मुझे user के device पे कुछ रखना है, तो मैं उसको files के through रखोंगा, ठीक है, और भी बहुत सारे options से कई chatting platforms, chat भी user के device पे रखते हैं, so that अगर internet off है, तो भी आप उसको read कर पा, WhatsApp भी ऐसा करता है, ठीक है, तो offline access के लिए आप files use करते हो, ठीक ह तो इस तरह के data के लिए आप files use करते हो, one example could be आप पूरे शहर में अपने census लगा रखे हैं, जो हर एक गंटे में आपको reading दे रहे हैं, या फिर हर 5 मिनिट के बाद reading दे रहे हैं, तो अब obviously अभी का reading मेरे पास है, तो 5 मिनिट पहले वादा reading काम कर नहीं है, तो खूब सारा data आप आ रहे है मेरे पास, तो उतना data database में बार बार लिखना, फिर उसको delete करना, यह सर बहुत costly operation मन जाता है, तो इस तरह के operations के लिए आप फिर से files use करते हो, ठीक है, third, storing not so important data, so कुछ-कुछ चीजे होती हैं, जो इतना important नहीं है, या फिर आप ऐसा बोल सकते हो कि उतना frequently नह तो इसे लिए log files होती है, log files generally text files होती है, notepad files होती है, ठीक है, तो these are the certain use cases जहांपे आप files use करते हो, but files को आप अपना main website का database की तरह use नहीं कर सकते हो, because of these limitations, ठीक है, तो अभी तक हमने क्या-क्या discuss किया, कि data का कुछ requirements है, जो files के थुरू fulfill नहीं हो सकता, क्योंकि files में कुछ problems ह है, but files useful होते हैं, certain places पे, like these three places, इतना आमने अभी तक पढ़ा, now let's move on to this, database क्या होता है, let's define database, so if you go to the formal definition, a database is a shared collection of logically related data and description of these data designed to meet the information needs of an organization, ठीक है, बहुत ही formal definition है, to be honest, आप से कोई ये definition नहीं कुछ हेगा, मतलब हम बच्चे नहीं है, but एक understanding होना चाहिए, database का, कि database है क्या, एक नम simpler words में बोले, तो database is a system which is used to store, collect, organize and retrieve data, data को store, retrieve और organize करने के लिए, आप database use कर, तो database is basically a software, जो data के साथ आपको इतनी चीज़े करने का option, data है, now what is a DBMS, DBMS का full form होता है, database management system, DBMS, database, इसका full form ये है, इसका definition ये है, a DBMS is a software that enables users to define, create, maintain and control access of the database, database systems typically have high cost and they require high end hardware configurations, an application program interacts with a database by issuing an appropriate request, typically a SQL statement, अब मैंने जान दुश कि आपको last class में वो example कराया था, so अगर मैं आपको दिखा हूँ, तो I can easily show you, कि ये जो हमने last class में open किया था, ये आपका DBMS है, this is not your database, database ये हैं, और इन databases को manage करने के लिए ये जो software आपके screen पर है, phpMyAdmin, this is a DBMS, ठीक है, इसका काम क्या है, इस database के साथ हमारा जो काम करना है, उसको easy बनाना, ठीक है, और उसके बाद ये line पड़ो, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है, an application program interacts with a database by issuing an appropriate request, typically a SQL statement, so, इस case में हमारा application program क्या हुआ, जो उस दिन हमने python का code लिखा था, login registration वाला, ठीक है, और आपको याद होगा, कि हमें python के अंदर SQL statements लिखने पढ़ रहे थे, to manipulate our database, ठीक है, तो DBMS is basically a software system, जिसका काम होता है, database के आस-पास, इस तरह के functionalities provide करना, कि आपका application, python, php, कोई भी, आपके database से सही से बातचीत कर पाए, that is the whole idea, ठीक है, अई होग पिया तक आपको समझ में आ रहा है, यह picture आपको काफी clarity देगा, so होता गया है कि OS के ओपर DBMS run करता है, DBMS databases को चलाता है, और database, DBMS से बात करता है आपका application, और application से बात करता है आपका user, तो यह chart आपको हमेशा याद रखना चाहिए, कि DBMS runs on some operating system, obvious बात है, DBMS manages databases, DBMS interacts with applications, and application को run कर रहे हैं users, यह पुरा hierarchy है, जो हमेशा follow होता है in case of databases, DBMS, ठीक है, next, क्या-क्या core functionalities है DBMS का, वो हम दोग देख रहे हैं, यह 6 functionalities हैं, यहाँ पर security मैंने repeat कर दिया है, so there are 6 functionalities, first is data management, store, retrieve, modify data, यहाँ पर देखो, यहाँ पर हम किसी भी database में घुस करके, we can actually go to any table, we can insert something, we can delete something, we can edit something, we can search something, यह सारे features मुझे के DBMS दे रहे हैं, ठीक है, इसके अलावा और क्या देता है मुझे DBMS, integrity, maintain accuracy of the data, हमने उस दिन यहाँ पर store किया था, अंकित, यह अभी भी वैसा ही है, this is integrity, consistency है, accuracy है, ठीक है, next is security, access to authorized users only, if you remember उस दिन हमने code लिखा था, database से connect करने का, वहाँ पर मुझे अपना username बताना था, root, और मेरे को अपना password बताना था, blank, तो क्यों बताना पड़ा, क्योंकि security defined है, कोई भी जाकर के database से data नहीं निकाल सकता, आप in fact यहाँ पर जाकर के, operations में जाकर के, you can, sorry, you can go to phpmyadmin, and you can create new users if you want to, यह देखो, settings में आप जाओगे, settings नहीं, settings नहीं, user account में आप जाओगे, और यहाँ पर आप एक नया user account add कर सकते हो, जिसका खुद का username होगा, host name होगा, password होगा, और आप एक नया username भी create कर सकते हो, तो यह सब features आपको आपका dbms दे रहा है, phpmyadmin in our case दे रहा है, concurrency, simultaneous data access for multiple users, मैंने जो application मनाया था, उसको अगर 10 लोग भी 7 में use कर रहे होंगे, तो उन 10 ओ को वो serve करवा देगा, concurrent use होता है, next is transaction, modification to database, must either be successful, or must not happen at all, let me show you something, देखो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर, इस database में घुस रहा हूँ, इस users में घुस रहा हूँ, और यहाँ पर एक नया value insert कर रहा हूँ, देखना मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर go पर click करूँगा, और तुरंत इस tab को ही cancel कर दूँगा, ठीक है, देखना, अरे insert होगे, इतना वास्ता कि होई नहीं पाया, insert होगे actually, मैं चाह रहा था कि उसके पहले ही मैं cancel कर देता, या वो insert होगया होगा, यह insert होगया, ठीक है, मैं आपस आपको यह दिखाना चाहता हूँ, कि database का, DBMS का एक philosophy होता है, transaction का, कि अगर आप modification करोगे database में, modification करने का मतलब, या तो create करोगे, या तो delete करोगे, या तो update करोगे, तीनों में से कुई भी काम करते हुए, अगर कुछ गडबड हो गया, database में कुछ गडबड हो गया, तो या तो वो transaction complete हो जाएगा, या तो बिलकुल भी नहीं होगा, आधा धूरा कुछ नहीं होता, पूरा का पूरा operation rollback हो जाता है, यह हम लोग पढ़ेंगे, जब हम लोग यहाँ पर transactions पढ़ेंगे, यह हमें transaction पढ़ने है day 6 में, तो वहाँ पर आपको समझ में आएगा, कि transactions कैसे काम करते हैं, बट इस वान अफ दा philosophies, जिसकी वैसे data is very very safe, कुछ भी परिशानी हुई, जैसे user ने button दो बार press कर दिया, या फिर button प्रेस करके कुछ बंद कर दिया, इस तरह का कुछ भी गढ़बड हुआ, तो database का simple philosophy है कि, हम या तो पूरा change करेंगे, या तो बिल्कुल change नहीं करेंगे, तो यह बहुत helpful होता है, नेक्स्ट इस utilities, आपको apart from these features, utilities का भी feature मिलता है, जहाँ पर आपको data import export करने का feature होता है, user management का feature होता है, data का backup लेने का feature होता है, logging का feature होता है, यहाँ पर अगर आप जाओ, तो आप actually क्या कर सकते हो, export कर सकते हो यस data को, let's say मुझे CSV में export करना है, मैंने go पे click कर दिया, थोड़ी दिर में data, download हो गया मेरे machine पर, यह रहाँ गो data, see, अब मैं इसको कहीं और use कर सकता हूँ, मैं इसके उपर data analysis कर सकता हूँ, ठीक है, या फिर मैं import भी कर सकता हूँ, और इसके अलावा और भी बहुत सारे features मुझे देता है, यह DBMS, और इस तरह के और जितने भी DBMS होते हैं, ठीक है, तो यह हमने जल्दी से discuss किया, कि what are the various functionalities that a DBMS should offer, टाइपस अफ डेटाबेसे, चार तरीके के डेटाबेसे होते हैं, इसमें से यह पहला वाला उतना use नहीं होता है, hierarchical tree structure जो होता है, यह database अग उतना use नहीं होता, यह जो तीन databases हैं, यह बहुत ज़ादा use होते हैं, इनमें से भी यह वाला जो है, relational database, इसको SQL database बोलते हैं, जिसमें tabler structure होता है, database के अंदर tables होते हैं, और tables आपस में connected होते हैं, यह सबसे ज़ादा use होने वाला database है दुनिया में, उसके बाद आता है NoSQL databases, जिसमें कोई structure नहीं होता, कोई table नहीं होता, बट यह भी बहुत use होते हैं, और फिर एक होता है graph database, जो specific applications में काम आता है, जैसे की आप एक social networking website बना रहे हो, जहां पर कोई भी किसी का भी friend हो सकता है, तो इस तरह का complex relationship दिखाने के लिए, यह graph databases यूज होते हैं, Neo4j गोलके एक example है इसका, Neo4j is a very famous graph database, हो सकता है आप अगर किसी बड़ी company में काम करो, तो आपको इस पे काम करना पढ़ सकता है, फिर आपका NoSQL database का example है MongoDB, यह एक बहुत famous NoSQL database है, और यह हमें last दिन पढ़ना भी है, यह हमें last दिन NoSQL databases में, हमें MongoDB थोड़ा सा पढ़ना है, और फिर आते हैं SQL databases, relational databases, इसमें बहुत कुछाता है, MySQL example है, जो हम यूज कर रहे है, इसके अलावा आपके पास और भी examples है, like Oracle, Oracle is a database, ठीक है, then you have Microsoft Access, Microsoft Access एक database है, DBMS, ठीक है, फिर आपके पास Postgrej है, यह भी एक database है, ठीक है, तो बहुत सारे databases हैं, यह कुछ famous वाले database हैं, but mostly चार categories होती है, Hierarchal, यह थोड़े पुराने databases हैं, उतने यूज नहीं होते, Network, Relational, and NoSQL, इस course में हमारा main focus रहेगा, Relational, mostly हम इसके बारे में पढ़ाई करेंगे, और last में हम लोग थोड़ा सा NoSQL पढ़ेंगे, Graph के बारे में हम पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, hierarchy के उपर हम लोग पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, ठीक है, so types of databases हमने cover किया, next is relational model, अब हम लोग सिर्फ focus कर रहे हैं, relational वाले के उपर, ठीक है, so जब भी आप relational database का बात करते हो, relational database is basically a set of tables, जिसको आप relations भी बोलते हो, हमेशा याद रखना, relational database होता है, जो rdbms, relational database management system, आपके subject का नाम शायद rdbms होता है, तो rdbms में आपका जो database होता है, it is basically a collection of tables, अलग लग tables होते हैं, और table को ही आप relation भोलते हो, table को आप relation भोलते हो, ठीक है, अब relation के अंदर, कुछ चीज़े होती हैं, वो हम पढ़ने वाले, relation के अंदर दो चीज़े होती है, या table के अंदर दो चीज़े होती है, एक होता है column और एक होता है row, column को आप attribute बोलते हो, row को आप tuple बोलते हो, हमेशा याद रखना, column को attribute, row को tuple, ठीक है, उसके बाद, जितने आपके total number of rows हैं, उसको बोला जाता है, cardinality of the relation, या फिर cardinality of the table, ठीक है, और जितने आपके number of columns होते हैं, उसको बोला जाता है, degree of the relation, या degree of the column, ठीक है, next, अगर कोई value missing है आपके table में, आप उसको null value बोलते हो, ठीक है, और हर table जो होता है, हर table जो होता है, उसका हर column के उपर, आपका एक domain के अंदर ही value set होती है, जैसे यहाँ पर domain है, icp, eta, ivs, तो यहाँ पर जो भी values आएंगी, वो इनी तीनों के, मेंसे कोई एक आएंगी, ठीक है, similarly bonus, bonus में जो values आएंगी, की वो integer ही होंगी, salary में जो value होंगी, वो integer ही होंगी, ename में जो value है, वो var carry होंगी, तो हर attribute का कुछ domain होता है, उसी domain के अंदर आप values डालते हो, जैसे integer में आपने set कर दिया, कि आपके पस बस maximum thousand तक ही number आ सकते हैं, उससे उपर का number नहीं आ सकता, इस तरीके का आप domain set कर सकते हैं, तो आप आगे यह सब सीख होगा, ठीक है, next is data integrity and constraints, उसके पहले what I will do is, हमने अभी जस्ट यह पढ़ा, database system overview, what I will do is, I will quickly, do some mcqs, what I will do is, I will quickly go to this, एन हम लोग कुछ mcqs जलदी से solve करते हैं, यह सब फाल्टू questions, इससे कुछ मजानी आएगा, हाँ यह जलदी से बता दो, DBMS is an interface between what, database and user, database application and database, database and SQL, database and database, data and database, database application and database, ठीक है, python और database की बीच का interface है, हाँ, which of the following are disadvantages of file system to store data, data redundancy, difficulty in accessing data, data isolation is not present, high cost तो नहीं होता है, files सस्ते होता है, यह हमने पढ़ लिया, यह भी हमने पढ़ लिया, हाँ, which of the following features are provided by DBMS, maintain accuracy of data, integrity, utilities for performance analysis and logging, यह भी देता है, ensure modifications are successful or not done at all, यह भी होता है, recovery mechanism for data, यह चारो ही देता है, एक DBMS में समय यह चारो ही चीज़े देता है, ठीक है, which of the following is an advantage of database management approach, data is dependent on programs, data redundancy increases, data can be accessed by multiple programs, multiple users cannot access data concurrently, इसमें से कौन सा answer सही है, जल्दी से बताना, three numbers, ठीक है, बाकी सब तो disadvantage है, गलत लिखाओ है, which of the following features are provided by DBMS, protect data from system crash, low cost तो नहीं होता, authorized access होता है, application dependence और storage mechanism, यह भी नहीं होता, ठीक है, यह दोनों हो गया, यह हमने भी just पढ़ा, इसका answer बताओ, a relational database consists of collection of what, tables, fields, records, attributes, tables, correct answer है, आगे move करते है, a relationship among a set of values in a table is represented by a, row, row ही तो हुआ, set of values जो मिलती है, the set of permitted values of an attribute is called, attribute मतलब column, उस column में कैसी values जाएंगी, यह कौन डिसाइड करता है, domain अभी पढ़ाता है, ठीक है, the attribute value that is currently unknown is, null, नल, हाँ, इसका cardinality बताना, इस table का cardinality, cardinality मतलब, number of rows, कितना होगा, four, next is, इसका degree बताना, three, three, right, and that's it, यह topic हमने कर लिया, यह topic अभी हमने just cover किया, हमने इसके सारे MCQs कर लिया, databases में, I'll try to cover all the MCQs, at least MCQs में आपका करा के देख लूँगा, okay, now let's move on to the second topic, that is data integrity and constraints, data integrity and constraints, ठीक है, यह एक बहुत important topic है, although theoretical है, boring लग सकता है, but है काम का, okay, एक बहुत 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 इसको पढ़ते हैं, कि data का जो integrity होता है, वो कौन बना के रखता है, constraints, constraints, ठीक है, constraints which are used to restrict data, that can be entered or modified in the database, यह constraints ही make sure करते हैं, कि जो भी data database में घुस रहा है, वो सही है, और जो modify हो रहा है, वो सही से modify हो रहा है, database systems offer three types of integrity constraints, सबसे पहला constraint integrity type होता है, entity, integrity, ठीक है, इसमें अगर आप definition पढ़ो, तो ध्यान से लेखना, each table must have a column, और a set of columns, through which we can uniquely identify a row, कभी भी अगर आप एक table बनाए हो अपने database के अंदर, तो आपको हमेशा एक column, या फिर set of columns ऐसे रखने पढ़ेंगे, जिसको use करके आप अपने table के हर row को uniquely identify कर पाओ, इसका example देता होने आपको, लेट से आप students को, students का record store करने के लिए एक table बना रहे हो, तो आपको at least एक table ऐसा रखना पढ़ेगा, जिससे आप हर student को uniquely identify कर पाओ, जिसके अगर आपने columns रखे name, आपने column रखा branch, आपने column रखा college, अब इन तीनो column में से, कोई भी column ऐसा नहीं है, जिसको use करके आप students को uniquely identify कर सकते हो, यूदि name दो students का same हो सकता है, branch बहुत सारे students का same हो सकता है, college बहुत जादा students का same हो सकता है, तो यहाँ पर आपने ऐसा एक भी column नहीं रखा, एक column हो सकता है, role number, role number एक ऐसा column बन सकता है, जिसको use करके आप हर student को uniquely identify कर सकते हो, तो आपको role number रखना चाहिए, या फिर आपको email रखना चाहिए, ठीक है, तो ये integrity type आपको देना पड़ेगा, जब भी आप एक table बनाओगे, आपको at least एक column देना पड़ेगा, जिसको use करके आप सारे rows को uniquely identify कर पाओ, और इस constraint को बोलते हैं primary की, आप notice करोगे, आपने notice भी क्या होगा last class में, जब हमने वो users table बनाया था, तो हमने user ID बोलके column बनाया था, क्योंकि हमे एक primary की देना ही पड़ता है, it's a rule, ठीक है, next, domain integrity, all attributes in a table must have a defined domain, that is a finite set of values which have to be used, when we assign a data type to a column, we limit the values that it can contain, in addition, we can also have value restriction as per business rules, example, gender must be male or female, if you remember, हमने जब यहाँ पे एक नया table create किया था, जैसे लेटसे मैं एक नया table create कर रहा हूँ, products, इसमें चार columns है, मैं यहाँ पे अंदर गुशा था जब, तो मुझे पहले तो बताना पड़ा है कि यहाँ पे type कौन सा रहेगा, तो जैसे मैंने यहाँ पे type डाल दिया integer, अब इस database के इस column में सिर्फ integer values ही घुशेंगी, उसके अलावा कोई value नहीं घुश सकती, फिर एक third constraint होता है, एक third integrity होता है, इसको बोलते है, रेफेरेंशिल इंटेग्रेटी, इसमें लिखा हुआ है, every value of a column in a table must exist as a value of another column in a different table, और इसको कौन इंशियो करता है, फॉरेंटी, अब इसका example देख लो एक बार, पढ़ने में difficult लग रहा है, बट ऐसे है, बहुत easy चीज, फॉरेंटी क्या होता है, मैं आपको बताता हूँ, so the idea is very simple, let's say आपको branch और students के बीच का relationship रखना है, ठीक है, तो आपने एक table बनाया branch, ठीक है, branch में आपका आजाएगा branch code, like CSE, branch name, जिसमें पूरा नाम होगा computer science, और hod कौन है, hod का नाम, ठीक है, और फिर आएगा student table, अब student table में होगा student id, student name, और फिर यहाँ पर आएगा branch code, यहाँ पर नाम आया, one, nitish, CSE, ठीक है, अब इस वाले table में, b code was actually a primary की, it was a primary की, मतलब यह एक ऐसा column है, जिसको आप use कर रहे हो, हर row को uniquely identify करने के लिए, और फिर यही जो column है, यह column इस वाले table में भी है, b code as it is, ठीक है, तो इस column को, यहाँ पर आप बोलते हो, foreign key, foreign key, मतलब simple definition क्या है, कि अगर आपके पास, एक primary की है एक table में, उसको अगर आप दूसरे table में, use कर रहे हो, तो वो foreign key बन जाता है, इससे फाइदा क्या होता है, बहुत फाइदा होता है, let's say, कल को college से branch हट गया, तो automatically students भी वो सारे हट जाएंगे, जो CSE branch के हैं, जो की logical भी है, ठीक है, कल को आपने triple E को बदल करके, double E कर दिया, तो यहाँ पर जितने भी students का triple E होगा, वो सभी जगा पर double E आ जाएगा, तो यह क्या होता है, यह आपके, जो connections है table के बीच में, जो relationship है, उसको बना के रखता है, उसका integrity बना के रखता है, क्योंकि अगर यह logic काम नहीं करता, तो यह integrity खराब हो जाता है, सोचके देखो, यहाँ पर branch का नाम triple E से double E हो गया, बट यहाँ पर अभी भी आपको students मिल रहे हैं, जिनका branch triple E है, तो यह आपका data का integrity खराब हो रहा है, और इसी को बचाने के लिए, आप क्या use कर सकते हो, foreign use use कर सकते हो, और इसी को बोलते हो, रेफेरेंशियल इंटेग्रिटी, ठीक है, इसको भी हम लोग detail में पढ़ेंगे, जब हम इस तरह के tables बनाएंगे, जहाँ पर दो tables की बीच में relationship है, ठीक है, now, it's time to discuss database keys, ठीक है, keys क्या होते हैं, वो discuss करेंगे, keys का काम क्यों है, वो discuss करेंगे, और फिर what are the different types of keys, वो discuss करेंगे, ठीक है, which helps us uniquely identify a row in a relation or table, simple खंडा है, आपके वास बहुत सारे columns है, बट एक ऐसा column, जिसको use करके, आप अपने table के हर row को uniquely identify कर सकते हो, उसी को आप key बोलते हैं, that's it, key special column है, जिसको use करके आप rows को identify कर सकते हो, that's it, क्यों चाहिए keys, तीन reasons है, पहला, तू uniquely identify a row, अभी हमने 10 पढ़ा, second, to enforce data integrity and constraints, यह देखो, primary key का जरुरत है, foreign key का जरुरत है, third, to establish relationship between tables, foreign key use करके, ठीक है, तो यह तीन जरुरते होती हैं, keys की, identify करना row को, data integrity लगाना, और relationships बनाना, tables के बीच में, ठीक है, और, DBMS जब आप पढ़े हो, relational DBMS पढ़े हो, RDBMS, तो यह आठ तरीके के keys होते हैं, super key, candidate key, primary key, alternate key, foreign key, composite key, compound key, और surrogate key, यह 8 keys आपको, detail में पढ़ने हैं गाईस, ठीक है, तो एक काम करते हैं, यह 8 ओकी जगबर, detail में पढ़ते हैं, मैं आपके easy लगे, इसके लिए मैं आपको एक example ले ले था हूँ, एक example table ले रहा हूँ है, employee table, यहाँ पे हैं employee ID, this is one of the columns, you have aadhaar card, aadhaar card, this is the second column, employee name, this is the third column, date of birth, fourth column, और क्या है, salary, this is the fifth column, ठीक है, अब हम लोग को पढ़ना क्या है, हम लोग को पढ़ना है, first of all, super की क्या होता है, फिर हमें पढ़ना है, candidate की क्या होता है, फिर हमें पढ़ना है, primary की क्या होता है, फिर हमें पढ़ना है alternate की क्या होता है फिर हमें पढ़ना है foreign की क्या होता है फिर composite की क्या होता है compound की क्या होता है और last में surrogate की क्या होता है यह हमें पढ़ना है ठीक है सबसे पहले super की क्या होता है सो जितने भी आपके Keys हैं जितने भी आपके Keys हैं Keys का मतलब ही क्या हुआ Keys मतलब वो सारे columns जिसको यूज करके आप rows को uniquely identify कर पाते हो सबसे पहले बताओ क्या employee ID की है क्या employee ID को use करके हम अलग-अलग columns rows को uniquely identify कर सकते हैं की नहीं तो employee ID की है आधार card नंबर ये भी है employee name नहीं है उसको यूज करके आप uniquely rows identify नहीं कर सकते हैं दो employees का नाम सेंग हो सकता है date of birth salary नहीं हो सकता what about email email भी होता तो yes sir email हो सकता है तो email तो ये तीन जो आपके हैं ये आपके keys बन सकते हैं अब इसका जो super set होगा या आप power set बोल सकते हो उसी को super set बोलते हैं मतलब या super key बोलते हैं मतलब अगर आप एक set बनाओ जहां पे ये तीनों हैं employee ID आधार email उसके बाद employee ID प्लस आधार आधार प्लस email और email प्लस employee ID और लास्टली employee ID प्लस आधार प्लस email तो आप क्या कर सकते हो आप इन में से किसी को भी use करके इन आठों में से किसी को भी use करके आप दो रोज के बीच में uniquely identify कर सकते हो किसी एक रोग को ठीक है मतलब आप single column भी use कर सकते हो आप combination भी use कर सकते हो कई बार ऐसा होगा कि single column नहीं मिलेगा तो आपको combination भी use करना पड़ेगा ठीक है तो आप ये दोनों चीज़े कर सकते हो तो ये जो पूरा का पूरा set हुआ इसको बोलते है super key इसको बोलते है super key ठीक है minimum number of keys required to become primary key मतलब eventually minimum number of columns to become key मतलब यहाँ पर आप बस खोजोगे कि क्या मैं एक column से key बना सकता हूँ actually आप employee ID से बना सकते हो तो employee ID is a candidate key क्या मैं आधार से बना सकता हूँ मैं आधार से भी बना सकता हूँ तो आधार is also candidate key email से भी बना सकता हूँ email is also candidate key employee प्लस आधार से इसलिए नहीं बना सकता क्योंकि मैं सिर्फ employee से भी बना सकता हूँ तो इसलिए यह reject हो जाएगा आधार प्लस email से क्यों नहीं बना सकता हूँ क्योंकि मैं सिर्फ email से भी बना सकता हूँ, सिर्फ आधार से भी बना सकता हूँ, और इन तिनों का भी combination क्यों नहीं use होगा, क्योंकि मैं इन तिनों में से किसी एक से भी बना सकता हूँ, तो candidate key is the minimum number of columns required to become a key, तो इस case में हमारे पास जो candidate key है, वो है employee ID, आधार और email यह हमारा candidate key, super key में सारे combinations आ गए, candidate key में minimum requirement में जो key बन जाए, वो candidate key हो गया, फिर आप एक primary key, primary key is that candidate key, जिसको आप finally select करते हो, to become the key, जैसे लेट से मैंने बोला कि employee ID मेरा key रहेगा, तो इसका मतलब, इस column को आपने finally select किया, to differentiate between two rows, primary key is the selected one, ठीक है, और alternate key होता है, बाकी जो दो बच्चे, यह आपके alternate keys है, इनको आप use कर सकते थे, मतलब candidate key, minus primary key, is alternate key, आई होब आपको यहां तक समझ में आ रहे है, ठीक है, अब primary key कैसे decide होता है, वो जल्दी से देख लो, primary key का दो requirement है, first, it should always be unique, एक ऐसा column पकड़ो, जो हमेशा unique हो, second, कभी भी वो null नहीं होना चाहिए, right, कभी भी भी वो null नहीं होना चाहिए, now, tell me, यह दोनो criteria में कौन सा column fit नहीं हो रहा, इसमें से एक column is not fitting, primary की का description, primary की कौन होना चाहिए, जो uniquely identify कर पाए, unique हो हमेशा, second, कभी भी खाली ना हो, बताओ, employee ID ये दोनो criteria's fulfill कर रहे हैं, क्या हर बंदे का employee ID हमेशा अलग होगा, होगा, क्या कभी भी ऐसा होगा, कि किसी बंदे का employee ID नहीं है, ऐसा कभी नहीं होगा, हर बंदे का employee ID होगा, ठीक है, तो अभी तक employee ID सारे criteria's fulfill कर रहा है, next है, अधार कार्ड नमबर क्या हर बंदे का अधार कार्ड नमबर अलग होगा? यूनीक होगा? क्या हर बंदे का अधार कार्ड नमबर होगा? नहीं अगर आप Infosys जैसी कंपनी की बात करे रहो जो की MNC है तो बाहर वाले जो employees है उनका आधार कार्ड नंबर नहीं होगा foreign employees जो होंगे दूसरे देशों वाले तो जहां भी नहीं होगा वो तो null हो जाएगा और null हो गया तो you cannot make आधार कार्ड as your primary की तो ये primary की नहीं बन सकता ठीक है, what about email क्या email हर employee का unique होगा Yes, yes, sir क्या हर employee का email होगा तो ये भी सारे criteria's fulfill कर रहा है तो ये होगे mandatory criteria's mandatory criteria's क्या है मैं लिख देता हूँ एक बार पहला, unique होना चाहिए और दूसरा should never be null सोच लेना, ठीक है अब कुछ good to have criteria's होते है good to have criteria's कि ये होगा तो अच्छा है, पहला good to have criteria कि generally माना जाता है कि numerical होना चाहिए numerical होना चाहिए और दूसरा होता है as small as possible होना चाहिए तो अब बताओ employee ID select करोगे या email select करोगे employee ID ये चार rules क्या रखना mandatory rules क्या है unique होना चाहिए, null नहीं होना चाहिए और good to have criteria's क्या है numerical होना चाहिए और एकदम छोटा होना चाहिए तो इन तीनों में से अगर आप से पूछा जाए कि किसको बनाना है तो आप select करोगे employee ID को आप email भी कर सकते हो, कोई error नहीं आएगा बट generally बोला जाता है कि छोटा रखना होता है primary की छोटा होना चाहिए तो हमने चार देखे अभी तक हमने देखा super basically सारे keys का super set candidate की minimum number of keys required to uniquely differentiate between two rows primary की जिस candidate की को आप finally use करते हो, that is primary की जिन candidate की को आप use नहीं करते हो they are your alternate keys अब बचा foreign की foreign की, composite की, compound की और surrogate की बचा, एक बार मैं reload कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर काफी हो गया हमें पढ़ने है, चार और हमें पढ़ने है, first what is foreign की second, what is composite की third, what is compound की and fourth, what is surrogate की ठीक है foreign की का मैंने आपको example दिया आपके पास एक table है branch, जिसमें है branch का code उसका नाम और hod और आपके पास एक और table है, जिसमें आपके पास है student उसका id उसका name और उसका branch code this column is same as this column but this column is the primary key तो जब भी एक table का primary key दूसरे table में use होता है, तो उस table में उसको foreign key बोला जाता है and the whole idea is कि आप referential integrity maintain करना चाहते हो कल को अगर branch हट गया, तो उसके सारे students हट गये, कल को branch अगर change हो गया, तो सारे students का branch भी change हो गया, ये constraint आप लगाना चाहते हो, that is why you have foreign key, ठीक है? I guess ही आपको समझ में आ गया, composite key ऐसे super keys हैं, जिसमें एक से ज़्यादा keys होते हैं, जैसे कि उपर था, employee ID plus email, this is a composite key, email plus आधार, this is a composite key, जब भी एक से ज़्यादा keys होते हैं, combination of keys को आप composite key बोलते हैं, ठीक है, अब compound key क्या हुआ, compound की एक ऐसा composite key है, जिसमें at least एक key foreign key होता है, that's it, इसका यही definition है, composite key जिसमें multiple है, compound एक ऐसा composite key जिसमें एक item foreign key है, ठीक है, now comes surrogate key, surrogate key क्या होता है, आपके वास एक ऐसा data है, name, city, date of birth, आपके वास बस यह data है, अब बताओ इसमें से आप किसको primary key बनाओगे, आप किसी को भी नहीं बना सकते, आप किसी को भी नहीं बना सकते, तो आप क्या करोगे, आप खुद से एक ID बना दोगे, यह जो खुद से आपने key बनाया, इसी को बोलते है, surrogate key, आपके data में कोई भी key नहीं है, तो आप एक key create कर देते हो, उसको बोलते है, surrogate key, मैंने बनाया था, खुद से जानबुच के एक ID बनाया था, data में नहीं हूँ, बट मैंने बना लिया, ठीक है, तो surrogate key कप का हम आते हैं, जब आपके बस कोई key नहीं है, तो यह हो गए आपके 8 keys, यह हमने भी just किया, इसके मैं MCQs करा रहा हूँ आपको, The relationship between the two tables are created using which key, दो tables की बीच का relationship बनाने के लिए कौन सब key use किया जाता है, foreign key, यह सही है, next, which of the following statements is false about primary key, चीक है, primary key uniquely identifies a row, यह तो सही है, there can be more than one primary key for the table, ऐसा नहीं होता है, एक ही primary key होता है, यह गलत statement है, Primary key is, primary key in one table can be referenced by foreign key in another table, यह भी सही statement है, columns with string data cannot be made primary keys, यह सही है कि गलत है, गलत है, गलत है, आने बोला कि आपको suggest किया जाता है कि string वाला मत लो, rule नहीं आई है, ठीक है, next, the entity customer has three candidate key, हमारे पास एक table है customer बोलके, उसमें तीन candidate keys है, customer ID, email, contact number, किसको primary key चुनना चाहिए, customer ID, okay, यहाँ पर देखो, दो tables है, recharge plan, recharge payment, पुछा जा रहा है कि candidate key बताओ, recharge plan table में, कौन सा key को use करके, आप uniquely identify कर सकते हो, दो रोज के बीच, operator होगा, नहीं होगा, repeat हो रहा है operator, unique नहीं है, plans होगा, repeat हो रहा है, operator और recharge टाइप होगा, operator और recharge टाइप, इन दोनों का combination, combination, नहीं होगा, यहाँ पर देखो, MTS, regular, MTS, regular, इन दोनों को combination को use करके, आपका नीचा और दो रोज के बीच में differentiate नहीं कर सकते, operator और plan, यह रहा operator और यह रहा plan, MTS में confusion था, यहाँ पर top up plan है, और यहाँ पर 3G plan है, आपका answer यह रहेगा, ठीक है, फिर से same काम है आपको, इस बार primary की खोजना है recharge payment में, इस वाले में, यह easy question में है, जल्दी बताओ, recharge payment में primary key कौन बन सकता है, recharge ID, हो गया, आगे बढ़ रहा है, हाँ, identify the foreign key for table recharge payment, इस में foreign key कौन है, operator, नई, operator और plans का combination, ठीक है, यह MCQ नहीं है, यह आप try करना घर पर, यह भी MCQ नहीं है, इस बाप try करना, so, यहाँ guys, जितना हमने पढ़ा, उसके हमने MCQs कर लिए, let's move on to entity relationship model, we are moving on to entity relationship model, ठीक है, so, ER model is a very famous thing first of all, ER model चा होता है, ER model यह का full form होता है, entity relationship model, first of all, मैं आपको पताता हूँ, यह क्यों exist करता है, यह basically, इसलिए exist करता है, क्योंकि सबको databases नहीं आते हैं, सबको technicalities नहीं पता databases की, तो कल को, let's say, आप अपने CEO के साथ बात कर रहे हैं, आपने higher management के साथ बात कर रहे हैं, तो जो लोग technical नहीं है, MBA वाले लोग है, तो उनको अगर आपको समझाने हैं कि आपके database का structure क्या है, tables कैसे, बूसरे से related हैं, तो आप उसको database जा करके नहीं दिखा होगा, ER diagram कुछ ऐसा दिखाई देता है, हम लोग कल बनाना सीखेंगे, this is a ER diagram, यह देखो, this is a ER diagram, just give me one minute, scroll me over, यह देखो, this is a ER diagram, जहां पर यह सब tables है, users एक table है, expenses एक table है, credit debit एक table है, type एक table है, subtype एक table है, और यह सब आपस में जो connected है, यह इनके बीच का relationship बता रहा है, ठीक है, तो मैं अपने higher management वाले बन्दे को, rather than showing, you know, rather than showing this technical thing, I would show him this thing, this thing, इस से उसके दिमाग में एक logical explanation आएगा चीज़ों का, कि अच्छा-च्छा, सारे tables इस तरीके से connected है, ठीक है, तो ER diagram इसलिए use होता है, ER diagram का main काम होता है, कि आप एक ऐसे बन्दे को, जिसको database की technicalities नहीं पता, उसको भी समझाना जाते हो, कि आपके database का structure क्या है, ठीक है, तो इसी को ER model गोलते है, तो ER model में E क्या होता है, E होता है entity, जिसका definition हुआ कि एक ऐसी चीज़ जिसके बारे में आप table बना सकते हो, student, teacher, department, कोई भी real world object, जिसके बारे में आप table मना सकते हो, ठीक है, उसको आप entity गोलते हो, relationship का मतलब, दो tables की बीच में relationship है, जैसे teachers और student के बीच में एक table है, दोनों का एक table है, उसका एक relationship है, ठीक है, so that relationship could be teacher teaches student, student और college की बीच में एक relationship है, student enrolled in college, ठीक है, student और exam के बीच में relationship है, student gives exam, तो आप basically वही relationship ER diagram में दिखाते हो, so जब आप एक ER diagram बनाते हो, तो आप हर table को इस तरीके से बनाते हो, जैसा मैंने आपको भी दिखाया, यहाँ पे table का नाम, उसके नीचे सारे columns का नाम, और इस column के नीचे, ID के नीचे underscore है, under, underscore नहीं है, underline है, यह बताता है कि यह primary की है, और जिसके अंदर नहीं है, वो बताता है कि, it is not a primary की, ठीक है, या ऐसा गोल सकते हो, non-primary की attributes है, ठीक है, अब एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी, कि जब भी आप tables की बात करते हो, तो उनके बीच में कुछ relationships होती है, ठीक है, सबसे पहले समझो, cardinality of relationship क्या है, cardinality of relationship is the number of instances in one entity, which is associated to the number of instances in other, ठीक है, अब यह पढ़के, अगर समझ में नहीं आ रहा, तो यहाँ पर focus करना, यहाँ पर एक example दिया हुआ है, for the relationship between employee and computer, it helps us answer questions like, how many computers can be allocated to an employee, can computers be shared between employees, can employees exist without being allocated a computer, so basically the idea is this, कि आपके पास दो अलग tables है, computer और employee, और इन दोनों की बीच में कुछ relationship है, अब उस relationship को समझ करके, आप इस तरह की questions answer कर सकते हो, क्यूंकि आपको पता है, इन दोनों की बीच में कैसा relationship है, इसलिए आपको cardinality of relationships पढ़ने पढ़ते हैं, and to be honest, difficult नहीं है, सिर्फ तीन ही तरह की relationships होते हैं, दो tables के बीच में, या तो one-to-one relationship होता है, या तो one-to-many relationship होता है, या फिर many-to-many relationship होता है, यहीं तीन relationship हमेशा आपको मिलेंगे, ठीक है, I'll give you one example of each, आपके college में example देता हूँ है, let's say, आपके college में, lab में project partner का concept है, project partner का, तो हर बंदा, एक और दूसरा बंदा, या बंदी के साथ, lab partner बन सकता है, तो for one partner, उसके पास एक ही option है, सामने वाला partner, और सामने वाले partner के पास एक ही option है, you, तो this is a one-to-one relationship, ठीक है, next, one-to-many relationship, आपका college का branch और student, branch में बहुत सारे students हो सकते हैं, बट हर student का एक ही branch होगा, this is a one-to-many relationship, ठीक है, next is many-to-many relationship, ठीक है, आपका, मतलब students का और exams का relationship, एक student कई exam दे सकता है, और एक exam को कई students दे सकता है, this is a many-to-many relationship, तो कभी भी आप दो tables की बीच में अगर बात करोगे, तो चार ही possibility है, या तो relationship होगा ही नहीं, जैसे कि student और employee, दो अलग tables है, relationship नहीं है, आपके college में admin वाले जो लोग हैं, उनका student से ताफ कोई direct relationship नहीं है, ठीक है, तो या तो कोई relationship ही नहीं होगा, या तो one-to-one relationship होगा, या तो one-to-many relationship होगा, या तो many-to-many relationship होगा, ठीक है, तो I hope आपको ये चीज समझ में आ रहे, ये crowfoot notation हम लोग कल पढ़ेंगे, जब हम वो ER diagram बनाना सीखेंगे, क्योंकि उसके पहले क्रोब सा sequel पढ़ना पढ़ेगा, अब इतना ही पढ़के, what we will do is, we'll do some questions, because इतना ही पढ़ना है, ER diagram में, answer करने का try दरना, ठीक है, चलो, इक बार इक crowfoot diagram देख लो, ये देखो, crowfoot notation वे बोलता है, कि इसका मतलब हुआ, कि इधर वाले table का, exactly one है, मतलब one to one relationship है, इसका है zero or one, ये relationship, इसका मतलब है zero, one or more, और इसका मतलब है one or more, ठीक है, तो ये question आप से पूछा जा रहा है, कि in a relationship between two entities, दो tables की बीच में अगर relationship है, और in a relationship between two entities, one and only one instance of first entity is related to zero or many instances of second entity, समझने का try करना, this is a one to many relationship, बट उसमें भी specification है, one and only one, instance of first entity is related to zero or many instances of second entity, इसको कैसे कर सकते हैं, हाँ, इसको हम क्या कर सकते हैं, इसको हम student और branch के terms में बोल सकते हैं, एक student का, सिर्फ एक ही branch होगा, one and only one branch होगा, ठीक है, और branch के case में आप बोल सकते हूं, जीरो और many, एक branch में या तो बहुत सारे students होगे, या तो zero students होगे, अगर एक student होगा, तो उस branch को बंद कर दिया जाएगा, तो इन में से कौन सा symbol, इस relationship को, दर्शाता है, शो करता है, बी, ठीक है, next, ये पढ़ना, in many to one relationship, many to one relationship, branch student वाले example फिर से consider कर सकते हो, the primary key of one entity, acts as foreign key on which side, ठीक है, ध्यान से सुनना, in a many to one relationship, सबसे पहले many to one relationship define कर लेते हैं, many to one relationship में, this will be the relationship, एक ब्रांच में, you can have multiple students, तो ये आपका many वाला साइड है, और ये आपका one वाला साइड है, this is a one to many relationship, तो many वाला साइड मतलब student वाला साइड, और one वाला साइड मतलब branch वाला साइड, ठीक है, ये यादा है, ना, in a many to one relationship, the primary key of one entity, acts as foreign key on which side, सोच के बताओ, on the side where single relationship is defined, single relationship मतलब branch, बस आप से पूछा जा रहा है कि, branch में foreign key होगा, या फिर student में foreign key होगा, second, student में होगा foreign key, right, क्योंकि student में ही तो आएगा branch code, तो इसका answer होगा B, इसका answer करो, a many to many relationship between two entities usually result in how many tables, ये अच्छा question है, इसके बारे में सोच थो थोड़ा, आपके पास, एक many to many relationship है, जैसे कि ये, Udemy एक website है, आई होप आपको बताओ, उसमें students होते हैं, और उसमें courses होते हैं, पहले तो ये बताओ, इनके बीच में कैसा relationship है, many to many, एक student कई courses में enroll कर सकता है, एक course में कई student enroll कर सकता है, this is a many to many relationship, ये relationship है, अब आपसे पूछा जा रहा है, कि ये relationship, कि एक student एक course में enroll कर रहा है, ये दिखाने के लिए, आपको like, total कितने tables लगेंगे, ये relationship को दिखाने के लिए, आपको कितने tables की जरूरत है आपके options है 2, 3, 4, 5 2, 3, 4, 5 What would you say? सोचो 2 2, बताओ कौन-कौन से माल लो मुझे students के बारे में दिखाना है student ID और student name ये मुझे student के बारे में दिखाना है और courses के बारे में मुझे दिखाना है course ID, course का name course का name और course का price तो बताओ जो 2 tables बनाओ गए उसमें first table में क्या columns होंगे चलो मैं आपको बता देताओ इसका answer क्योंकि हम future में ये बहुत करने वाल है कभी भी अगर आपके वास many-to-many relationship है, ये हमेशा याद रखना if you have got many-to-many relationship always, always, हमेशा तीन columns बनाने पड़ेंगे आपको एक होगा student column जिसमें ये सारे columns होंगे एक होगा courses table जिसमें ये सारे columns होंगे और एक होगा enrollment table ठीक है, enrollment में होगा enrollment ID, course ID student ID इन दोनों के बीच का relationship many-to-many वाला, आप इस तरीके से दिखाओगे इसका answer हमेशा ही 3 होगा इसके बारे हम लोग डीटेल में वार पड़ेंगे don't worry about this but हमेशा याद रखना many-to-many के लिए आपको minimum team tables चाहिए क्योंकि अगर आप नहीं करोगे ये तो data store हो जाएगा but आप normalization के rules fail कर जाओगे now we'll discuss types of SQL commands या query types आप बोल सकते हो ये चार्ट आपको हमेशा याद रखना पड़ेगा जब भी आप databases के साथ काम कर रहे हो अगर आप SQL का बात करो तो इसमें आपको ये चार major query types पढ़ने पढ़ते है एक होता है DDL जिसका full form होता है data definition language इसको यूज करके आप data को define करते हो इसमें आपके चार major commands होते है create, alter, drop, truncate create का काम होता है चीजों को create करना alter का काम होता है चीजों को modify करना drop का काम होता है चीजों को delete करना और truncate का काम होता है चीजों को खाली करना ये चारों हम लोग आज पढ़ने वाले है this is DDL next is DML DML मतलब data manipulation language इसमें चार major commands होती है insert, update, delete, select यही चार commands अब सबसे ज़्यादा frequently use करते हो insert का काम है, नए rows add करना update का काम है, tables का data modify करना delete का काम है, tables का data delete करना, और select का काम है data fetch करके लाना next is TCL, transaction control language इसमें दो commands होते है commit and rollback guess what हमने commit use किया है जब हम python वाल application मना रहे थे, वहाँ पे con.commit कर रहे थे, save database changes and end transaction, इसलिए आप commit करते हो, rollback होता है कि अगर आप changes नहीं कर पाए, कुछ गडबड हो गया तो आप rollback करते हो, जो हमने कल transaction पढ़ा था, कि या तो transaction complete होगा, या तो होगा ही नहीं, यह TCL के through होता है, हम लोग जब transactions पढ़ेंगे databases में, तो हम TCL वाले queries को use करेंगे, ठीक है, and the last one is DCL, data control language, इसमें आते हैं दो commands, grant और revoke, grant का मतलब permission देना, revoke का मतलब permission वापस ले लेना, ठीक है, यह भी हम देखेंगे, so यह chart हमेशा आपको अपने दिमाग में रखना है, कि आप जिस चीज़ के साथ काम कर रहे हो, वो DDL है DML है, TCL है, या DCL है, ठीक है, तो confusing नाम है, बट actually इतना confusing है नहीं, DDL मतलब data definition, data को define करना, manipulation मतलब यह chart, transaction control मतलब और DCL is control language, grant and revoke, थोड़ा सब आप एक बार बैठके, carefully देख लोगे confusion नहीं रहता उसके बाद, ठीक है यह चीज़ आपको बढ़ानी थी और इसके बाद एक चीज़ और पढ़ानी थी आपको, data types सो हर programming language में कुछ data types होते हैं, python में आपने पढ़ा था data types होते हैं, similarly, sql में भी data types होते हैं, ठीक है अब sql का problem क्या है, कि sql actually is the core language जो सभी dbms systems use करते हैं, सारे database management systems sql use करते हैं, relational वाले, तो oracle का अपना implementation है sql का my sql का अपना implementation है, postgre का अपना implementation है, तो होता है क्या है कि किसी एक में कोई ऐसा data type है, जो दूसरे में नहीं है, तो इस तरीके से अलग-अलग dbms के अलग-अलग data types हो गए, तो अगर आपको पढ़ना है कि कौन से में कौन सा होता है तो आप ये website पर जा सकते हो, w3 schools यहाँ पर इन लोगों ने लिख रखा है, sql data types for this database, this database and this database, ठीक है, तो यहाँ पर you can see mysql जिस पर हम काम करने वाले है, इसके उपर हम काम करने वाले है, उसमें ये सारे data types होते हैं, ठीक है, so we have string data types, जिसमें वार कहरा आता है, और ये blobs वगरा आते हैं, blobs में आप चाहो तो binary object store कर सकते हो, binary object like images, files, ये साब आप save कर सकते हो, then you have numeric data types, जहाँ पर आपके पास integer आता है, float आता है, double आता है, decimal आता है, ठीक है, then you have date and time data types, जिसमें date, date time, time stamp, ये साब आता है, फिर इसके बाद sql server के data types आ गए, और इसके बाद, Microsoft Access के data types आ गए, ठीक है, तो see, यहाँ पर कुछ पढ़ाने का नहीं है, यहाँ पर as such कुछ concepts नहीं है, तो what I would do is, I'll just share this page with you, आपका काम बस इतना रहेगा, कि एक बार बस ऐसे ही कभी, बैठे बैठे, ये पढ़ लो, ठीक है, यहाँ से आपको कुछ परिशान करने वाले MCQs नहीं आएंगे, trust me, database में already इतने conceptual questions बन सकते हैं, कि कोई इस तरह का stupid question नहीं पूठेगा, कि बटाओ, तुमारा blob का range कितना होता है, इस तरह के questions, I'm not expecting, अगर इस तरह के questions कोई पूछ रहे हैं, तो basically आपको परिशान करना चाहा रहें, तो एक बार जिस गो तुरू इस page, हैं यहां पर, ठीक है, so now let's move forward, since SQL is also a language, तो programming languages की तरह यहां भी operators होते हैं, और यह भी मैं आपको to be honest अभी नहीं पढ़ा रहा, जब मैं queries लिखना start करूँगा, तब मैं आपको पढ़ाऊंगा, and you can see यहां पर भी arithmetic operators हैं, plus, minus, multiplication, division, modulus, bitwise operators हैं, and, or, XOR, comparison operators हैं, यहां पर बस ए होता है, जैसे यहां पर double equal to नहीं होता है, single equal to होता है, not equal to के बदले यह होता है, ठीक है, you have some compound operators, यह आप पहले से पढ़ चुके हो, then you have logical operators, यह हम काफी use करेंगे, all, and, any, between, exist, in, like, यह सब हम काफी use करेंगे, तो यह अलग से बैट के ऐसे रटने की जरूरत नहीं है, हम use कर करते करते, इनको सब को पढ़ लेंगे, ठीक है, बड़ अगर आपको फिर से अगर ऐसे bedtime reading का time मिले, तो आप थोड़ा सा देख सकते हो, कि यहां पर क्या-क्या लिखा होगा है, again, इससे MCQs नहीं आएंगे, क्योंकि जरूरत नहीं है, धर से MCQ आने का, ठीक है, एक तीस और जल्दी से, comments कैसे लिखते हैं, ठीक है, database में comments लिखना बहुत ही simple है, I'll go to a database, let's say, यह हमारा sample बोलके एक database है, यहां पर मैं SQL tab में जा रहा हूँ, और यहां पर अगर आपको comment लिखना है, तो single line comment आप ऐसे लिखते हो, दो hyphen, ठीक है, this is a comment, ठीक है, multiline comments आप ऐसे लिखते ह this is a comment, this is a multiline comment, ठीक है, यह सब comment आगया, ओके, तो यह जल्दी से clear करना था, और अब एक topic जो हमें last class में करना था, बट हमने सिर्फ यह चीज़े नहीं पढ़ी, इसलिए मैंने नहीं पढ़ाया, ER diagram बनाना, so मैं आपको कल बताया था class में, ER diagram क्या होता है, entity relationship diagram, so अगर आप की company में कोई ऐसा बंदा है, जो senior position पर है, बट उसको technical चीज़े नहीं आती, और आपको उसको समझाना है कि database का structuring कैसा है, database कैसे organized है, तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि उसको directly जाकर कि अपना database दिखाने लग जाओ कि सार देखिए, यह मेरा database है, यह tables हैं, और in tables के अंदर सर इस तरीके से data organized है, this is way too technical for a non-technical user to understand कि behind the scenes क्या चल रहा है, ठीक है, so what you can do is, आप उसको ER diagram बना के दिखा सकते हो, ER diagram क्या होता है, entity relationship diagram, ठीक है, so अभी मैं आपके सामने एक entity relationship diagram बनाऊ रहा है, ठीक है, और हम example ले रहे हैं, we are taking an example of swiggy, हम swiggy का example ले रहे है, swiggy में database कैसे होता होगा, कैसे काम करता होगा, हम वो देखने जा रहे हैं, ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको इस website में जाना है, इसका नाम है lucid charts, आपके बास और भी options होते हैं, ER diagram बनाने के, but मैं lucid charts इसलिए use कर रहा हूँ, because यह ए इसको install करना पड़ेगा, तो उतना पंगा लेने से अच्छा है कि आप directly इसको use करो, मैं logout करके आपको पूरा दिखाता हूँ, आपको क्या करना पड़ेगा, you will have to google for lucid charts, google करोगे, यह रहा वो website, यहाँ पे घुसके आपको, सबसे पहले sign up करना पड़ेगा, sign up में आप free व इस account से, और यह रहा guys, जैसी आप register करोगे, आपको इस तरह का page दिखाई देगा, अब आपको क्या करना है, आपको new में जाना है, new में आपको start with a template के उपर click करना होगा, आपको बहुत सारे templates दिखाई देंगे, आपको search में जाकर के ER सर्च करना है, ER diagram, इस पर आप जैसी click करोगे, आपको बहुत सारे options दिखाई देंगे, बड़ आपको यह वाला select करना है, database ER diagram, cross foot, हम यही notation follow करने वाले है, cross foot, ठीक है, इस पर आप जैसी click करोगे, open template पे click करोग एक नया template खुल जाएगा, जहाँ पर आप अपना ER diagram बना पाऊगे, ठीक है, यह आपका वो जगह जहाँ पर आप यह diagram बनाऊगे, सो मैं थोड़ा सा चीज़ों को adjust कर रहा हूँ, थोड़ा सा इसको बढ़ा रहे हैं, और यहाँ पर पहले से कुछ कुछ चीज़े हैं, मैं उनको हटा रहा हूँ, delete press कर रहा हूँ, delete, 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 so यह पूरा clear हो गया है, 100% पर आते हैं, या, सब कुछ clear है, सबसे पहले मैं इसको edit क कर रहा हूँ, और इसका नाम मैं रख रहा हूँ, swiggy database er diagram, ठीक है, that's it, यह हो गया मेरा, setup ready, ठीक है, अब guys, मुझे यहाँ पर er diagram बनाने है, ओके, अब er diagram बनने में सबसे पहले आप क्या करते हो, आप जो भी business problem का बात करो, जैसे हमारे case में swiggy, आप उस problem में entities खोचते हो, कौन-कौन से entities हैं, जिसके बारे में आप tables बना सकते हो, कोई सोच के बताएगा, if you are talking about swiggy, swiggy में क्या-क्या entities हैं, जिसके बारे में आप table बना सक करो, जिस तरीके से आप order करते हो, वो imagine करो और बताओ, वहाँ पर कौन से entities हैं, एक दो तो आपको बहुत जल्दी समझ में आ जाना चाहिए, सबसे पहले आएगा customer, जो order place करता है, ठीक है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर देखो, entity relationship के अंदर आपको यह चार options मिल this is my first entity, क्या हो आई है, यह रहा मेरा first entity, customer, मैं in fact यहाँ पर जा करके, double click करके, customer भी लिख रहा हूँ, ठीक है, और कोई entity बताओ, स्विगी में, और भी entities होँगी, कोई और entity, apart from customer, customer को छोड़ के, और क्या हो सकता है, restaurant, restaurant, खाना कहां से उठाओगे, restaurant, तो एक और entity बना रहे हैं, restaurant, और क्या हो सकता है, और हो सकता है, food, खाना भी तो होगा ना कुछ, food, यह भी एक entity है, और क्या entity हो सकता है, और एक entity हो सकता है, orders, जो orders आप place करोगे, ठीक है, और भी बहुत सारी entities हो सकती है, delivery boy एक entity हो सकता है, आपका reviews एक entity हो सकता है, बहुत सारी चीज़े हो सकती है, बढ़ हम basic रख रहे हैं, just to show you की ER diagram कैसे बनता है, तो सबसे पहले मैं customer के अंदर details आड़ कर रहा हूँ, ठीक है, so customer में जो मेरा पहला field है, वो है, CID, as in customer ID, second है customer का name, third है customer का email, अब यहाँ पर मेरे पास और चीज़े आड़ करनी की जगह नहीं है, तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, उपर मुझे दो options आ रहे, above and below, rows add कर सकता हूँ मैं, यह मैंने rows add किये, और यहाँ पर मैंने इसको center कर दिया, और अब मैं add कर रहा हूँ यहाँ पर phone, ठीक है, आप और भी चीज़े add कर सकते हो, user के बारे में, बट मुझे अभी ज़रूरत नहीं दिख रही, ठीक है, next आप यहाँ पर data type बता होगे, customer id रहेगा, integer, name रहेगा, वार कैर, 255, थोड़ा साम इसको बढ़ा कर सकते हैं, so that इस तरीके से परिशानी ना हो, email भी हमारा रहेगा, वार कैर, 255, और phone भी हमारा रहेगा, वार कैर, बट यहाँ पर सिर्फ 10 ही letters रहेंगे, क्योंकि phone में 10 characters ही होते हैं, ठीक है, cid जो मेरा होगा, पर phone में तो integer नहीं होगा सर, ने integer आप उसको रखते हो, जिसके उपर आपको mathematical operations perform करने है, फोन नंबर के उपर आप कभी mathematical operations perform नहीं करोगे, ठीक है, customer ID होगा, cid पर सर, मतलब कैसे करेंगे सर, यह कुछ समझ नहीं है, क्या-क्या फिर से बोलो, cid पर, cid पर फिर क्या वो mathematical operations करेंगे, हाँ नहीं करेंगे, बट वो integer, integer वार कैर से कम लेगा, इसलिए हमने कर लिया, मतलब हाँ आप सही बोल रहे हो, उसका वार कैर बना सकते हो, बट, इस अ नॉर्मल कंवेंशन कि आप cid को जिनरली integer लेते हो, सेकेंड आप यह mathematical operation कर सकते हो, मुझे वो सारे customers, इस तरीके के comparisons आप कर सकते हो, 100 से आगे वाले दो, तो वो आप इसके उपर नहीं कर पा हो गया अगर आपने वार कैर बना दिया, बाकी कुछ कीज नहीं होंगे, बाकी कोई कीज नहीं होंगे, इस इस दा फर्स्ट कॉलम, फस्ट टेबल या relation बोल सकते हो अब इसको, उसके बाद अगले वाले पर फोकस करते हैं, restaurants, restaurants में इसको भी थोड़ा सा पहले, ऐसे बड़ा कर देते हैं, यहाँ पर होगा R.I.D., restaurant ID, restaurant का name, और क्या हो सकते है restaurant में, cuisine कैसा offer करते हो, हाँ कर सकते हो, कर सकते हो, फिलाल मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं बस address डाल दे रहा हूँ, address होता है, ठीक है, अब add कर सकते हो, हम सारी फीज़ चीज़े add नहीं कर रहे हैं, हमें अग्दम basic idea देखना इस चीज़ का बस, तो यह address डाल दिया मैंने, और यह first हो जाएगा, प्राइमरी की, उसके बाद कोई की नहीं है, उसके बाद कोई की नहीं है, कोई की नहीं है, types का बात करो, तो यहाँ पर आजाएगा, integer, name का बात करो, तो यहाँ पर आजाएगा, where care, कितना यह बड़ा restaurant का नाम हो सकता है, तो फिर अपने 255 का limit डाल दिया, rating होगा आपका decimal, decimal होगा, क्योंकि 4.2, 3.5 कुछ भी हो सकता है, address होगा text, क्योंकि बड़ा address हो सकता है, तो हो सकता है, 255 characters में ना आप आए, ठीक है, तो यह होगा मेरा restaurant table, similarly, I'll also create the food वाला table, यहाँ पर आजाएगा, FID, food का ID, food का name, उसका price, और एक कॉलम और add कर सकते हैं, आप, विकन आड़, क्या हो गया यह है, सेंटर पर नहीं आ रहा, हाँ, यहाँ पर भी किन आड़, type, as in non-veg या veg, जो भी है, सब इको type प्रोवाइड कर रहा हूं, इस वुद भी integer, इस नेम वुद भी वैर्कैर, 255, price integer रख रहा हूं, 50 पैसे यह सब नहीं लेंगे, और type हो जाएगा, और फिर से वैर्कैर, या बूलियन भी रख सकते हो, या तो वैज होगा, या तो non-veg होगा, लिकिन आप बूलियन, यहाँ पर बस यह first वाला, वाला विल भी primary की, बाकी कोई भी की नहीं है, और यह आपका हो गया, आपका third table, और उसके बाद यह है आपका fourth table, which is orders, so orders में होगा, एक order ID, जिसको हम बोलेंगे, OID, उसके बाद होगा, कि यह order किस customer ने place किया, CID, और कौन से restaurant से place किया, RID, ठीक है, इसके लावा आप और भी चीज़े डाल सकते हो, जैसे कि कितने बज़े order place हुआ, तो उसके लिए हो जाएगा, उसके लिए हो जाएगा, time, order का time क्या था, और इसके लिए, अब type आप लिखो अगर, तो यह सब कुछ integer होगा, यह भी integer होगा, यह भी integer होगा, और यह time, date time होगा, ठीक है, कि इसका अगर आप बात करो, तो यह first वाला चीज आपका, primary की होगा, यह आपका foreign की होगा, क्योंकि customer ID, customer table में primary की है, वही same column हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, यह सब हम और detail में पढ़ेंगे, यह भी foreign की होगा, और यह repeat होगा, तो यह आपका रहेगा, ठीक है, तो यह हमने अभी 4 अपने tables बनाएं, अब हम क्या गरेंगे, अब यह हमारे entities होगए, यह 4 entities हैं, और भी entities हो सकती हैं, मैंने नहीं बनाया, क्योंकि स्वीगी का तो obviously, जो database होगा, काफी चीज़े होगी उसके अंदर, बढ़ हमने सब कुछ तरह नहीं बनाया, अब हम क्या करेंगे, इन entities के बीच में, relationship draw करेंगे, इन entities के बीच में, हम लोग relationship draw करेंगे, और वो relationship कैसे draw होगा, बहुत simple है, अब बार बार ही question पूछोगे, कि इन दोना entities के बीच में, कैसा cardinality of relationship है, one to one है, one to many है, many to one है, बस आपको इतना पूछना है, ठीक है, जैसे कि, let's start with customer and orders, customer और order के बीच में, कैसा relationship है, सोच के बताओ, customer और order के बीच में, कैसा relationship है, customer और order के बीच में, कैसा relationship है, one to one, one to many, many to one, one to one, one to many, many to many, many to many, नई, many to many तो नहीं होगा, एक customer, one to many, हाँ, एक customer, multiple orders place कर सकता है, बट हर order का एक ही customer हो सकता, तो ये, one to many relationship है, ठीक है, तो one customer can have multiple orders, तो हम क्या करेंगे, यहां से ऐसे निकाल करके, drag करके, यहां पे लेके आएंगे, और यहां पे जोड देंगे, like this, ठीक है, तो यहां पे आप देखो, यह जो है, यह बताता है, customer का relationship order के साथ कितना है, तो यह बोल रहा है, customer can have multiple orders, but order can have only one customer, ठीक है, अब इसको भी आप और improve कर सकते हो, जैसे इसके उपर आपने click किया, और पहला वाला जो यह था, इसके बदले मैंने कर दिया, यह वाला, तो यह बोल रहा है कि, order will have one and only one customer, अगर order होगा, तो उसका एक customer होगा ही होगा, ठीक है, बड़ ऐसे भी customers हो सकते हैं, जिन्होंने कभी order place नहीं किया, तो हम क्या करेंगे, यह जो second वाला है, इस वाले पर, हम लोग यह वाला select कर देंगे, इसका मतलब हुआ, कि या तो many है, या तो one है, या तो zero है, जिसका यह मतलब होता है, one customer can have zero orders, और one order, और many order, but order will have only one customer, यह हमने relationship बना गया, using crowfoot notation, ठीक है, अब restaurant और order का बताओ, क्या relationship होगा, restaurant और order का क्या relationship होगा, many to many, one restaurant can have, can receive multiple orders, but each order will have only one restaurant, ऐसा ही होता है ना, आप swiggy में जब order करते हो, तो एक बार में आप एक ही restaurant से order कर सकते हो, आप multiple restaurant से order नहीं कर सकते हो, तो यहां भी यह same relationship होगा, आप क्या करोगे, यहां से निकालोगे, और यहां पर लगा देता है, ठीक है, और यह same यह relationship होगा, अगर order होगा तो उसका एक restaurant होगा, तो this side would be again, one and only one, और यहां पर ऐसा हो सकता है, कि, कोई restaurant में, कोई order ही ना पढ़ाओ कभी, या एक order पढ़ाओ, तो आप यह वाला सरेकर लोगे, यह relationship होगा, और, order और food में क्या relationship होगा, order और food में क्या relationship होगा, food में कोई एक item होगा, जैसे कि biryani, तो order और एक food में कैसा relationship होगा, many to many होगा, इक order में multiple items हो सकते हैं, biryani भी हो सकता है, pizza भी हो सकता है, अगर वो restaurant दोनों चीज़े deliver कर रहा है, तो one order can have multiple food items, and one single food item can be a part of multiple orders, right, तो this is a many to many relationship, तो आप क्या करोगे, यहां से draw करोगे, और यहां पर लाके, connect कर दोगे, चीज़े, अब बस आप square it कर दोगे, अब सोचो, अगर order place हुआ है, तो उसमें, या तो multiple items हो सकते हैं, या एक item का at least होगा, एक item तभी होगा, मतलब एक item होगा, तभी वो order कहला आएगा, तो मैं क्या कर रहो, इस वाले को ऐसा बना रहो, इसका क्या मतलब हुआ, कि either it will have multiple food items, that order will have multiple food items, और it will have at least one food item, ठीक है, और इसका ultra true है कि नहीं, हर food item, या तो किसी order का part हो भी सकता है, या तो नहीं भी हो सकता है, तो this side, this would be this, जीरो, ये food item, किसी भी order का part नहीं हो सकता, ये food item, किसी एक का part हो सकता है, ये food item हो सकता है, किसी का भी part नहीं हो, ऐसा हो सकता है, ठीक है, तो ये आपका relationship है, अब to be honest ये एकदम accurate नहीं है हमने बस ऐसे ही बात करते करते में बना दिया but जब ये काम आप industry में करते हो तो you have a proper discussion with your team, your seniors and then you create a database entity relationship diagram it's a very very important step when you are working or building a proper database application ये step करने के बाद ही आप अपना database create करते हो ये kind of आपका sketch हो गया database का blueprint हो गया ये सही है तो database सही है, database सही है तो application सही है तो ये step बढ़ा important होता है और best part क्या होता है lucid chart जैसा tool में ये काम करने पर कि once you are done with this आप export button पे click करो और आपको सीधे code मिल जाएगा जो आपने बनाया उसका for अलग-अलग databases जैसे यहाँ पे मिर पस ये code है मैं इसको copy किया मैं गया है यहाँ पे और यहाँ पे swiggy मैंने last class में बना के दिखाया था मैं आपको एक दूसरा बना के दिखाता हूँ let's say हम zomato बना रहे तो हमने क्या किया हमने सबसे पहले एक नया database बनाया जिसका नाम है zomato create पे click किया यह रा zomato के अंदर गया है sequel में गया है यह सारा query paste कर दिया like this यहाँ पे decimal का spelling गलत है it would be decimal ठीक है चला गया और अब बस मैंने जैसी go पे click किया यह देखो zomato के अंदर वो चारो tables बन भी गए यह customer table है यह food table है यह orders table है यह restaurant table है obviously भी सब कुछ खाली है but कितना easy हो गया हमने यहाँ पे बनाया और सीधे code copy किया और हमारे DBMS में जाके उसको run कर गया और हमारा same structure form हो गया with this relationship so that's why this step is very very important तो यह आपको जल्दी से मुझे दिखाना था आपको क्या करना है guys आपको try करना चाहिए कोई आपको check नहीं करेगा but you can try for different applications जब मैंने पहली बारी सीखा था मैंने कुछ अच्छे-च्छे applications जो मैं use करता था उस time पर मैंने उनका DB बनाने का try किया था like whatsapp का मैंने बनाने का try किया था FB का try किया था आप भी try कर सकते हो कुछ अच्छे applications जो आप use करते हो day-to-day basis पे आप it's a good thinking practice you guys are from CSE तो at the end आपको इस तरह के applications ही बनाने है तो आप बस बैठ कैसे सोच सकते हो कि वो application में database structure कैसा होगा और आप इस तरह का ER diagram बना करके you can actually create a database इसको schema designing मोलते हैं और इस skill का बहुत importance है इंडस्ट्री में जो लोग ये अच्छे से कर पाते हैं उनका software architect बनने का scope थोड़ा जादा होता है जादा chances होते हैं क्योंकि you are good at designing things तो या ये चीज़ आपको बस बतानी थी तो ये मैंने complete कर दी ओके ठीके गाईस को चलो काफी कुछ पढ़ना है आच I'll close this close this as well PPT भी बंद करता हूँ और अब इसको use करेंगे हम लोग हमें ये complete करना आच यहां तक हो गया we'll start with this part इत्मा complete करना है सबसे पहले हम लोग लोग लेखेंगे create database और delete database ठीक है ये obviously DDL हो गया data definition language पढ़ रहे हम लोग पहले create database अभी रहे हम database कैसे create कर रहा थे मैं क्या कर रहा था मैं localhost PHP my admin पर जा रहा था वहां से databases पर click कर रहा था यहां पर database का name type कर रहा था और create पर click कर दे रहा था और नया database बन जा रहा था ये GUI का तरीका है हर जगह आपको जीवाई नहीं मिलेगा ये तो मैंने आपको दे दिया कि zamp मैं बनाओ बट सभी company zamp यूज नहीं करती तो आपको इसके पीछे का sql command आना चाहिए क्या लिखना पड़ेगा आपको सबसे पहले php my admin लोड करना है database के बतले sql tab में जाना है और यहाँ पर आपको यहाँ पर इस जगह पर आपको query लिखना है query बहुत simple होता है create database कुछ भी database का नाम let's say आपने बोल दिया my db आपको यह database बनाना है ठीक है बसे यह team words create database database का नाम इतना करके आप जैसी go पर click कर होगे यह देखो है यहाँ पर database बन गया my db ठीक है और इससे भी better query अच्छी यह होता है आप यह लिखा करो create database if not exists और database का नाम my db ठीक है अब यहाँ पर देखो operators में आपको पढ़ना था exists वो हमने पढ़ लिया ठीक है तो इसी तरीके से हम धेर देर करते जाएंगे my db create database if not exist my db तो अब इस point पर पहले मेरा dbms चेक करेगा कि उसके पास यह database है की नहीं अगर है तो नहीं बनाएगा नहीं है तो बना देगा ठीक है तो यह रहा my db go पर click किया नहीं बना जो एक था वही है ठीक है तो बहुत सिंपल है the query for this is यहाँ पर मैं लिख देखा हूँ the query for this is create database db name ठीक है यहाँ पर आप चाहँ तो यह लिख सकते हो if not exist ठीक है simple है next is how to drop a database जैसे अभी में पास यहाँ पर काफी सारे फालतू के databases होगे में पास my db फालतू का है में पास swiki फालतू का है zomato फालतू का है यह सब मैं delete करूँगा delete कैसे करते है एक तरीका तो यह है कि आप GUI में घुसो जैसे मुझे यह zomato अटाना तो मैं zomato में घुसोंगा यहां operations में घुसोंगा एकदम नीचे जाओंगा यहां पर drop the database का option है इस पर click करूँगा ok कर दूँगा zomato वाला database हट किया but again यह GUI वाला तरीका है second तरीका क्या है php my admin में घुसो sql tab में जाओं और यहां पर लिखो drop table और table का नाम my db ठीक है और इतना लिख करके go पर click कर दो ok करो oh मैंने drop table लिख दिया sorry drop table की command होता है tables को delete करने के लिए this is a database drop database my db गोपर क्लिक किया यहां से my db हट गया ठीक है एक दो और जो है पालतु के उनको भी अटा देते हैं drop database मैं अटा रहा हूं स्विगी इसको भी go पर click किया वो भी हट किया यह test db भी मैं अटा रहा हूं drop database test db और गोपर क्लिक किया यह भी हट किया और अब फालतु करके एक ही बार वो गोपर क्लिक करेंगे तो यह से नहीं होगा नहीं एक बार में एक ही होता है drop databases है और databases में अगर मैं दो डालू लेट से टेस्ट कॉमा सैंपल होता नहीं है मेरे को याद नहीं है ऐसा कुछ भी क्या अले लेक लाइन में रिखेंगे इस है drop database और फिर डाटा बेस करना दो बार लेट्स चेक ड्रॉप डेटा बेसिस माई सीक्वल क्या से इंटेक्स से देख लेते हैं drop database sdb या तो नहीं बता रहे है कि single को बता है तुमको पता है दो लाइन में दिखने से हो जाता है अच्छा हाओ टू डिलीट मॉल्टिपल डेटा बेस इन माई सीक्वल देख लेते हैं कोई कमांड है कि नहीं कुछ स्ट्रेट फारवड तो नहीं देख रहा हूं मुझे खुद के functions नहीं बना होगे तब तक नहीं होता है और यहां पर जिन लोगों ने लिखा यह शायद उन लोगों ने खुद के functions बनाएं नहीं होता है multiple line में लिखके भी नहीं होता है आप ऐसे नहीं कर सकते drop database test drop database और यहां पर आप लिख दो लेक्से sample यह का आप नहीं करेगा दो lines है ठीक है एक बार में एक की डॉप कर सकते हूँ so anyways हमने दो चीज़े cover की अभी तक create कैसे करते हैं drop कैसे करते हैं drop का syntax है drop database db name ठीक है अभी तक हमने इतना cover किया यहां तक अगर किसी को परिशानी है तो पूच सकते हो create database और drop database यह दो चीज़े हमने cover की database को बनाना सीखा database को हटाना सीखा ओके चलो एक database बना लेते हैं जो हम आज यूज करेंगे तो I'll just create a database create database test db test database गोपे क्लिक किया आज हम इसी को सब्सक्राइब करेंगे तो आप्षिन्स है रिया आक्शली कमांड्स अर्माट के सेंसिटिफ बट ऐसा बोला जाते हैं कि आप जितने भी कीवर्स होते हैं सीक्विल में उनको आप capital में लिखो के लिए मैं drop small में भी लिखते चला सकता हूं error नहीं आएगा बट हमेशा बोला जाते हैं कि आप जितने भी कीवर्स होते हैं सीक्विल में उसको आप पूरा caps में लिखो यह kind of notation notation is not mandatory it's just universally accepted ठीक है that's not mandatory so अभी मेरे पास table में कोई भी table नहीं है मेरे database में कोई भी table नहीं है तो table मनाने का दो तरीका पहला जो हमने उस दिन देखा create table में I will type users यहाँ पे go पे click करके यहाँ पे मैं सारे columns का detail बता दूँगा यह एक तरीका है दूसरा तरीका है कि आप उसके लिए query देखो तो मैं क्या कर रहा हूँ मैं SQL में घुस रहा हूँ और यहाँ पे the command that you type is create table if not exists यह आपको हमेशा लिखी लेना चाहिए इससे गल्पी होने का चांज घट जाते है ठीक है आपके table का नाम let's say हमारे table का नाम है users फिर आप users के आगया से bracket लगाते हो और फिर यहाँ प्या करके आप अपने सारे columns बताते हो और उनका type बताते हो so column है let's say id as in user id और इसका type integer name email password ठीक है and that's it that is how you create a table ठीक है create table if not exist table का नाम और इस bracket के अंदर आपको बस column का नाम उसका data type column का नाम उसका data type column का नाम उसका data type जेतने भी column से हम उसका data type provide करते हो go पर click करो यह देखो आपका test db के अंदर users table बन गया और इसमें यह चार columns है structure पर जाके देखोगे यहाँ पर दिखाई देगा integer name email password ठीक है that is how you create a table बहुत ही simple सा code है मैं फिर से आपको दिखा देता हूँ create tables if create table इतने से भी हो जाता बठाने चेक किया if not exists table का नाम users उसके बाद यहाँ पर आपने लिखा column one data type comma column two data type and so on ऐसे करते करते आप लिखते चले जाते हो और आपको table create हो जाता है हर command के बाद नहीं है राजदीप हर column के detail के बाद comma डालना पढ़ता है हर column के detail के बाद comma डालना पढ़ता है ठीक है तो that is how you create tables I hope इसमें कोई परिशानी नहीं है एक बार देख लो हमने just create table देखा भी table कैसे बनाते हैं ओके next हमें पढ़ना है constraints बट उसके पहले हम सीखेंगे how to drop a table and how to truncate a table ठीक है देखो मालो यह आपका users table है इसको drop करने के दो तरीक है जातो आप users में घुसो यहाँ पर आपको दिखेगा more के अंदर operations operations में घुसो होगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा delete the table इस पर click करके ok कर दो कि आपका table delete हो जाएगा this is one technique second technique इसकी users में घुसो खाली है यहाँ पर SQL tab में घुसो और यहाँ पर चाके लिख दो drop table table का नाम users और बस go पर click कर दो और आपका table delete हो गया test db में आप कोई table नहीं बचा ठीक है मैं काम करता हूँ फिर से एक बार एक table बना लेता हूँ practice भी हो रहा है साथ में create table इस बार मैं if not exist नहीं लिख रहा हूँ कि फिर मुझे पड़ता है कि नहीं exist करता है मैं अंदर आ रहा हूँ और यहाँ पर मैं जल्दी से create कर रहा हूँ id integer, name integer और यहाँ पर name where care और यहाँ पर मैं दे रहा हूँ 255 और यह मेरा table बस दो ही columns का है मैं इसको go पर create कर दिया यह रा users अब माल लो इसमें मैंने कुछ items insert कर दिये यह मेरा पहला user ID है यह उसका नाम है यह पहला insertion हो गया browse करने पर यह देखो यह पहला user मैंने एक और user डाला इसका user ID is 2 पर इसका नाम कुछ भी है वो पर click किया browse पर गए यह देखो अब दो users है अब मुझे का करना है मालूम इस table को खाली करना है मालूम इसमें एक करूर entries होती है आपके वाज दो options है more में जाकर कि आप operations में जा सकते हो और वहाँ पर आपको यह option दिखाई देगा empty टेबल ट्रंकेट इस पर click करने से आप empty कर सकते हो second तरीका है SQL में जाना है और यहाँ पर आपको यह command लिखना है truncate table table का नाम users बस इत्मा code लिख दो और इसके बाद क्य होगे है आपका data खाली हो जाएगा browse pack है यहाँ पर कोई item नहीं है देखो border is zero rows ठीक है तो हमने क्या क्या सीखा table create करना उसको drop करना और इसको truncate करना अभी तक क्या क्या सीखा SQL के data types SQL के query types operators comments ER diagram बनाना database create करना database को drop करना table को बनाना table को drop करना table को truncate करना इतनी चीज़े complex part भी है बहुत complex नहीं है easy constraints सो हमने last class में पढ़ा था data integrity and constraints तो हमें पता था कि database कुछ integrity maintain करने के लिए कुछ constraints डालता है वही constraints कैसे डाले जाते हैं वो हम पढ़ेंगे अभी और यह constraints अब तब apply करते हो जब आप table create कर रहे होते हो ठीक है तो constraints कुछ ऐसे होते हैं not null, unique, primary key, foreign key, check, default, auto increment, ठीक है, so what I will do is I'll quickly show you all of them one by one जैसे कि not null constraint कैसे काम करता है, देखो, let's say मैं एक table बना रहो, person बोल करके, I'll go to test db, SQL के अंदर जाकर के, I'm creating a new table, create table, person, और इस person में, I'm putting id integer, comma, name, और name में I'm putting varcar 255, ठीक है, और यहाँ पर what I'm doing is, I'm also applying a constraint not null, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि यह कभी भी खाली नहीं रहेगा, जब भी आपको एक नया person add करोगे, उसका id आपको देना पड़ेगा, या फिर system खुद से generate कर देगा, ठीक है, देखो, मैं एक create कर रहाँ, यह रहा person table, इसमें मैं insert में गया, और मैंने id नहीं डाला, सीधे name डाला, और go पे click किया, देखो, क्या बोल रहा है, incorrect integer value for sdb, id at one, browse पे click किया, यह देखो, उसने automatically हमापे 0 डाल दिया, क्योंकि null नहीं रह सकता, ठीक है, तो यह होता है constraint डालना, सबसे simple constraint है not null, तो जहाँ भी आपको चाहिए है कि इस column में value होना चाहिए, you will apply the not null constraint, ठीक है, एक और होता है unique, unique, unique कैसे काम करता है, unique की case में क्या होता है, कि आपको, वो value repeat में होनी चाहिए, उस table में, यह चाहिए, जैसे कि email है, मैं आपको इक दिखाता हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, एक बार database में जा करके, I'll drop table person, यह table को मैं drop कर रहा हूँ, and similarly I'm also dropping users, drop table users, दोनों को drop कर रहा हूँ, अब हम multiple times table create करेंगे, drop करेंगे, so don't worry about that, testdb में गुस करके, I'm creating a new table called users, जिसमें आपके तीन कॉलम्स होगे, एक होगा, id, integer, not null, not null, उसके बाद आपका होगा, name, वार्केर, 255, और इसके बाद होगा, email, वार्केर, 255, और यहां पर मैंने लिख दिया, unique, ठीक है, अब जैसी मैंने इसको unique कर दिया, इसका मतलब क्या हुआ, कि अब ये, हाँ, कभी भी repeat नहीं हो सकता, let me show you, अगर मैं स्कोड को run करो, यह रहा मेरा users table, what I'm doing is, मैं insert में गुस करके, कुछ entries कर रहा हूँ, one, name में aaa, email में aaa, ठीक है, go पे click किया, insert हो गया, यह पहला user है, यह रहा first user, फिर से insert पे गया, इसका value है do, इसका है aaa, और इसका है aaa, repeat कर रहा हूँ हूँ, ठीक है, go पे click किया, देखो, code ford किया, क्या बोल रहा है, duplicate entry aaa for key email, possible ही नहीं है, ठीक है, तो that is how you create a unique वाला constraint, मैं एक काम और कर रहा हूँ, मैं आपको एक दूरसे तरीके से same constraint बना के दिखाता हूँ, एक और भी तरीक होता है, constraint बना लेगा, let me show you, मैं SQL में जा रहा हूँ, and I am first dropping this table, drop table, drop table, uses, मैं को drop कर रहा हूँ, and I am creating the same table, with the same constraint, one more time, देखो का रहा है, create table, users, इसके अंदर, I will create, id, integer, not null, name, varchar 255, comma, email, varchar 255, ठीक है, अब एक और तरीका क्या होता है, कि आप ये लिखो, unique, और यहाँ पर डाल दो email, ये भी एक valid syntax है, तो आपने क्या किया, पहले अपने table को define किया, उसके बाद फिर अलग से आपने लिखा, unique, this, आप चाहो तो name के उपर भी लगा सकते हो, comma, name, तो आपने बोला कि ये दोनों के दोनों का combination should be unique, दोनों का combination should be unique, ऐसा नहीं है कि सिर्फ name, copy, repeat हो रहा है तो आप entry नहीं करने दोगे, अगर email और name दोनों repeat कर रहा है, साथ में, तब आप उसको नहीं होने दोगे, चीक है, तो you can do this, अगर आपको multiple वाला करना है, ठीक है, और एक और चीज़ करते हो, यह मैं इसका reason आपको थोज़े दर के बाद बताऊंगा, कि आप क्या कर सकते हो, यह जो अपने constraint लगाया, अपने table के उपर यह जो constraint लगाया, इसका आप कुछ नाम रख सकते हो, by writing this, constraint, users u underscore email बोलके, यह अपने constraint लगाया, तो आपने constraint यह लगाया, और इस constraint को आप u underscore email बुला रहे हो, इसका फाइदा क्या होगा, future में आप चाहो तो इस constraint को delete कर सकते हो, मतलब, फिर future में ऐसा हो पाएगा, कि आप यहाँ पे duplicate value store कर पाऊगे, तो कभी भी अगर आपको लगता है, कि आप कोई rule apply करने हो अपने database में, और हो सकता है, बाद में उसमें changes करने पड़े, तो उस तरह के rule को apply करने के पहले, आप उसका एक नाम रख देते हो, like this, और फि table करेंगे, वहाँ पे हम ये काम करेंगे, कि हम constraint को हटाना सीखेंगे, table से, ठीक है, तो ये भी एक तरीका होता है, constraint को लिखने का, ठीक है, तो अभी तक हमने दो constraints देखे, एक होता है not null, एक होता है unique, next is primary की, so primary की constraint आपको पता है क्या होता है, उस key को define करना, जिसको use करके आ मैं काम कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे id को primary की बना रहा हूँ, अब id को primary की बनाने का दो तरीका है, एक या तो आप directory यहाँ पे लिख दो, primary key, यह एक तरीका है, दूसरा तरीका है कि आप यहाँ पे comma में लिख दो, primary space key, और यहाँ पे आप space में provide कर दो, id, like this, यह भी एक तरीका है, दोनों में से आप कोई भी तरीका use कर सकते हो, आप चाहो तो column के नाम के, हमेशा एक की column होगा, एक column होगा तो आप ऐसे लिखोगे, और अगर दो columns का combination होगा, मालों आप बोल रहा हो कि id और email का combination primary key बनेगा, in that case आप क्या गर होगे, आप यहाँ पर इ चीज़ समझ में आ रहा है, बट फिलाल मैं ऐसा कर रहा हूँ कि I am just creating id as my primary key, इस code को मैं run करूँगा, table बन गया, users पर मैं जा रहा हूँ, उसके structure पर मैं जा रहा हूँ, यह देखो, id के आगे है, जो yellow color का key है, यह simplify कर रहा है कि id is a primary key, ठीक है, तो that is how you create primary key, so, yeah, not null देखा, unique देखा, primary key देखा, next हम लोग foreign key देखेंगे, foreign key में क्या करना होते हैं आपको, let's say हमारे पास users एक है, और हम क्या कर रहे हैं, हम orders बोलके एक table बना रहे हैं, so I will create a orders बोलके table, SQL में घुसके, create table, create table, orders, और orders के अंदर दो तीन चीज़े हैं, जैसे order id बोलके एक चीज़ है, यह integer होने वाली है, और इसके अलावा, यहां पे होने वाला है, user id, as in उस user का नाम जैसे ना order place किया, यह भी integer होगा, और इसके अलावा होगा, time of order, यह date time होगा, यह date time होगा, ठीक है, data time होगा actually, date time, ठीक है, और आप मुझे क्या करना है, मुझे पहले इस table का primary key होगा order id, तो मैं लेकूंगा, primary key would be order, order underscore id, और फिर आप मुझे क्या बताना है, मुझे यहाँ पर foreign key बताना है, तो मैं लेकूंगा foreign key कौन है, और foreign key अपना है user id, और यहाँ पर लिखा होगा, references, users का, users table का id, यह code है गाईस, देखो इसका मतलब क्या हुआ, देखना एक बार, यह जो मेरा current table है, इसका खुद का primary key order id है, बट इसमें user id भी mentioned है कि किस user ने order place किया, और वो user actually users table में मिलेगा, तो इसलिए मैंने लिख दिया, foreign key is user id, इस table में, which actually references इस table का यह column, दोनों same चीज़ है, ठीक है, और इसको मैं run करूँगा, और यह बन गया ही देखो, orders में, अगर मैं इसके structure में जाओं, यहाँ पे यह देखो, order id primary की है, और यह user id जो silver color में दिखाई दे रहा है, white color में, this is actually a foreign key, ठीक है, a foreign key के मज़े से क्या होगा, कि लिखसे मैं users table में जा रहा हूँ, और मैं क्या कर रहा हूँ, यह code लिख रहा हूँ, drop table users, और अब मैं यह code को जैसी run करूँगा, यह deletion नहीं होगा, देखो क्या बोल रहा है, cannot delete users table, क्योंकि एक foreign key constraint fail कर रहा है, क्योंकि अगर आप इसको delete कर दोगे, तो orders में जितने भी users हैं, वो users का कोई detail ही नहीं बचा, तो because of this foreign key connection, you cannot delete users वाला, क्योंकि order वाला जो table है, वो depend कर रहा है, users के उपर, ठीक है, I hope आपको यह चीज़ समझ में आ रहा है, So, that was foreign key constraint, foreign key constraint को भी आप एक नाम में डाल सकते हो, using constraint keyword, Next is check, check को use करके आप कुछ basic criteria लगा सकते हो, let me show you, let's say मैं यहाँ पर, एक और table बना रहा हूं, मैं test bb में, एक और table बना रहा हूं, students बोल के, create table, students, ठीक है, और students के अंदर हम डाल रहे हैं, student id, this is going to be an integer, not null, not null लिखने की ज़रोत नहीं है, directly हम लिए देते हैं, इसको primary key, comma, s name, यह होगा वैर क्या है, और यहाँ पर हम डाल रहे है, 255, और इसको हम लिख सकते हैं, not null, ठीक है, उसके बाद हम डाल रहे है, email, यहाँ पर 255, और इसको हम डाल रहे है, not null, and unique, ठीक है, उसके बाद हम डाल रहे है, age, और age is going to be integer, ठीक है, और इसके उपर हम लगा रहे है, unique, sorry, unique में, क्या पढ़ रहे हैं, check, इसके उपर हम लगा रहे है, check, और check में हम लगा रहे है, age greater than 6 and age less than 25, तो मैंने क्या किया, मैंने यह condition लगा दिया, कि जब भी कोई नया student add होगा, वो तभी add हो पाएगा, अगर उसका age 6 और 25 से बीच में है, ठीक है, इसको run करते हैं, अगर मैं students में जाओं, और यहाँ पर insert करने का try करूँ, let's say, student id 1 है, student name कुछ भी है, email कुछ भी है, यहाँ पर अगर मैं 100 साल का student add करूँ, code फट जाएगा, वो लेगा age वाला constraint fail कर रहा है, students.age constraint fail कर रहा है, तो you cannot do that, ठीक है, तो इसी तरीके से आप और भी अलग लग तरीकी के check लगा सकते हूँ, जो भी आपको जिस भी column के उपर लगाना है, आप लगा सकते हूँ, ठीक है, next is default, so अगर किसी particular column में आप value नहीं पास करोगे, तो default value चला जाएगा, let's say, यह देखो, मैं एक और table बना रहा हूँ, let's say, passenger बोलके, create table passenger, इसमें multiple चीज़े हैं, like we have passenger id, यह integer है, और यह not, not ना लगाने के जरुवत में, आप directly बोले हो primary की, अगर वो primary की है, तो नहीं हो सकता, और वो unique ही रहेगा, तो primary की लगाने से वो दोनों purpose solve हो जा रहा है, मैंने लिखा p name, as in passenger name, this is where care, 255, आप इसको not null रख रहे हो, खाली में रहा सकता, इसके बाद आप लिख रहे हो gender क्या है, ठीक है, और gender है, I don't know, क्या लिखना चाहिए, where care ही लिख रहे हो, where care ही है gender, और यहाँ पे आप क्या लिख रहे हो, आप actually यहाँ पे लिख सकते हो, दोनों तरसे लिख सकते हो, आप लिख रहे हो default others, अगर specify नहीं किया, तो others आ जाए हो, ठीक है, this is one way, and the second way ही आप नीचे जा करके लिख दो, ठीक है, तो वो मैं नहीं कर रहा, मैं बस इतना लिख दे रहूं कि default is this, तो अगर आप इस code को run करो, और अगर आप passenger में जाते हो, insert करते हो data, और insert करने के process में आप passenger ID 1 बता रहे हो, पी नेम कुछ भी बता रहे हो, gender, automatically आप लिखा हुआ रहा है, others, तो अगर आप कुछ नहीं डालोगे, तो others ही दिखाई देगा, यह देखो, others दिखाई देगा, ठीक है, इसी को आप और अलग धन से बना सकते हो, जैसे कि आप यह कर सकते थे, मैं passenger को drop कर रहा हूँ, किस तर हमारों है, test db, और sql में, create, table, passenger, और यहाँ पर, id, is primary key, और name, is varchar, 255, this is not null, then we have, let's say, journey date, journey date, ठीक है, this is going to be, a date, time column, और यहाँ पर आप लिख रहे हो, default, current, timestamp, so, अगर किसी ने, id में यहाँ पर बताना पड़ेगा, कि यह integer रहेगा, यह integer रहेगा, अब मैं क्या बोरहाँ, अगर journey date provide नहीं हुआ, तो, आज का अभी का जो time है, वो उसमें चला जाएगा, obviously, logical नहीं, बढ़ आप समझ सकते हो, जैसे कोई अगर user register कर रहा है, मैं insert करने गया, अब यहाँ पर देखो, अगर मैंने यहाँ पर one डाला, और यहाँ पर name में कुछ भी डाला, यहाँ पर current time stamp automatically filled है, मैंने go पर ग्लिक किया, और अब मैं browse पर जा रहा हूँ, यह देखो, यहाँ पर automatically अभी का time आ जा रहा है, तो this is the benefit of using default, ठीक है, तो हमने यह देखा, the last one is auto increment, आपको इसका पता है क्या काम होता है, automatically value increment करता है, तो यह काम कर रहा है, passengers मैं घुस के पहले में एक बार, I am just dropping table passenger, passenger को हटाया, और मैं passenger को दुबारा बनाऊँगा, so test db, search में गए, soy sql में गए, लिखा create table passenger, और वहाँ के अंदर गुसे, और खिलाल बस दो ही columns मैं ले रहा हूँ, एक है id, id is integer, and it is also primary key, and it is also auto increment, ठीक है, और इसके नीचे है name, which is a varcar, जिसमें 255 है, और यह not null है, खाली नहीं रहाज़ता, ठीक है, यह मेरा table definition है, वो पे गया, और अब मैं insert पे जब जाओंगा, passenger में, if I go to insert, यहाँ पे मैं कुछ भी नहीं डालूँगा, यहाँ पे मैं कुछ भी नाम डालूँगा, go पे click करूँगा, यहाँ पे browse पे गया, यह देखो automatically इसका 1 आ रहा है, फिर से मैं insert पे गया, यहाँ पे कुछ भी नहीं डाला, यहाँ पे मैंने कुछ भी डाला, हमने पढ़े साथ ही साथ हमने ये सीखा कि आप constraint को एक नाम दे सकते हो so that future में आप उस constraint को modify कर पाऊ या remove कर पाऊ जो हम आगे देखेंगे जब हम alter table पढ़ेंगे ठीक है okay guys we are moving on to alter table this is the last DDL command data definition language वाला command alter table से क्या कर सकते हो alter table से आप columns add कर सकते हो columns delete कर सकते हो columns को modify कर सकते हो और constraints भी add remove कर सकते हो if you want to so let me show you ये सारे एके करके तो सबसे पहले column add करना सीखते है so ये मेरा student है इसमें क्या क्या है student name, student email, age इसमें college column add करके दिखाता हो मैं आपको ठीक है क्या लिखोगे आप? आप लिखोगे alter alter table student students add column और यहाँ पर आप लिख दोगे college और college का आपको बताना पड़ेगा कि वो वार का है 255 लेगा और यहाँ पर लिख सकते हो it would be not null ठीक है? और गो पर क्लिक किया और browse पर गए यह देखो है यहाँ पर college भी आ गया अगर आप structure पर जाओगे तो you can see यहाँ पर college है और this is how you add a new column ठीक है? let's remove an existing column let's say मुझे यह age हटाना है ठीक है? यह age मुझे हटाना है कैसे हटाऊंगा मैं? उसके लिए आप लिखोगे alter table students dropped column column का नाम age ठीक है? और go पर click कर दिया और browse पर गया है यह देखो वहाँ से age हट किया ठीक है? so that is how you add and remove columns from your table ठीक है? दो चीज़े पढ़ी हमने next is modify column modify column मतलब structure पर जा रहा हूँ है मालो यह s name अभी var care है मुझे इसको integer में convert करना है let's say, तो मैं कैसे करूँगा? I would write alter table students modify column modify column column का नाम क्या नाम था? s name और इसको मैं convert कर रहा हूँ to integer ठीक है? यह मेरा code होई जाएगा alter table table का नाम modify column column का नाम क्या modify किया मैंने? modify हो गया browse पर गया structure पर गया यहाँ पर देको s name is now an integer ठीक है? so that is how you modify columns next is how you add and remove constraints ठीक है? so सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारा मैंने कहां पर constraint add किया था मेरे को याद भी नहीं है मैंने किसी यहां पर constraint add किया था वो वाला जहां पर मैं email repeat नहीं कर सकता वो constraint कौन से table में था? किसी में था क्या? एक बार मैं try कर रहा हूँ इसमें मैं कुछ नया add कर रहा हूँ A-A-A college भी A-A-A go पर click किया यह add हो गया यह रहा मेरा email एक बार मैं और try कर रहा हूँ एक और student add करने का 2-2 email सेम रख रहा हूँ और college नहीं कुछ भी go पर click किया तो यह अभी जो student stable है इसमें actually constraint लगा हुआ है मैंने constraint का नाम क्या रखा था मुझे याद नहीं है किसी को constraint का नाम याद है मैंने constraint का इक नाम रखा U underscore email U underscore email U capital U तो बस देखो क्या कर सकते हो आप आप SQL में जा सकते हो और आप चाहो तो existing कोई constraint को हटा सकते हो देखो कैसे आप लिखोगे alter table students drop constraint constraint का नाम U underscore email यह था जो नाम तो automatically यह जो constraint है यह हट जाएगा देखो मैं run कर रहा हूँ इसको नहीं है यह constraint कुछ और नाम है किसी बयार मैंने कहा नाम रखा था फिर दुबाराख लीट करना पड़े हो ओपोस्ट दा constraint यहाँ पर दिखेगा क्या email के उपर do I have a constraint I'll quickly check email के उपर constraint कहा से दिखता है मोर प्राइमरी यूनीक स्प्राश्यू दिस्टिंग वाल्यूस यू उंडर्सकोर email मेरे को भी याद आ रहा है फिर पैचान नहीं रहा है बनाना पड़ेगा फाल तुमें दोबारा चलो एक constraint add कर देते हैं पहले आप constraint add भी कर सकते हो देखो चलो मजा नहीं आ रहा एक काम करते हैं पैसेंजर में घुसते हैं यह पैसेंजर है पैसेंजर में पहले एक कॉलम आड़ कर लेते हैं पैसेंजर में हमें एक कॉलम आड़ कर रहे हैं कॉलम का नाम है और इसका वैल्यू होगा 255 और यह not null रहेगा यह constraint लगा दिया मैंने तो अब मैं browse करूँगा तो यह रहे मेरे passengers email अभी empty string हो गया है खाली नहीं empty string है ठीक है और अब मैं जा रहा हूँ वापस और मैं यहां पर एक constraint और add कर रहा हूँ add sorry alter table table का नाम passenger add constraint का नाम है p underscore email और यह क्या है कि unique रहेगा हमेशा आपका email वाला column यह constraint है ठीक है तुम्हें यह constraint add कर रहा हूँ alter table करके duplicate entry this for key p underscore email अच्छा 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 कोई बताएगा यह क्या error आया को समझा सकता है क्यों यह error आया यह error इसलिए आया कि यह constraint काम करने जा रहा था बट then it realized कि browse में घुशते है then it realized कि यहाँ पर already जो email है इसमें दो email empty strings है तो वो तो same हो गए न तो constraint लगेगा तो existing data पर कैसे लगेगा तो यहाँ पर मैं यह data को change कर दे रहूँ ठीक है और अब मैं जा रहा हूँ SQL में and I am pasting this constraint गो पर क्लिक किया यह constraint लग गया ठीक है अब अगर मैं जाओंगा पैसेंजर में और एक नया पैसेंजर कभी भी add करूँगा तो अगर मैंने यहाँ पर डाला to name में डाला कुछ भी और अगर मैं email को खाली ठोड़ूँगा त तो code first जाएगा और बोलेगा duplicate entry to for key primary ठीक है it will not work ओके सो अब मैं क्या कर रहा हूँ सिंस मेरे पास passenger वाले में यह constraint लगा हुआ है कि email repeat नहीं हो सकता email repeat नहीं हो सकता तो अब मैं उस constraint को हटाना चाहता हूँ कैसे हटाना चाहता हूँ I would write this code I would write alter table table का नाम passenger drop constraint और constraint का अब देखो passenger में यह data है मैं exact यह email डालूँगा और यह email आ जाएगा देखना insert पर गया यहां पर डाला 3 यहां पर कुछ भी नाम डाला यहां पर यह email डाला और go पर click किया देखो हो गया browse पर गया यह देखो यह email और यह email exactly same है यह दुनों email exactly same है ठीक है तो आपने पहले एक constraint लगाया फिर उसको हटा दिया ठीक है तो that was alter table so guys यह हो गए सारे DDL commands data definition language जिसमें हमने create पढ़ा हमने drop पढ़ा हमने alter पढ़ा हमने truncate पढ़ा यह 4 commands जो होते हैं DDL के वह हमने आज complete कर लिए अब हम लोग कर रहे हैं towards this dml data manipulation language इसमें होता है insert retrieve update and delete यह 4 commands होते हैं let's start with insert okay so यह दा भारा students data अब इसके अंदर हम जब भी data insert कर रहे हैं तो हमेशा insert को use कर रहे है right अब हम लोग इसके लिए भी query रेखेंगे कि कैसे data insert कर सकते हो sir can we use this constraint command in place of insert नहीं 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 इंसर्शन के टाइम पर नहीं होता हा राजदी यह सब table creation के time पर होते है constraints constraints आप table पर लगाते हो ठीक है okay now we will insert some new data using SQL ठीक है query क्या होता है query बहुत simple है query होता है sorry क्या हो गया query यह होता है देखो आपको दिवाता हूँ आप लिखते हो insert into आपके table का नाम students वहाँ पर आप सारे columns का नाम लिखते हो हमारे columns क्या क्या है हमारे columns है s id s name email college तो आप यहां पर लिखोगे s id s name email college और फिर आप values पास करते हो और values में आप पास करते हो जो भी value आपको देना है let's say one comma name में it's a string के बाद email abc at the rate gmail.com और college let's say hid ठीक है so this is the command to insert a new value सारे columns का नाम लिख दो और values पास कर दो ठीक है और go पे क्लिक कर दो अच्छा वो primary की है यह पर one नहीं कर सकते हैं हम मालों हमने four कर दिया primary की इस लिए repeat नहीं होने दे रहा यह देखा अब browse पे गए यह last वाला हमने insert किया s name zero आया क्योंकि integer बैठा हुआ है structure से जा करके in fact alter table में जा करके I'll quickly change alter table students मॉडिफाई कॉलम का नाम s name to var care 255 इंटीजर बना दिया था मैंने उसको उसको मैं वापस var care कर रहा हूं ठीक है अब एक और सरीके से आप insertion कर सकते हो अभी तक मैंने आपको क्या गोला आप लिखते हो insert into table का नाम that is students उसके बाद आप यहाँ पे bracket में सारे columns का नाम लिखते हो बड़ आपको सारे columns का नाम लिखना जरूरी नहीं है अगर आप हर column को value दे रहो ठीक है तो आप directly values दे सकते हो like five student का नाम email abc.gmail.com और college का नाम let's say IEM अब यहाँ पे आपको columns provide दरनी की जरूरत नहीं है because आप क्या कर रहो ठाहाँ यहाँ पे आपको यह values keyword लिखने की जरूरूरत है तो आप यहाँ पे जरूरी नहीं है कि आप यहाँ पर pass करो कि आपको क्या-क्या columns में values डाल लिए क्योंकि आप सारे columns में anyways values डाल रहो ठीक है इसको मने one कर दिया और go पे क्लिक किया इंसर्शन हो गया browse पे गया यह देखो इंसर्शन हो रहा है ठीक है आप multiple भी आड़ कर सकते हो अगर आप यह code लेको आप multiple चीज़े आड़ कर सकते हो एक साथ आप if you want to what is the difference between modify column and constraints constraints से आप सिर्फ constraint अप्लाई करते हो modify column से आप उसका data type बगेरा भी change कर सकते हो दोनों completely अलग कीज़े है राज़्दी insert into table का नाम students यहां पर आप values पास कर रहे हो values में आप क्या कर सकते हो comma separated multiple values पास कर सकते हो कितनी भी जैसे मैं तीन students का data एक साथ पास कर रहे हो this is student number six इसका कुछ भी नाम है इसका कुछ भी email है इसका कुछ भी college name है यहां पर seven है comma इसका कुछ भी नाम है इसका कुछ भी email है इसका कुछ भी college name है इसका कुछ भी नाम है, कुछ भी इसका इमेल है और कुछ भी इसका college name तो मैं एक साथ क्या कर रहे हो, तीन students अड़ कर रहे हूँ कितने भी अड़ कर सकते हूँ गो पर क्लिक किया और यहाँ पर गया, यह देको, तीन students एक साथ आड़ हो गए तो आप कितने भी students add कर सकते हो आपको बस code उस तरीके से लिखना पड़ेगा ठीक है तो multiple वाला हमने just add किया तो that was insert guys तीन तरीके हमने देखे पहला column का नाम दे करके column का नाम देने से ये फायदा है कि आप चाहो तो कुछ column values नहीं भी डाल सकते हो तो चलेगा columns का नाम हटा करके बड़ उसमें आपको सारे values देने पड़ेंगे third multiple values को कैसे insert करना है multiple rows को कैसे insert करना है वो हमने देखा ठीक है यहाँ तक अगर आपको कोई परिशानी है insert में please let me know then we'll move on to the most important one retrieve जिसके उपर आप सबसे आधा काम कर होगे retrieve के उपर focus करेंगे उसके बाद okay तो guys retrieve सीखने के लिए मैंने एक data base import किया है एक data source से Titanic बोलके एक data set है इसमें details है about all the passengers 891 passengers who were traveling in the Titanic ship और यहाँ पर उनके बारे में details है like these are the details passenger ID क्या था survived 0 या 1 मतलब Titanic में वो बचा की मर गया 0 का मतलब मर गया 1 का मतलब बच क्या P class 1, 2, 3 है मतलब की passenger class है जैसे train में होता है ना general bogey, sleeper, AC वैसे P class था वहाँ पर Titanic में 1, 2, 3 1 सब से अच्छा, 3 सब से खराब name है, sex of the passenger है age of the passenger है यह SIBSP क्या होता है यह SIBSP होता है sibling spouse यह passenger क्या आपने किसी भाई बैन या husband भाई के साथ travel कर रहा था की नहीं similarly there is parent, child आपने किसी माबाप या बच्चे के साथ तो travel नहीं कर रहा था then there is ticket ticket मतलब जैसे PNR होता है न आपका वैसे ticket number है fare, कितना पैसा लगा था cabin, cabin सिर्फ first class वालों के पास है जहाँ भी P class 1 है जैसे यहाँ पर P class 1 है तो यहाँ पर आपके पास cabin है यहाँ पर cabin है ठीक है और finally embarked embarked पा मतलब Titanic तीन शहरों से passenger को उठाया था S मतलब Southampton Q मतलब Queenstown और C मतलब Shebog basically passenger concentration से 4 शिप पे यह लिखा हुआ है यह data मैं use करूँगा to demonstrate all of these things ठीक है क्योंकि फुर्ण interesting data है तो आपसे नमजा आएगा so let's start so अगर आपको एक table के अंदर से सारा data चाहिए तो आप क्या लिखते हो वो देख रहे हैं लोग देखो अगर आपको एक table के अंदर से सारा data चाहिए तो आप SQL में जाते हो और आप यह लिखते हो select all from train यह मेरे table का नाम है database का नाम Titanic है उसके अंदर table का नाम train है तो जैसी आप यह लिखते हो इस asterisk का मतलब है कि आपको सारे के सारे columns का सारा का सारा rows चाहिए ठीक है तो अगर मैं इसको run करूँ यह देखो सारे के सारे 891 passengers का detail आपके पास आ गया और यहाँ पे एक बार में एक page में इतना data है आप चाहो तो next page में जा सकते हो यह page number 2 है ऐसे आप page number 3 पे जा सकते हो और अगर आपको जाना है last page में तो आप इस पे press कर सकते हो और last page is page number 36 बीच में भी आप किसी भी page पे जा सकते हो ठीक है तो अगर आपको पूरा data चाहिए तो आप यह command लिखते हो select all from train ठीक है यह आपको समझ में आ गया आप यह हमने जस्ट यह discuss किया कि सारे columns कैसे fetch करते है ठीक है आपको सारे columns नहीं चाहिए आपको बस इतना चाहिए आपको बस इतना चाहिए कि passenger का नाम क्या है उसका sex क्या है और वो बचा यह मर गया आपको बस इतना चाहिए फिर आप यह code देखोगे आप देखोगे select name comma sex comma survived यह तीन columns from मेरा table train बस इतना देखा go पर क्लिक किया यह देखो सिर्फ तीन columns निकल किया आ रहे name sex survived अभी भी रोज उतने है but columns घट गए तो columns को filter करने का तरीका है यह ठीक है हमने अभी just किये देखा how to filter columns how to fetch columns जो होने चाहिए ठीक है next is alias तो कभी-कभी क्या होता है कि आपके columns का नाम achieve सा रहता है जैसे आपके name है sex है survived है let's see मुझे इसको change करना है मुझे name को passenger name करना है और sex को gender करना है तो मैं एक code कैसे लिखूँगा I would write this code ध्यांसे देखा I would write select name as passenger name comma sex as gender comma survived from मेरे table का नाम that is train तो मैंने बस बोला name को passenger name बोलना sex को gender बोलना survived जैसा है वैसा रहने दो वो पर click किया यह देखो यहाँ पर आगया passenger name यहाँ पर आगया gender यहाँ पर आगया survived तो अगर आपको नाम चेंज करना है तो आप as keyword use करके कर सकते हो ठीक है यह भी आपने शाहएद यहाँ पर देखा होगा यहाँ पर चाहिए इस नाट वन फो अपरेटर्स अनीवेज चलको ही नहीं next is you can also create some expression if you want to let me show you जैसे कि यहाँ पर देखो इसको मैं अटा रहू यहाँ पर देखो इसको भी मैं अटा रहू अगर मैं इसमें data में जाओ तो यहाँ पर यह SIBSP है मतलब कितने भाई बहन या husband राइक के साथ travel कर रहा है यह parent child है मतलब कितना माता पिता या बच्चों के साथ travel कर रहा है अगर मैं इन दोनों columns को जोड़ दूँ तो इन अवे मुझे family पता चल रहा है कि कितना family member के साथ travel कर रहा है तो let's say अगर मुझे पता करना है कि बंदे का नाम क्या है total family कितनी थी और बचा की मरा यह अगर मुझे पता करना है मैं फिर से सीकुल में जाओंगा and I would write select name comma sipsp plus parent child as family family मैं बोल रहा हूं कि हर row के लिए इन दोनों rows को जोड़ दो इन दोनों columns को जोड़ दो और इस column में डाल दो ठीक है यहाँ पर मैं लिक रहा हूं from और यहाँ पर लिक रहा हूं train और इस code को मैं जैसी run कर रहा हूं यह देखो so यह रहा बंदे का नाम और family में कितने लोग जा रहे थे total में लाकिए one यहाँ पर total 4 यहाँ पर total 6 यहाँ पर total 5 ठीक है तो आपने बस क्या किया एक arithmetic operation लगा दिया आप और भी कुछ लगा से if you want to जैसे लेट से आपके पास age है और आपको क्या करना है आपको let's say age में 10 जोडना है या I don't know मतलब कुछ भी मालो 1990 में Titanic accident हुआ था अभी 2021 चल जोडना है तो सभी में मुझे 102 साल जोडना है let's say कि current age उनका कितना होता है ये निकालना है तो मैं क्या लिखता हुआ मैं लिखता हुआ ये code select name comma age plus 102 as current age from train current age साथ में लिखना पड़ेगा मैंने बोला कि उस age में 102 जोड़ो दो और इसको current age बोलो और अब run करो तो passenger वाले मतलब Titanic वाले सभी लोग आज की rate में इतने age के होते है ये हमने calculate किया ठीक है I hope आपको ये चीज समझ में आ रहा है ठीक है so that is how you apply expressions आगे हम और भी expressions लगाएंगे ये बस आपको एक basic example देने के लिए था ठीक है next is you can create constants you can also create constants let me show you one example let's say Titanic के डूबने के बाद सरकार ने announcement किया कि हर passenger को हम one lakh pound compensation देंगे तो उसके लिए मुझे अगर एक table बनाना है तो मैं कुछ आसा लिखूँगा मैं लिखूँगा select select name और one lakh as compensation from train that's it मैंने बोला name मुझे सबका निकालके दो और सबके आगे one lakh रगा दो और उस नए कॉलम को compensation बो go पर क्लिक किया यह देखू so यह ही पूरे नाम की list और यह है सबको compensation ठीक है that is how you do it that is how you create constants right okay next is distinct distinct अगर आपको निकालना है let's say यह आपका data है और यहाँ पर मुझे निकालना है की की क्या निकाल सकते हैं यहाँ पर distinct distinct मतलब duplicate ना हूँ unique चीज़े निकालनी है मुझे यहाँ पर unique क्या निकाल सकता हूँ मैं अगर मैं sex के उपर unique निकालना तो सिर्फ दो चीज़े निकलेंगी देखो अगर मैं इसको run करूँ और मैं यह लिखूँ select distinct sex from select distinct sex from train तो यह मुझे बताएगा कि कितने टाइप के genders available है टाइटानिक पर यह दो टाइप के male and female similarly I can also find out की की और क्या निकाल सकते हैं embarked में कितनी cities हैं तो I would write this code I would write select distinct embarked from train तो मुझे पता चलेगा कि कितने अलग लग शहरों से लोग चड़े unique values यह तीन शहर अच्छा है किसी एक जगा पर blank value है null तो इसको fill करना पड़ सकता है but fill हाल तीन शहरों से चड़ें ठीक है you can also check कितने independent classes है P classes you would write select distinct P class from train तो जितने भी classes हैं उसारे आ जाएंगे यह दे 3, 2 and 1 यह तीन classes है ठीक है आप combination भी निकाल सकते हो distinct let's आपको पता करना है की P class P class और embarked का distinct combinations कितने है तो उसके लिए आपको यह code इतना पड़ेगा आप एक होगे select distinct P class comma embarked from train तो इन दोनों में जितने भी unique combinations बन सकते हैं डेटा में वो सारे आपको दिखाई देने लग जाएंगे यह देखो total कितने रोज आए 10 so P class 3 का तीनों के साथ combination होगा 3 का S के साथ 3 का Q के साथ 3 का C के साथ फिर 1 का C के साथ 1 का S के साथ 1 का null भी है तो 1 का null के साथ 1 का Q के साथ 2 का C के साथ 2 का S के साथ 2 का Q के साथ तो जितने भी unique combinations से सब निकल के आ जाता है ठीक है तो हमने भी जस्त ये दो किया, ओके, next is comparison operator, ये बहुत interesting है, let's say ये मेरा data set है, इसमें मुझे पता करना है कि कितने लोग मर गए, out of 891, कितने लोग मर गए, ये मुझे निकालना है, तो मैं क्या करूँगा, मैं SQL में घुज़ूँगा, यहाँ पर मैं लिखूँगा, select all the rows from train where survived column का value is equal to 0, यहाँ पर double equal to नहीं होता है, याद रखना, single equal to होता है, जैसी मैं go पर क्लिक करूँगा, ये देखो, total 549 out of 891 people died during the Titanic crash, अगर आप से कोई पूछ लेकि, passenger class 3 में कितने लोग ट्रावल कर रहे हैं, तो आप ये code लिखोगा, आप लिखोगे, select, select all the passengers from train, which is your data frame, data set, where, where P class is equal to 3, गोपे क्लिक किया, out of 891, 491 passengers were traveling in P class 3, तो आप कोई भी चीज़ को उपर filter कर सकते हो, ठीक है, आप ये पता कर सकते हो, कि, कि, कितने लोग का age 50 के उपर है, तो आप लिखोगे, select all the passengers from train, where age a value is greater than 50, और आप फिर इसको run करोगे, और ये देखो, 64 लोग ऐसे हैं, आपके पोरे 891 लोगों है, जिनका age is greater than 50, ठीक है, next is and operator, तो कभी-कभी आप दो condition साथ में लगाना चाहोगे, लेट से आपका data को देख करके कोई पूछ रहा है, कि मुझे बताओ, कि, कि कितने लोग P class 3 में मर गए, लेट से, P class 3 में कितने लोग मर गए, तो आप क्या code दिखोगे, आप दिखोगे, select all the passengers from train, where P class is equal to 3, and survived का value is equal to 0, right, दोनो conditions true होनी चाहिए, go पे click किया, यह रहा, out of 491, जो P class 3 में travel कर रहे, तो उसमें से 372 लोग मर गए, मतलब P class 3 में बहुत लोग मर गए, ठीक है, so that is how you use and, similarly you can use or, आप between भी उस कर सकते हो, लेट से आप से किसी ने पूछा कि Titanic में 10 से 15 साल के बीच में कितने passengers थे, तो आप लिखोगे, select all the rows from train, where age between 10 and 15, और इसको run करोगे, total मिलाके 21 लोग हैं, out of 891, जिनका age is between 10 and 15, ठीक है, so that is how you run between, ठीक है, अब और भी बहुत सारी चीज़ें हैं गाईस, और मैं जल्दी-जल्दी में नहीं पढ़ा के, आपको आराम से पढ़ाना चाहता हूँ, बट एक चीज़ में आपको दिखा देता हूँ, यह आपको आगे भी काम आएगा, इसको बोलते है, order of query execution, यह आपको हमेशा अपने दिमाग में बिठा के रखना होगा, तब यह आप साही से retrieval कर पाऊगे, ठीक है, तो यह actually, इन लोगों की website, inptq में बहुत अच्छे से ब जाया है, वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, यह सारा code हम लोग पढ़ने वाले हैं, don't worry, यह सारे mcqs भी हम लोग कल solve करेंगे, अरे बढ़ पढ़ लेते हैं बुरा, हाँ, यह वाला चीज, देखो, यहाँ पर लिखा हुआ है, a select statement can have many clauses, so it is important to understand the order in which these are executed to provide the result, however, for ease of understanding, we can refer to the execution order by this word, ठीक है, इस order में होता है, सबसे पहले from execute होता है, फिर join execute होता है, जो हमने भी पढ़ानी है, फिर where execute होता है, फिर group by होता है, जो हमने पढ़ानी है, फिर having होता है, जो हमने पढ़ानी है, select होता है, distinct होता है, और last में order by होता है, जो हमने पढ़ानी है, ह अगर आपको रटना है तो यह इन लोगों ने एक sentence बना के दिया है अगर आप यह याद रख पाऊ तो आपको यह भी याद रहेगा ठीक है बर ट्रस्ट मी अगर आप खूब सारी queries लिखते हो न तो फिर आपको पता रहता है कि यह इस तरीके से ही execute होगा अब इन लोगों ने क्या किया एक बहुत अच्छा simulation बनाया है वो मैं आपको दिखाता हूँ यह आपका employee table है और इसमें से इन लोगों ने यह query run किया तो query is select id column and employee name column from employee table where this criteria is true तो सबसे पहले कौन सा execute होगा from तो from में क्या लिखा होगा from employee तो जितना data है सब का सब पहले आ जाएगा यह देखो सारा data as it is आ गया ठीक है अब join में आपके बस where है तो अब अगला होगा where यह criteria इस data के उपर apply होगा सिर्फ वही रोज बचेंगे जहां पर salary will be greater than 30,000 बाकी सब हट जाएगा ठीक है यह हट जाएगा यह हट जाएगा यह हट जाएगा देखना जैसके मैंने next पर click किया where पर आए सिर्फ तीन बचे जहां पर salary is greater than 30,000 ठीक है उसके बाद group buy नहीं है having नहीं है अब है select तो अब आप select करोगे जो भी आपको select करने को बोला गया सिर्फ दो columns यह बचे वो दो columns ठीक है फिर आपके पास हो गया that's it यह आपका result इस order में यह पुरा चीज execute हुआ ठीक है एक और example ले रहे है यह मेरा same table है और इस बर मेरा query यह है select distinct designation from employee table where bonus is not null तो सबसे पहले from execute होगा तो सारा का सारा database एक साथ आ जाएगा फिर execute होगा where तो हम खोजेंगे जहांपे भी bonus is not null तो यह और यह row हट जाएगा यह तीनों बचे अब आएगा next group buy नहीं है having नहीं है select आए तो select में आप पहले designation को ले आओगे यह देखो सिर्फ designation बचा और designation तीनों का है PM PM and SE अब last में आएगा distinct और distinct लगा जिसे क्या होगा since 2 PM है इन में से एक हट जाएगा और आपके पस सिर्फ यह दो बचेगा और यह आपका result है so that is how this execution is done और यहीं लोग ने बहुत अच्छे से एक animation sort of format में display कर दिया तो यह अगर आपके दिमाग में रहेगा ना तो फिर आप कभी भी question solve करने में गलती नहीं करोगे ठीक है तो यह चीज़ आपको बतानी थी yeah so let's start with in and not in ठीक है so मैंने एक और data set जुगाड किया this is the bollywood movies data set यहां पर काफी सारे columns हैं like id, title, actor, budget, director, genre, इंडिया में कितना कमाया movie, कब release हुआ, कितने minute चलता है movie, कितने screens पे release हुआ और worldwide कितना कमाया, this is a data set about bollywood movies, हम इसके ओपर आज काम करेंगे ठीक है, जैसे कि let's say हमें पढ़ना है सबसे पहले in और not in, तो let me first tell you कि in कहां पर काम आता है, so let's say अगर मैं आपसे पूछ हूँ कि मुझे उन सारी movies का नाम चाहिए, जो या तो horror genre में हैं, या फिर comedy genre में हैं, तो आप क्या लिखोगे, आप sequel में जाओगे, और आप लिखोगे, select, movie का नाम title से मिलेगा, from movies table, where genre column is like comedy, और genre column is like action, let's say, ठीक है, और इस code को आप जैसे ही run करोगे, आपको total 858 movies मिली, total मिला के यहाँ पर by the way 3000 movies है, so out of 3000 movies, 858 movies, या तो comedy में हैं, या फिर action में हैं, ठीक है, अब मैं आपसे पूछूँ कि मुझे उन movies का list लाके दो, जो या तो comedy में हो, या तो action में हो, या तो horror में हो, तो फिर आपको एक और और statement लगाना पड़ेगा, नवेकिन C, अगर मैं आपको पांच चीजों का option दूँ, तो आपको चार और statements लगाने पड़ेंगे, that is kind of inefficient, तो अगर आपको multiple ors लगाने, उसके बदले आप in लगा सकते हो, कैसे, देखो एक बार, आप ये code लिख सकते हो, select title and genre from movies table where genre belongs to action, horror, या फिर और कुछ भी जो है, drama लेट से, so मैंने बोला कि मुझे वो movies निकाल करके दो, उन movies का title और genre निकाल करके दो, जो इन तीरों में से कोई भी एक हो, so basically आपने और statement को compact चरीके से लिख दिया, और run किया, ये देखो, so 1738 movies out of 3000 belongs to either action और horror और drama, ठीक है, इसका inverse भी आप कर सकते हो, let's say आप से किसी ने पूछा कि मुझे उन movies का list दो, जो action, horror और drama में नहीं आती, तो आप बस क्या कर दोगे, you would use not in, you would use not in, like this, और अब आप इसको जब run करोगे, तो 14-15 movies है, ठीक है, जो बाकी अलग-अलग genres में आती है, ठीक है, comedy, rom-com, thriller, love story, and there are different genres, ठीक है, तो that is how you use in and not in, instead of using multiple ors, you use in, ठीक है, simple था यह चीज, I hope इसमें आपको कोई परिशानी नहीं है, ओके, next is wild cards, wild cards बहुत काम की चीज़ होते हैं, wild cards are basically characters, जिनको use करके आप string में searching कर सकते हो, जैसे कि यह example है, percentage, अगर आपने इस तरीके से सर्च किया, तो you are basically searching, कि मुझे ऐसे strings चाहिए, जो ber से start होते हैं, ठीक है, जैसे let's say, मुझे मेरे dataset में, वो movies चाहिए, जो a से start होते हैं, तो मैं क्या लिखूंगा, I will write, select title of movies from movies table, where, where, title like a percent, इसका मतलब हुआ, आगे कुछ भी हो, बट पहला character a होना चाहिए, और अब मैं इसको जैसी run करूंगा, 235 movies हैं, जिसमें, जो actually a से start होती हैं, यह देखो, अगनी पत, agent, winoad, erection, अगर आप एकदम last वाले पे भी जाओ, तो last वाला भी a से start होता है, ठीक है, you can also check, कि कोई particular word movie में आता है कि नहीं, ठीक है, कैसे, you would write this code, you would write, select title from movies, wherever, title, is like, percent, percent, बीच में मैंने डाल दिया, man, जितनी भी movies के नाम के बीच में man word आता है, या जितने भी movies के नाम के अंदर man word आता है, आपको वो सारी movies मिल जाएंगे, यह देखो, 58 movies ऐसी है, तनू, वेट्स, मनू, यह देखो, man आता है, ठीक है, मनो और मा, मंगल पांडे, जजंतरम, यहाँ पे भी यह man आ रहा है, ठीक है, so you will always get all those movies, जिसमें यह particular चीज मैच कर रही है, जैसे लेट्स, अगर लास्ट लेटर, लास्ट लेटर ढूणना है तो, लास्ट लेटर ढूणना है तो, आप यह लिख दो, क्या, किस से end होता है, बताओ, select title from movies, बताओ, लास्ट लेटर क्या है, बताओ, लास्ट लेटर, लाइक, लेटर से हमें, बन movies का नाम चाहिए, जो, ए से खतम होती है, तो आप लेखोगे, परसेंट ए, लास्ट में ए आरता है, गूगल क्या, गूगल क्या नहीं, सर्च किया, स्वारी, सी, यह होता है, इंपार्ट किसी कंपनी का, मैं सर्च बोलना चाह रहा था, और मूझे निकला, गूगल क्या, ब्रिलियंट, गूगल को आज, अच्छा फीलो होगा, अपने बारे में, यह, आपकी लिस्ट आ गई, ठीक है, चलो, इसका कोड बताना थोड़ा, मुझे, उन सारी मूवीज का नाम चाहिए, जिसमें, आक्टर इस, कोई भी खान, क्या लिखोगे, उन मूवीज का लिस्ट चाहिए, जिसमें, आक्टर कोई खान हो, या फिर कपूर हो, दोनों कंडिशन्स, या तो खान हो, या तो कपूर हो, क्या लिखोगे, you would write this देखोई पर select name of the movie from movies table where actor like actor like परसेंट परसेंट खान और actor like परसेंट परसेंट कपूर तो यह उन movies का लिस्ट आएगा जिसमें actor का नाम में या तो खान है या तो कपूर यह देखो अब actually you cannot know this कि यह सही बता रहा है कि नहीं until आप title के साथ actor भी print कराऊ चो मैं actor को भी print करा रहा हूँ to see की सही आ रहा है कि नहीं रिशी कपूर see यहाँ पर यह logic fail कर जा रहा है कि खनन खान आ रहा है उसमें ठीक है आप इस logic को ऐसे भी लिख सकते थे I'll just try it मैंने कभी किया नहीं है but I'm sure आप ऐसे लिख सकते हो कि आप लिखते actor in this comma this check करते है नहीं कर रहा है क्योंकि आमने like keyword use नहीं किया you have to use like keyword otherwise you cannot use wild cards ठीक है चलो मैं भी experiment ही कर रहा था okay next is कि आपके बास एक और special character होता है वो होता है underscore underscore exactly बताता है कि कितने characters होंगे उस word में let's say मुझे उन movies का नाम चाहिए जिसमें exactly जिनके नाम में exactly 5 alphabets है तो आउड राइट सेलेक्ट टाइटल फ्रॉम मुवीज वेर टाइटल लाइक एक अंडर्सकोड दो तीन चार पांच तो इसका मतलब हुआ कि आप ऐसी मुवीज का नाम खोज रहो जिसमें exactly पांच लेटर्स हों याप characters हों यह देखो यह वो सारी मुवीज हैं जिनमें पांच characters हैं यहाँ पर अगर आपको चेक करना है कि ऐसी मुवीज जिसमें पांच लेटर्स हैं और A से स्टार्ट होता है इन दाट केस आपका code यह हो जाएगा फर्स्ट वाले को हटा दोगे इसके बतले A को डाल दोगे गो पर क्लिक करोगे अब सारी 5 लेटर movies जो A से स्टार्ट होती है ठीक है हाँ वेजित यू किन यूज so this is wild cards और यह combination में यूज करके कभी-कभी आपको काम आ जाता है ठीक है तो यह हमने भी दो चीज़े कवर की in, not in और wild cards ठीक है let's do update update के लिए मैं यह Bollywood वाला यूज नहीं कर रहा क्योंकि यह मैं use करने वाला हूँ और यह data correct data है इसमें मैं अपडेट नहीं कर सकता अपनी मरजी से तो I'll use this one I guess passenger हाँ मैं passenger यूज करूँ या users यूज करूँ users खाली है, students भी खाली है orders भी खाली है passenger यूज करते हैं, चलो ठीक है, तो देखो मैं क्या कर रहा हूँ मुझे क्या करना है, मुझे update करना है अब update दो तीन तरीके से आप कर सकते हो let's say मुझे एक query लिखनी है जिससे सारे passengers का name राहूल हो जाए I know it's a stupid query इसका कुछ meaning नहीं है आप ऐसा कभी नहीं करोगे बट देखो ऐसा कैसे कर सकते हो आप यह लिखते हो update table का नाम passenger set column का नाम name to be equal to राहूल तो यह query क्या करेगी आपके table में घुस करके हर जगा पर हर row में name को राहूल में convert कर देगी like this warning आ रही है three rows affected browse पर गए you can see सभी का नाम राहूल हो गया ठीक है यहाँ पर अब मैं क्या कर रहा हूँ कुछ कुछ conditional लिख दे रहा हूँ abc at the rate gmail.com और xyz at the rate gmail.com और यहाँ पर हो गया mm at the rate yahoo mail dot com यह code है ठीक है अब या तो आप पूरे के पूरे रोज को एक साथ change कर सकते हो या फिर आप conditionally भी चीजों को change कर सकते हो कैसे देखो let's say मिलको यह logic लगाना है कि जहाँ जहाँ पर भी gmail word है email column के अंदर वहाँ पर मुझे name रोहित करना है ठीक है so इस बार मुझे सारे रोज में name रोहित नहीं करना मुझे सिर्फ उन रोज में name रोहित करना है जहाँ पर आपका email में gmail word आ रहा है ठीक है यह code कैसे करोगे you would write select actually select नहीं होता है update update table का नाम set name to be equal to रोहित wherever this condition matches and the condition is कि email column के अंदर कहीं भी gmail word आ रहा है अगर किसी भी रो के email column में gmail word आ रहा है तो उस column उस row का name column का value I'll change to रोहित so you would see कि दो rows affect होंगे और इन दोनों जगा पर रोहित आ जाएगा ठीक है आप और भी चीज़े कर सकते हो आप एक साथ multiple columns को भी update कर सकते हो let's say मुझे क्या करना है जहाँ पर भी yahoo word आ रहा है जहाँ पर भी yahoo word आ रहा है वहाँ पर मुझे name को अंकित करना है और email को abc.gmail.com बनाना है let's say ऐसा कुछ भी stupid सा हमने कर लिया तो आप कर सकते हो आप multiple चीज़ों को भी update कर सकते हो यह देखो update name to be equal to अंकित कॉमा update table का नाम और यहाँ पर आएगा set name अंकित और उसके बाद होगा name अंकित के बाद email equals abc at the rate gmail.com where email like percent percent yahoo तीक है यह मेरा code है तो जहाँ भी email में yahoo होगा वहाँ पर हम name भी change कर देंगे और वहाँ पर हम email भी change कर देंगे go पर क्लिक किया one row affected यह देखो last वाल अंकित हो गया और इसका email भी change हो गया ठीक है तो that is how you write update query बहुत ही simple होता है आप एक column को भी update कर सकते हो आप multiple columns को भी update कर सकते हो आप सारे rows को update कर सकते हो अगर आप कोई filter condition ना डालो और आप filter condition लगा करके अपने desire के हिसाब से किसी भी row को edit कर सकते हो जैसे id equal to one के लिए मुझे change करना है id equal to two के लिए करना है किसी भी तरीके हिसाब update query चला सकते हो ठीक है it's a simple query इतना difficult नहीं होता कुछ okay so अभी तक हमने इतना किया in किया not in किया wildcard किया update किया now we will do delete query ठीक है delete query क्या करता है rows को delete करता है so अगर मैं ये करूँ let's say delete query के लिए अप लिखते हो delete from table का नाम let's say मुझे passenger id one को delete करना है तो मैं लिखूंगा delete from passenger where id is equal to one और go पे click किया और आपका पहला passenger चला गया you can also write expressions you can write select sorry select क्यों लिख रहा है delete from movies where id is greater than 2 and email like % % yahoo आप बोल रहो उन सारे rows को delete करतो जहां पे id 2 से ज़ादा है और उनके email में yahoo है obviously अभी ऐसा कोई भी नहीं है तो कोई delete नहीं होगा movies क्यों लिखा मैंने पता नहीं है क्योंकि हम movies वाले पर काम कर रहे था है यहाँ पर आएगा passenger और अब run करेंगे जीरो रोस अफेक्टेट कोई भी delete नहीं हो ऐसा कोई भी नहीं है ठीक है अब हम delete करते हैं पूरे के पूरे को एक साथ पूरे के पूरे को delete करने के लिए आपका query हो जाएगा delete from किसने message किया just one second हाँ अभी जीत drop is used to delete the entire table हम table delete नहीं कर रहे हैं rows delete कर रहे हैं so delete from passenger where one where one is a condition जो हर row के लिए true होता है और exactly यही आपका command है truncate करने का भी आप जैसी code को run करोगे truncate हो जाएगा खाली हो जाएगा आपका table यह देखो कुछ भी नहीं बचा तो आप truncate table run करो या फिर आप लिखो delete from table name where one दोनों same command है ठीक है तो delete भी बहुत simple command है कुछ खास नहीं होता इसमें आप बस delete के आगे conditions लगा लगा के delete करते हो ठीक है तो यह हो गए simple वाले commands and with that हमने यह day 3 complete कर लिया inserting data, retrieving data, updating data, deleting data यह 4 चीज़े हमें करनी थी mcqs बाकी हैं हम लोग mcqs करेंगे but हमने पढ़ाई कर लिए जितनी भी हमें करनी थी और आज हम लोग focus कर रहे हैं इस वाले पार्ट पे जो की main part है delete से आप चाहो तो अपनी मनमर्जी से rows को delete कर सकते हो truncate में आपके बस कोई option नहीं है सारे rows delete होंगे यही difference है truncate is a special case of delete ठीक है so guys अब हम कर रहे है यह थोड़ा important वाली चीज़े यहाँ से sequel थोड़ा समस्त होता है यहाँ से आप कुछ complex चीज़े कर सकते हो functions, sorting data, grouping data यह तीन चीज़े हम लोग पढ़ने वाले है और इसी में हम लोग एक चीज़ और पढ़ेंगे we will also do having having भी हम लोग पढ़ेंगे ठीक है तो let's start with functions functions आपको कौन कौन से पढ़ने है यह कुछ common functions है जो हर database system आपको देता है absolute, round, seal, floor, upper, lower, concat, length, substring फिर कुछ aggregate functions होते है mathematical functions जो aggregation करते हैं data के उपर min, max, sum, average, count ठीक है यह सारे functions एक बार हम लोग try कर रहे है on our movie वाला डेटा सेट movie वाले डेटा सेट पे we'll try this so I'll go to Bollywood movies, यह रहा हमारा वो database ठीक है, अब एक एक करके चलाते हैं तो सबसे पहले आता है absolute function absolute function absolute function नाम से आपको समझ में आ रहा है कि क्या करेगा absolute function negative को भी positive कर देगा basically positive values देगा ठीक है, अब जैसे कि यहाँ पर देखो हर movie का budget है और उसका इंडिया में gross income है तो अगर मैं gross income से budget को minus करूँ तो profit of the movie आएगा movie ने कितना कमाया ठीक है, अब जो movies flop होंगी वो movies का negative आएगा right, देखो मैं run करके दिखाता हूँ आपको अगर मैं यह command लिखाँ select title, India gross income minus budget as profit इस कॉलम को मैं profit बोल रहाँ from movies database और इसको मैं run करूँ तो यह लेखो गई, जैसे यह bit to boss करके कोई movie है, जिसने इतना पैसा डुबाया around 7 crores यहाँ पर players बोलके एक movie है जिसने 14 crores तो बहुत सारे देख रहे हो आप negative है जो flop movies है, वो सब आपका पैसा डुबाई है ठीक है तो अब let's say मुझे सिर्फ positive में देखना है सब कुछ obviously यहाँ पर logical नहीं है but मुझे positive में देखना है तो I'll just change this code to this I would write यह जो पूरी चीज है, इसको मैं ABS के अंदर डाल दूगा like this तो हमेशा positive भी आएगा देखना, जैसी मैं go करूँगा अब यह bit to pause भी positive है कोई भी negative number नहीं है ठीक है, तो obviously ABS हमारे data के case में उतना useful नहीं लग रहा है but कभी-कभी useful होता है तो आपको बस पता होना चाहिए कि ABS क्या करता है next is round round क्या करता है round basically decimal को round off करके integer में convert कर देता है ठीक है, I'll give you one example जैसे let's say हमारे पास budget है या let's say हमारे पास run time है run time minutes में है तो मैं क्या कर रहूँ, मैं 60 से divide कर दे रहू run time को, तो वो hours में आ जाएगा, जैसे कि let me show you मैंने ये code लिखा select title of the movie run time divided by 60 और इस operation को करने से जो मुझे column मिलेगा, उसको मैं बोल रहूँ run time underscore hours ठीक है यहाँ पर as लगेगा from movies table run किया यह देखो, हर movie कितना time लेती है, यह आ रहा है ठीक है, अब obviously यह मज़ेदार नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, इसको round off कर सकते हो कैसे लिखोगे आप इस code को, आप लिखोगे copy sequel में घुचोगे, यहाँ पर you would paste round like this और अब आप इसको run करोगे यह देखो, सब round off होगे ठीक है, अगर आप चाहो तो आप decimal places बचा भी सकते हो अगर आपको logical लगता है तो जैसे लेट से मुझे एक decimal place दिखाना है तो मैं लिखूँगा round के बाद one ठीक है और इसको run करने इसे क्या होगा यह देखो, 2.8, 2.2, 2.6, 2.4, 2.4 यह आ जाएगा आप चाहो तो दो decimal places भी दिखा जकते हो और अगर मैं इसको run करूँ इस बार आसा दिखाई दे रहा है ठीक है आपको यह समझ में आ रहा है ठीक है तो यह होगा आपना second function that is round, next होता है seal all floor, seal क्या करता है किसी को बता है, seal function क्या करता है, किसी को भी idea seal function क्या करता है, मतलब top value ले ले लेता है, 2.4 ता seal कितना होगा, 3, हाँ, यह देखो, मैं अगर यहाँ पे round लगाने के बदले, अगर seal लगाऊ, तो most of the movies will be off 3 hours और कुछ movies 4 घंटे की हो जाएंगे, यह देखो, most of the movies are 3, but there are certain movies जो 4 घंटे की हो जाएंगे, क्योंकि वो 3 घंटे के उपर किया है, ठीक है, then there is floor, floor करने से इसका ठीक opposite होगा, मतलब most of the movies will be 2 hours और कुछ movies 3 की होंगे, floor मतलब 6.8 का floor would be 6, floor, go पे click किया, यह देखो, सारी movies 2 हैं, एक में और एक तू एक घंटे की हो गई, ठीक है, तो अगें यहाँ पर उतना useful नहीं है, but कहीं और किसी और context में it could be useful, ठीक है, next is upper and lower, upper and lower, simple है, आप string के उपर लगाते हो, जैसे let's say आपके बस movies का नाम है, और आप चाहते हो कि वो upper में आए या lower में आए, तो आप यह code लिखोगे, आप लिखोगे, select, upper, title, from, movies, सारी movies, upper case में दिखाई देंगे, like this, अब मैं lower करके नहीं दिखा रहा, because, समझ में आ गया, next is concat, let's say मुझे एक single column में दिखाना है, कि director कौन है movie का, और actor कौन है movie का, एक single column में, तो मैं कैसे दिखाऊँगा, I would write this query, I would write, select, title of the movie, then I would write concat, और अंदर में लिखाँगा, actor, space, comma, director, as, crew, as, crew, from, movies, ठीक है, यह concat कर देगा, और output यह आएगा, रिशी कपूर, करन मलोत्रा, पुलकित समराथ, सुपावित्रा, बाबुल, जो भी है, अक्षे गुमार, साजित खान, ठीक है, that is how concat works, strings को concat कर सकता है, दो string columns को, next one is length, let's say मुझे पता करना है, हर movie का length कितना है, नाम का length कितना है, characters कितना है, नाम में, तो I would write this query, I would write, select title, length, of title, as length, जो भी लिखतिया मैंने, from movies, और इसको run किया, अगनी पत में 9 characters है, बिट्टू बॉस में 11 characters है, एक में और एक तू में 18 characters है, we can calculate the length, ठीक है, simple function है ये भी, next is substring, ये कभी-कभी काम आता है, हमारे case में, it's not that useful, so yeah, substring में क्या होता है, आप string pass करते हो, जिसका substring निकालना है, कहां से start करोगे substring निकालना, और कितना लंबा substring चाहिए, ठीक है, let's say, मुझे हर movie के पहले 5 letters चाहिए, पहले 5 alphabets चाहिए, तो मैं क्या लिखूँगा, मैं लिखूँगा, just one second, किसी ने message किया, राजदीप कर सकते हो, बट वो हम आज नहीं सीख रहे हैं, अभी नहीं कर सकते हो, so I would write, select title, substring और यहां पर I'll pass title, यहां पर one से start होता है हमेशा, ठीक है, आप हमेशा one से start करते हो, जब भी आप substring निकालते हो, indexing zero से start नहीं होता, one से start होता है, one से आपको five characters चाहिए, as, let's just come short बोल रहे है, from movies, so अब हर movie का पहला पांच letter आ जाएगा, अगनी, बिट्टू, हाउस, सिंग, गोलमा, ठीक है, आप चाहो तो थोड़ा आगे से भी निकाल सकते हो, so आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पर रेख सकते हो, तीन से start करके अगले पांच characters, तो ऐसा दिखाई देगा, नीपा, a और g नहीं आया, n से start हो आप, b और i नहीं आया, tt से start हो आप, तो that is how substring works, substring इस तरीके से काम करता है, ठीक है, next है आपके aggregate functions, aggregate functions मतलब आपके data के उपर aggregation करते हैं, mathematical operations perform करते हैं, जैसे कि min, max, sum और average, ठीक है, let's say हमें पता करना है कि अभी तक की सबसे महेंगी movie का budget कितना था, तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर code लिखेंगे, select max of budget from मेरे table का नाम, that is movies, और इसको हम run करेंगे, and you can see, कोई एक movie है, जिसका budget है 215 करोड, actually यह पदमावत है, मैंने कुछ दिर पहले google भी किया था, पदमावत का budget, 215 करोड है, यह इसी movie के बारे में बात कर रहा है, although हम अभी नाम नहीं निकल सकते, क्योंकि नाम निकलना थोड़ा tricky part है, वह हम थोड़ी थेर के बात करेंगे, मुझे निकलना है कि आज तक सबसे कम पैसा किसी movie ने कितना कमाया, lowest data movie has earned, तो मैं क्या करूँगा, मैं लिखूँँगा min, और यहाँ पर लिखूँगा, India gross, और run किया, तो कोई एक movie है, जो 7000 रुपए कमाई है, जब वो release हुई है, I would like to find out यह कौन सी movie है, बट यह कोई movie है, जिसने 7000 रुपए कमाई है, बहुत ही घटिया होगी, या फिर पता नहीं, बहुत ही low budget release नहीं मिलाओगा उतना, जो भी reason है, और आप क्या निकल सकते हो, आप some निकल सकते हो, let's see, मुझे पता करना है कि आज तक total मिला के, हर मुवी का, इंडिया का ग्रॉस इंकम का सम हो जाएगा, and this is the number, okay, next is average, let's see, मुझे पता करना है कि, on an average, movies इंडिया में कितना कमाती है, तो I can just copy this same quote, and I'll paste it over here, and instead of sum, I can write average, and average, और on an average, इंडिया में movies कमाती है, थोड़ जादा हो गया, is it 136 करोड़, नई, 13 करोड़, on an average, 13 करोड़ कमाती है, movies, which is a correct sort of data, क्योंकि कुछ movies बहुत कमाती है, कुछ movies बहुत कम कमाती है, तो yes, I guess 13 करोड़, सही justification है, ठीक है, तो यह हो गए, आपके aggregation functions, एक और होता है, count, count आपको बताता है, count, right, let's say, आपको count करना है, कि यहां पर कितनी movies हैं, कितनी movies हैं, तो आप क्या करोगे, आप लिखोगे, select, count of, asterisk, सारे रोज में आप count कर रहे हो, from movies, और इसको run करने पर आ रहा है, 3153, हमारे data में actually 3153 movies हैं, यह देखो, तो count से, आपको यह मिल गया, ठीक है, एक और होता है, count with distinct, तो यह आपको unique चीज़े count करके बताता है, let's say, मुझे count करना है, कि कि कितने unique actors हैं, इन 3153 movies में, और actors पर repeat होंगे, अक्षे कुमार बहुत सारी movies में होगा, आमिताब बच्चन बहुत सारी movies में होगा, मुझे निकालना है, कि unique number of actors, like unique actors कितने हैं, 3000 movies में, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मैं यहापे जाओंगा, मैं लिखूंगा, select actor, कॉमा, count, distinct actor, as movie count, from movies, यह लिखा मैंने, मैं actor प्रिंट करा रहा हूँ, और उस actor का count निकाल रहा हूँ, distinct actor करके, ठीक है, और इसको go करने पर, क्या किया मैंने, मैंने गलत query लिखी, obviously, रिशी कपूर का 1094 नहीं आ सकता, एक काम करते हैं, यह लिखते हैं, select, count, distinct actor from movies, हम क्या कर रहे हैं, हम पहले, सारे distinct actors निकाल करके, उनका count कर रहे हैं, अच्छा, हाँ, हम वो नहीं कर सकते, कि हर actor ने कितनी movies की, वो तो आप group by कि यह बिना नहीं कर सकते, बट या, यह रहा गाइस, हमारे पूरे डेटा में, देरा 1094 यूनीक actors, मतलब जो 3153 movies हैं, यह 1094 actors ने, मिल करके की हैं, तो on an average हर actor ने तीन movies की है, इस तरीके का setup है, अभिसली बहुत सारे actors ऐसे होंगे, जिन्होंने एक ही movie की होगी, फिर बहुत सारे actors ऐसे होंगे, जिन्होंने बहुत सारे movies की होंगी, बट या, the distinct count of number of actors is 1094, इतने unique actors इन movies में काम की हैं, ठीक है, अब हर actor ने कितनी movies की हैं, यह हम थोड़ी दर के बाद निकालेंगे, ठीक है, अभी हम वो नहीं निकाल सकते, क्योंकि हमने पढ़ा नहीं है, तो count distinct क्या करता है, count बताता है, but unique values का, ठीक है, जैसे, अगर आपसे कोई पूछे, कि, ये एक list है, जल्दी से समझ लोग, confusion नहीं होना चाहिए, 1, 2, 3, 4, 1, 2, इसमें count of items कितने हैं, तो क्या बोलोगे, यहाँ पर count of items कितने हैं, 6, अगर आपसे कोई बोले, count of distinct items कितने हैं, तो क्या बोलोगे, 4, ठीक है, 1, 2, 3, 4, और ये दोनों को आप count नहीं करोगे, क्योंकि ये already count हो चुक है, ठीक है, तो यही difference है, जो हमने अभी देखा, ठीक है, so, that was aggregate functions, ये हमने इतने सारे functions, अभी try किये, next we'll move on to sorting data, data को sort करना सीखेंगे, let's say, मुझे क्या करना है, मुझे sort करना है, on the basis of, most profitable movie, तो सबसे पहले तो profit कैसे निकलेगा, profit निकलेगा आपका worldwide gross income minus budget, this is your profit, और मुझे, सबसे profitable movie को सबसे उपर रखना है, और least profitable movie को सबसे नीचे रखना है, ठीक है, तो मैं क्या code लिखूँगा, I would write, select title movie का नाम, I will calculate the profit, profit क्या से calculate होगा, worldwide कितना कमाया, minus budget क्या था, और इसको मैं बुलाऊंगा, profit, ठीक है, from movie, तो इससे क्या होगा, जिस order में data है, उस order में profit calculate हो जाएगा, तो सबसे पहले अगनी पता रहा है, उसके बाद bit two बहुता आ रहा है, बट मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे चाहिए कि सबसे जादा profit कमाने वाली movie सबसे उपर आए, तो यहाँ पर होता है, order by बोलके clause होता है, आप order by यूज़ करते हो, तो आप क्या करोगे, आप लिखोगे, order by, और order by में आप हमेशा, जिस column के basis पर order करना चाहते हो, वो column लिख देते हो, जैसे यहाँ पर आपके बस दो column से title, और profit, तो अब प्रॉफिट के हिसाब से, आप profit के हिसाब से, order करना चाहोगे, और दो तरीके से ordering होता है, ascending order, descending order, by default ascending order होता है, मुझे descending order में करना है, और जैसी मैं इसको run करूँगा, तो सबसे ज़्यादा profitable movie, जो हमारे data में हैं, वो है बाहुबली 2, 606 करोड का profit है, ठीक है, दंगल 570 करोड, PK 494, ठीक है, अब क्या कर सकते हैं हम, हम, चाहू तो इसमें से top 5 movies को आप निकाल सकते हो, जैसे किसी ने पूछा कि top 5 most profitable movies चाहिए, तो यहाँ पे तो आप सारी की सारी movies का निकाल के दे रहो, what if I want only top 5, तो you would write this, copy, और यहाँ पर एक और clause होता है, उसको बोलते है limit, limit में आप 5 डाल दो, तो वो automatically top 5 आ जाएगा, यह देखो, सिर्फ 5 रोज आए अब, यह रहे आपके 5 सबसे profitable movies, ठीक है, कोई बता सकता है, अगर मुझे worst 5 movies चाहिए, जिन्होंने सबसे घटिया किया, सबसे ज़्यादा पैसा डुबाया, तो इस query में क्या change करना पड़ेगा, तो descending के ज़ेगा ascending, हाँ, आप यहाँ पे लिख दोगे, ascending, या नहीं भी लिखोगे तो same ही बात है, और यह रही गाईज आपकी, worst movies, what is this, this is 74 crores I guess, Bombay Velvet, 58 crores, broken horses, जिसका मने नाम भी नहीं सुना है, 49 crores, Mirziah, 44 crores, Jaggajasus, and 37 crores, Zanzir, ठीक है, that is how you use order by, अब order by की अच्छी बात क्या होती है, कि आप, एक से ज़ादा columns के उपर भी order by लगा सकते, जैसे let's say, मुझे क्या करना है, मुझे, genre, को पहले ascending order में sort करना है, ठीक है, कैसे, मैं ये code लिखूँँगा, मैं लिखूँँगा, select, all the rows, from, movies, order by, कौन सा column, genre, और order by, ascending लिखने का ज़रूरत नहीं है, वो automatically sort हो जाएगा, यह देखो, सबसे पहले action वाली movies आ रही है, ठीक है, अब मुझे क्या चाहिए, कि मैं हर genre के अंदर, मैं movies को, भी ascending order में रखो, तो अभी जैसा कैसे है, action में अगनी पत है, उसके बाद रावन आ गया, मुझे ऐसा नहीं चाहिए, मुझे action में भी, A से start होने वाली movies चाहिए, तो मैं कैसे लिखूँँगा, इस code को, I will copy this code, and in fact scrap से लिखते हैं, जाद अच्छे से समझ में आएगा आपको, select all the columns from movies, order, order by, first I have to order by genre, ascending order में, और फिर, order by title, ये भी ascending order में, और अब मैं जैसी go पे click करूँगा, you would see, की action में, पहले digit से start हो रहा है, फिर आप action में देखो, आगे आग ही आग, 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 फूब सारा आग, अरे बाह प्रे, 10-12 आग वाली movies, इसके बाद फिर आखरी, फिर आखरी, काफी सारा आखरी, और जैसे से आप आगे बढ़ होगे, तो आपका genre भी change होगा, जैसे मैं कहीं पर आगे जाता हूँ, अगर, let's say 15 page पर जाता हूँ, अभी भी काफी action movies बनी हैं, इंडिया में, इसके बाद आप आप चाहों तो आपको क्या चाहिए, आपको genre चाहिए, ascending order में, बट आपको titles चाहिए, movie चाहिए, descending order में, तो आप लिख दोगे, descending, तो आप क्या होगा, genre A से start होगा, action से start होगा, but action में सबसे पहले Z वाली movies आएंगे, ऐसा दिखाई देगा, यह देखो, action में सबसे पहले, जुल्मी आ रहा है, फिर जुल्मों सित्ह हो आ रहा है, जुल्मी जुल्मा रहा है, जोरदार आ रहा है, and then you are like, going towards A, ठीक है, wanted, विजयपत, वीर, like, these are the movies that are coming out, ठीक है, तो order भाई का यही फंड है, कि आप एक के उपर भी order कर सकते हो, दो के उपर भी कर सकते हो, तीन के उपर भी कर सकते हो, ठीक है, next, हम लोग पढ़ने जा रहे है, grouping, grouping data, यह सबसे important part होता है, क्योंकि यहां से आप काफी चीज़े कर पाते हो, grouping data बहुत ही powerful concept है, इसको एक बाद detail में पढ़ते हैं, कि grouping का क्या मतलब होता है, let's say, आप से किसी ने पूछा, यह data दिखा करके, कि बताओ, top five actors का नाम, top five actors का नाम, who have done, who have done, maximum number of movies, maximum number of movies, यह आप से कोई पूछे, आपको क्या निकालना है, top five actors का नाम, जिन लोगों ने सबसे ज़ादा number of movies की है, ठीक है, तो कैसे अप्रोच करोगे इस problem को, देखो, अगर आपको यह निकालना है कि top five कौन है, जिन लोगों ने सबसे ज़ादा movies की, तो आपको पहले 1094 जो actors हैं, आपको हर actor के लिए पता करना पड़ेगा, कि सब ही ने कितनी movies की, तो आप क्या करते हो, आप अपने पूरे data में, पूरे data को break कर देते हो, into 1094 groups, मतलब अगर यहाँ पर अक्षे कुमार है, तो अक्षे कुमार के सारे रोज को उठा करके, मैंने एक दूसरा data set बना दिया, आमिर खान के सारे को उठा करके, एक अलग बना दिया, ठीक है, और फिर मैं अक्षे कुमार का, यहाँ पर जितने रोज हैं, वो count कर दिया because जितने रोज उतनी movies तो यहाँ पर आया 38 आमिर खान का आया 22 सल्मान खान का आया 17 ऐसे करके हर actor का एक एक number आ गया अब मैं बस क्या करूँगा उस number को sort कर दूँगा descending order में और descending order में जैसी sort करूँगा उसके उपर मैं limit लगा दूँगा 5 तो मुझे top 5 actors मिल जाएंगे तो key step जो है वो ये है कि आप अपने existing data में groups create करते हो on the basis of a column एक column के basis पे आप groups create कर देते हो और वो group के ऊपर फिर आप count operation perform कर देते हो that's it, that is how you do it हम निकालने जा रहे है कि हर actor, मत्ता हम निकालने जा रहे है top 5 actors जिन लोगों ने सबसे जादा number of movies की है, ठीक है, ये हमें निकालना है, तो कैसे निकालोगे आप ये code लिखोगे, you would write select actor actor का नाम comma, मुझे count करना है number of rows as num movies कितनी movies की from मेरे टेबल का नाम movies और अब आप group by करते हो group by कौन से column के basis पे actor column के basis पे ठीक है, तो step by step अगर देखो तो पहले आप सारे rows fetch करोगे फिर आप groups create कर दोगे तो आप जैसी आप groups create करोगे तो आपके table से 1094 अलग-लग tables बन गए फिर आप हर table के ऊपर ये columns निकाल रहे हो और ये columns निकालने के लिए पहले आपको actor चाहिए तो actor आपको मिल जाएगा और आपको count चाहिए तो count आप कर लोगे कि हर table में count कितना है ठीक है और इतना करने के बाद आप क्या गरोगे आप order by करोगे तो लोग पहले में आपको इतना ही करके दिखाता हूँ कि group by करके ये करने से क्या हो रहा है तो जैसी मैंने go पे click किया ये देखो तो apparently कुछ movies है जिसमें कोई भी actor नहीं है animation movies है फिर there is this guy आदर जैन I don't know कौन actor है ये आमिर खान ने 22 movies की है अभिशेक बच्चन ने 20 movies की है अगर हम last में जाएं तो वहिदा रह्मान ने 2 movies की है और विनोद खन्नाय ने 12 movies की है तो हमारे पास ये number आ रहा है बट अभी भी हमें top actor नहीं मिला top actor के लिए हम क्या करेंगे हम ये num movies के उपर sorting कर देंगे तो हम जाएंगे sequel में और हम order by लगाएंगे order by कौन सा कॉलम num underscore movies कॉलम और कौन से order में descending order में और अब मैं जैसी इसको run करूँगा ये देखो मितुन चकरवर्ती ने सबसे ज़्यादा movies की है 101, अक्षे कुमार 75 अमिताब बच्चन 59 अजय देवगन 59, संजय दत 57 and so on animated movies है खूप सारी धरमेंद्रे 47 ठीक है so you can get this अब मुझे अगर top लोग चाहिए है तो बस मुझे क्या करना है मुझे limit चला देना है तो I would write limit 5 तो top 5 actors ही मिलेंगे मुझे ये रह ये रहे top 5 actors ठीक है तो group by बहुत कामका है होता है हम लोग ठोड़ा practice करेंगे group by क्योंकि group by से questions पूछे जाते है ओके next question is हमें ये पता करना है कि कौन से genre की movies ने सबसे ज़ादा profit कमाया हमें क्या पता करना है कौन से genre की movies ने सबसे ज़ादा profit कमाया first of all profit क्या होगा worldwide income minus budget तो मुझे क्या करना है मुझे निकालना है कि हर genre की movies ने कितना कमाया तो मुझे पहले क्या करना है हर किसी भी एक genre को पकड़ना है उसकी सारी movies को निकालना है और उन सारी movies का profit निकाल करके उसको sum करना है और ऐसा मुझे हर genre के लिए करना है और फिर उसको वो जो number आएगा उसको मुझे sort करना है और मुझे top 5 निकालना है तो basically यहां पे काफी सारे operations होंगे देखो मुझे क्या करना है मुझे से पूछा जा रहा है कि मुझे यह निकाल के बताओ कि कौन से genre की movies सबसे जादा पैसा कमाई मतलब हमें क्या करना है हमारे data में हर movie में genre है तो मैं हर genre का movies को अलग कर लूँगा यह action वाली सारी movies हो गई यह drama वाली सारी movies हो गई यह horror वाली सारी movies हो गई फिर मुझे क्या करना है मुझे हर genre वाले table में घुस करके profit calculate करना है हर movie के लिए तो अगर यहाँ पे 10 movies हैं तो मैं 10-100 movies का profit calculate करूँगा और फिर उट 10-100 profit को मैं add कर दूँगा sum कर दूँगा तो मुझे एक number मिलेगा let's say 2000 करोड ठीक है यहाँ से मिला 1800 करोड यहाँ से मिला 1500 करोड अब बस मुझे इन सारे numbers को sort कर देना है और top वाले को निकाल के बता देना है कि कौन सा genre actually सबसे profitable है तो obviously कोई भी नया producer जो आएगा market में let's say कोई बहुत अमीर आदमी वो बोला कि मेरे को film industry में पैसा लगाना है तो obviously कौन से genre में लगाएगा जहां से सबसे ज़्यादा पैसे कमाए जाते है हमें यही चीज निकालनी है तो कैसे लिखेंगे हम इस code को यहाँ पे आप लिखोगे select आपको genre दिखाना है और आपको क्या करना है आपको sum of profit दिखाना है profit कैसे निकालोगे profit निकालने का तरीका है worldwide gross minus budget ठीक है as total profit बोलते है इसको क्योंकि है total profit है total profit as चाहो तो capital में लिखो हम लोगा मिशा capital फॉलो करते है वैसे कोई error नहीं आएगा from movies इस बार मैं group buy करूँगा on the basis of genre और फिर मैं order buy करूँगा on the basis of total profit और फिर मैं करते हूँगा limit 5 तो top 5 genres मुझे दिखने लग जाएंगे और यह रापका answer the hell क्या हुआ यह वो ascending order में हो गया सबसे ज़्यादा पैसा डुबाती है animation movie इंडिया में बहुत पैसाड होगा है उसके बाद sci-fi हाँ इंडिया sci-fi अच्छे से नहीं कर पाता है मिस्ट्री मिस्ट्री कौन सी movie होती है अच्छी यहाँ पे जैसे आप order buy कर रहे हो तो आपको descending order चाहिए कोई guess कर सकता है कौन सा genre होगा जिसमें इंडिया सबस्क्रादा पैसा कमाता है बॉलिवुड मतलब कोई guess करेगा action यह देखा answer अपको अच्छा लगेगा drama इंडिया में drama बहुत चलता है और उसके बाद action और उसके बाद masala masala मतलब जिसमें सब कुछ होता है that is masala right 90s की बाद करते तो love story होता बहुत आगे but 90s के बाद love stories उतनी नहीं बनती है so yeah कल को अगर मैं एक producer हुआ मुझे पैसा लगाना है तो I'll prefer drama और action और masala movies rather than animation movies जो बहुत ही pathetic कर रहे है so yeah that would be one problem that you can solve using group by और एक question करते है चलो कोई ये निकाल के बताओ कि on an average सबसे ज़्यादा profit कौन से director की movies करती है क्योंकि वो director के उपर पैसा लगाना चाहिए वो on an average सबसे ज़्यादा profit निकाल लेता है movies से कैसे निकालोगे आप ये करोगे आप लेकोगे select director फिर आपको पहले profit निकालना है तो profit का formula आपको पता है profit का formula होता है worldwide gross minus budget बट आपको सारी movies का average करना है कि director ने multiple movies क्योंगी मुझे average करना और इसको मैं लेकोंगा as average profit as average profit from मेरा database movies group by on top of directors order by this column that we have just created average profit descending order में और लिम्ट कर देते हैं to five results यह आपके top five average profit जिनका सबसे जाद है एसेस राजा मौली बाहु बली नितिश दिवारी दंगल राजकुमार हिरानी अली अबस सफार यह सलमान खन वाला होगा साजित नाडिया वाला अक्षे कुमार यह यह लोग सबसे जादा on an average पैसा कमाते हैं जैसे this guy on an average earns 302 करोड पर मूवी एक मूवी का profit इसका 302 करोड नितिश दिवारी का 292 करोड पर मूवी राजकुमार हिरानी का 276 करोड साही है बहुत सारी companies का annual turnover इतना नहीं होता यह लोग एक मूवी कमा करके इतना बना देता है यह question आप कर सकते हो और एक दो question प्राक्टिस करते हैं because group by this equations आ सकते हैं हाँ कोई पताएगा गईस हम कैसे निकाल सकते हैं उस मूवी का नाम जिसका budget सबसे जादा था क्या से निकालोगे देखो क्या करोगे आप यह वाला थोड़ा tricky है actually tricky नहीं है बस यहाँ पर सोच पाना कि यहाँ पर group by लगेगा यह tricky काम है आप लिखो के select title, budget from movies group by title कोई सोच के बताओ जब मैं group by title करूँगा तो कितने groups बनेंगे इतने movies है जितना movies है सो मैंने हर movie को एक group में convert कर दिया फिर मैं उसका budget भी निकाल ले रहाँ और फिर मैं order by कर रहाँ budget descending order में और limit कर दे रहाँ 5 यह आपकी top 5 सबसे costly movies आ जाएंगे पजमावत 215 करोड टाइगर जिन्दा है 210 करोड बाहुबली 2 195 ओहो रहीज 3 is there 185 करोड प्रेम रतंधन पायो 180 करोड सबसे कम निकालना है सबसे सस्ती movies आपको निकालनी है तो आपको बस एक change करना पड़ेगा descending को हटा देना है मतलब ascending आ जाएगा और यह रहा 18th floor अरे यह तो अच्छी movie है चाहिए सिर्फ पांच लाख सिर्फ पांच लाख में यह movies बनी है ग्रेट ठीक है निकल पढ़ेंगे यह वाला पार्ट इंडिपेंडेंट्स सब्क्वेरी और इस चीज निकल सकता है आपको निकालना है कि कौनसा actor और director का combination on an average सबसे profitable movies बनाता है कौनसा actor और director का combination on an average सबसे या फिर इजी कर लेते है कौनसा actor और director के combination ने आज तक सबसे ज़्यादा रुपए कमाए है profit कमाए है सबसे ज़्यादा profit कमाए है average नहीं निकालना total profit जोडना है sum करना है actor और director का combo who has earned maximum profit अगर आपको ये निकालना है कि किस actor और director के combo ने सबसे ज़्यादा कमाया है तो आपको हर actor director के combo ने कितना कमाया है वो निकालना पड़ेगा फिर उसको sort करना पड़ेगा और फिर order by करके limit one करना पड़ेगा तो अगर आपको ये निकालना है कि कितने actor director combo है तो basically आप groups बना रहे हो हर actor और director के तो इस बार आप group बाए एक column के बदले दो column के ओपर करोगे और अपकोच बहुत पार आप COPICA उतको इस धकोचर आपकोचर कामा js FSK अधगाफेग और इसमतित एक डापकोचर कामा और में अधगाफेगादेगां अधगाव कामा में आपकोचर का अधगा. एस प्रॉफिट और इस बार फ्रॉम यहां पर ओविसली मुवीज आएगा यूवूट ग्रॉप बाए ओन टॉप ओफ दो चीज़े अक्टर एंड डिरेक्टर यह अपने कॉंबिनेशन्स बना दिये और फिर आप आप ओडर बाए कर रहे हो ओन टॉप ओफ यह प्रॉफिट डिसेंडिंग ओडर में और आप लिमिट कर रहे हो तुप फाइव कॉंबिनेशन्स पाँच कॉंबिनेशन्स पर आप रन कर रहे हो कोई कैस करेगा इन दोनों ने मिल करके सुल्तान, टाइगर है, टाइगर जिन्दा है, टाइगर मर गया टाइगर की डॉक्यमेंटरी पचास मुवीज बनाई और बहुत पैसा कमाया 787 करोड प्रिसाइजली, फिर है सलमान खान और कबीर खान, कबीर खान के साथ भी इसने काफी मुवीज बनाई, देन डेर आमिर खान और राजकुमार हिरानी, इन्होंने दो ही मुवीज की होंगी, थ्री इडिट्स और पीके, बोथ वर ग्रेट, प्रभास और राजमावल दोनों बाहुबली मुवीज और आमिर खान नितिश दिवारी, एक ही मुवी है यह दंगल, 570 करोड का प्रोफिट, तो यह रहा आपका कॉमबो में, अगर आपको पता करना है, आक्टर और जॉनर का कॉम्बिनेशन, कि कौन सा आक्टर किस तरह के जॉनर में सबसादा पैस कमाता है, तो फिर आप क्या कर सकते हो, सेम कोड को कॉपी कर सकते हो, और यहाँ पर इसको बेस्ट कर सकते हो, बस डारेक्टर के बतले आ जाएगा, जॉनर, तो अब जो ग्रुप्स बनेंगे, वो और आक्टर और जॉनर के कॉम्बिनेशन पर बनेंगे, बाकी सब कुछ ठी रहेगा, आप जब ग्रुप्बाई करोगे तो जॉनर के बीसिस पर करोगे, और आई होब, आइटोंट वान्ट तो होब, बट इस सल्मान खान अक्शन आइक्शन आईएस, ओहो, आमिर खान इनड्रामा, बापर ही अस उन्ट सो मच यार, सोला सो करोर, आमिर खान इनड्रा सलमान खानन मसाला इस 9000 करोड़ शारुक खानन मसाला इस सु या यू किन सी यहां पर स्टार्स यह रहे आपके यह रहे आपके सारे स्टार्स हाँ हम यही निकाल सकते हैं की यह भी अच्छा अनलिस्स हो सकता है कि टॉप फाइव एक्टर्स जिन लोगों ने सबसे ज्यादा पैसे कमाए हैं Bollywood में मतलब कमा के दिये हैं Bollywood को as an industry वो तो simple है यह निकाल के बताओ guys वो तो simple हो गया top five actors जिन लोगों ने सबसे ज़्यादा पैसे कमाए है या movies जिनकी movies ने सबसे ज़्यादा profit कमाए है क्या code होगा उसका यह code तो simple है आप लिखोगे select actor pama sum of worldwide minus worldwide minus budget as net profit अच्छिक इसको total profit बोलना चाहिए total profit from movies group buy करोगे on top of actor और order buy करोगे on top of total profit और उसके बाद descending order में group buy order buy करोगे और limit करोगे 10 मुझे top 10 actors देखने हैं कोई guess करेगा सबसे जादा किस ने कमाया होगा what do you think तीन चार यह options है हमारे पास भाई मेर को भाई लग रहा है भाई ने सबको पीछे छोड़ दिया होगा anyone who can give tucker is Akshay Kumar because of the number of movies that he has done twice for me it could be मैं भी नहीं जानता इसलिए I just want to play KBC with you let's see अरे रे see these are your top 5 actors Bollywood की history में Amitabh Bachchan actually बहुत पुरानी movies बहुत ज़्यादा पैसा कमाती नहीं थी उस ताहीं like पैसा actually इसमें आप inflation वगेरा नहीं जोड रहे हो ना अभी की movies बहुत ज़्यादा कमा लेती है like करोडो में जट से पहुँच जाती है एक दो वीकेंड में पहले उतना थानी inflation वगेरा जोडो other factors जोडो तो Amitabh Bachchan उपर आना चाहिए but look at प्रभास दो तीन movies करके बंदा एकदम top 10 में घुश किया that is group buy group buy is extremely powerful thing मतलब you can do so much analysis बहुत easily multiple चीज़ों के उपर group buy कर दो और you can do so many things right बहुत powerful होता है group buy और group buy से आपको questions भी पूछे जा सकते हैं क्योंकि group buy useful होता है ठीक है एक और कर रहे है having having क्या होता है having filter करता है group buy के output को filter करता है जैसे where select के output को filter करता है वैसे ही having group buy के output को filter करता है कैसे देखो let's say मुझे निकालना है I'll think of a question so screens का मतलब होता है कि movie कितने screens पे release हुई across India या पता नहीं worldwide I have no idea screens का मतलब है कितने screens मिले जितने ज़्यादा screens मिलते है उतना ज़्यादा chance होता है success का तो मुझे क्या निकालना है मुझे उन actors का नाम चाहिए जिनको on an average thousand से ज़्यादा screens पे release मिलता है मुझे ये निकालना है इस बार मैं आपको top 5, top 10 निकालने को नहीं बोल रहा इस बार मैं बोल रहा हूँ मुझे वो actors का नाम बताओ जिनकी movies को on an average thousand से ज़्यादा screens पे opening मिलती है तो इस बार आप limit नहीं लगा सकते limit का scene नहीं है इस बार आपको having use करना पड़ेगा देखो कैसे लिखोगे आप you would write select obviously आपको actor दिखाना है और आपको दिखाना है average average of screen from average of screen को let's call opening ठीक है from movies group by होगा on top of actor order by अभी करनी की ज़रूद नहीं है you would write having opening greater than thousand और अब मैं order by लगा रहा हूँ order by मैं कर रहा हूँ फिर से opening के ही उपर descending order में सबसे ज़्यादा opening on an average जिस actor को मिलती है मैं उसका नाम सबसे पहले print कर रहा हूँ और फिर वहाँ तक list जाएगी जहाँ तक thousand होगा अगर मैं इस code को run करूँ by the way guys बहुत लोग ऐसे code लिखना प्रेफर करते हैं मैं आपको बताता हूँ ऐसे भी बहुत लोग प्रेफर करते हैं कुछ लोगों को यह बहुत clear तरीका लगता है अगर अगर आप पीछे जाने लग जो तो आच्छिली खांस पीछे होंगे क्योंकि कि इन लोग की शुरू की movies को उतने screens नहीं मिलते होंगे initially इंडिया में उतने screens थे भी नहीं जबसे पुराने actors काम कर रहे हैं तबसे तो थे भी नहीं सारे screens तो अभी recent वाले actors में जादा होगा साफली खान is such an old actor but he is getting less screens than Neha Sharma क्योंकि उसने recently start किया जब multiplex culture आ गया तो obviously उसके बाद number of screens बढ़ गए एक ही movie hall में 4-4 screens है तो फिर obviously ठीक है but I was showing कि आप having इस तरीके से use करते हो having is like where condition for group by ठीक है तो कभी भी आपको filter करना है किसी एक given condition पे group by करने के बाद तो आप having use करते हो that is how having is used ठीक है तो हमने ये चीज़े cover की guys sorting grouping having अब जल्दी से क्या करते हैं थोड़े से mcq solve कर लेते हैं हाँ इसका थोड़ा answer बताना guys जल्दी से this question that's a simple question आपके पास last name में disuza है और आपने ये query चलाया can you tell me इस query को चलाने के बाद आपका output क्या होगा तो simple question actually बस substring यूज़ हुआ है उसके बाद length यूज़ हुआ है बहुत ही simple question है हाँ यहाँ पर पूछ रहा which of the following aggregate functions can be applied to both numbers and character type columns count हो सकता है और बताओ min max करेगा min max भी करता है let me show you अगर आप यहाँ पर SQL run करो and if you write select min of title from movies तो यह आपको वो movie निकाल के देगा जो सबसे पहले आएगा dictionary में जिसके नाम जागे dot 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 है अगर आप max निकालोगे तो तो वही basically ask की value वाला logic लगाता है अगर आप यहाँ पर max लगाओगे तो it will give you zulmy जो dictionary में सबसे last में आएगा movie ठीक है तो बताओ min max भी काम करता है average obviously काम नहीं करेगा some obviously काम नहीं करेगा character के उपर यह आपका answer है इसका answer बताओ कोई आपके पास एक table है t और उसके अंदर एक single column है a जिसमें 4 rows है और उन 4 rows में value है 100, 200, null और 300 फिर आपने यह query चलाया आपका output क्या होगा error नहीं होगा values का null होगा जैसी आपने यह किया आपको null set मिला null set के उपर आप max लगा होगे तो null ही मिलता है error नहीं आएगा it's not an error और 9 rows नहीं आएगा एक row आएगा उसमें null लिखा हुआ होगा sorting data का कुछ example हाँ यह बता ना which of the following statements is false about order by order by के बारे में कौन-कौन सा statement false है order by can be used with date attributes date column के साथ काम कर सकता है order by सही लग रहा है गलत लग रहा है सही है date के साथ आप काम कर सकते हो यहाँ पर date है यहाँ पर date है release date but unfortunately यह where care है इसलिए मैंने इसके उपर लगाया नहीं but यह statement सही है order by default sort is ascending order यह भी सही है where clause can be used after order by clause where clause हमेशा order by के पहले यूज होना चाहिए यह गलत है order by only works on number column ऐसा नहीं है character के उपर भी काम करता है ठीक है next हाँ इस question का answer बताओ guys यह query run करने पे इन तीनों में से क्या होगा आपके पास एक employee table है जिसमें यह तीन यह चार columns हैं आपने यह query run किया what would be the output bs का answer आप order by को where के पहले यूज नहीं कर सकते यह वाला question करो यह question time waste करने वाला question है आपके पास यह input है और आपको यह output चाहिए इन में से कौन सा query ऐसा कर सकता है इसका answer last है आप salary के basis पे पहले कर रहे हो और फिर आप e-name के basis पे कर रहे हो salary के basis पे पहले हुआ और फिर उसके हिसाब से e-name के basis पे ascending हुआ इसलिए jack उपर है James से ठीक है क्योंकि दोनो ascending order में देख रहो दोनो ascending order में मतलब at least यह Ethan सबसे उपर आना चाहिए था पर यह Ethan सबसे उपर इसलिए नहीं है क्योंकि salary इथन का सबसे ज़ाद है तो priority salary का था salary पहले ascending order में हुआ और फिर e-name हुआ यह राई question इसका answer बताना guys answer 4s का आप से क्या पूछा जा रहा है consider the following quotation table how many rows would be displayed when the following query is executed जब यह query run करेगा तो कितने rows आएंगे right query क्या है item count count from quotation group by दो चीजों के उपर group by कर रहे हो और फिर यह operations लगा रहे हो तो group by करने के बाद जितने groups बनेंगे उतने ही तो rows आएंगे तो basically आपको बस count करना है कि supplier ID और item code में कितने groups बन रहे है तो एक group तो यह वन गया बट यही same group यहाँ पर repeat कर रहे है और बाखी के तीन groups है तो total मिलाके चार groups हुए इसलिए आपका answer 4 है इसका answer बताओ आपको बताना है you have to display department wise average salaries sorted in descending order जैसे आपको department wise करना है मतलब आपको group by लगाना है और group by लगाना है department के उपर तो बस यह हो सकता है या फिर यह हो सकता है बाखी दोनों options तो ऐसे ही गलत हो गए फिर आपको बोला गया है कि average निकालना है तो average salary आपने निकाला दोनों जगा फिर आपको बोला गया है descending order में sort करना है average salary तो यहाँ पर ही आप average salary को descending order में sort कर जो option C is the correct answer और देखते हैं इसका answer बताओ हमेशा याद रखना group by के उपर filter करना है तो having लगेगा तो where वाला option तो गलत ही है बाकी के तीन देखो आपको उन departments को display करना है जहाँ पर minimum एक employee है बोले हाँ option C सही लग रहा है इसका ठीक है देख लेना आप यह question अगर आपको difficult लग रहा है तो हाँ इसका बताओ which statement shows the department ID minimum salary and maximum salary paid in that department only if the minimum salary is less than 5,000 and maximum salary is more than 15,000 department wise आपको करना है तो आपको group by लगाना है group by लगाना है तो having लगेगा where नहीं लगेगा तो यह दोनों तो ऐसे हट गए इधर बात करते हैं अब दोनों में आप min max salary निकाल रहो यहाँ पे आप group by करी नहीं है इसका option D होगा क्योंकि आप आप group by भी कर रहो having भी कर रहो option D इसका सही है यह order guys हमेशा याद रखना from join join नहीं पड़ा है अभी where group by having select distinct order by यह order आपको याद रखना होगा इसका answer बताना फ्रोड़ा जब भी कोई operation करने के बाद ऐसे कुछ नाम लिखा होता है तो यह actually as होता है मतलब आप बोल रहो कि यह solve करके इसको इस column के नाम की तरह display करो तो यह as है ठीक है see simple question था है now guys let's start with case statement ठीक है so case क्या होता है case is basically if else for databases so हर programming language में आपके पास if else लिखने का capability होता है जब भी आपके पास अलग-अलग conditions के इसाब से अलग-अलग outputs देने होता है तो आप if else use करते हो same चीज यहाँ पे case करता है case क्या करता है case आपको अगर कभी भी conditional तरीके से data निकालना है अपके database के अंदर से तो you use case statement ठीक है I'll give you one example हमारे पास जो Bollywood database है उसमें जो movie stable है let's say हमें क्या करना है हमें हर movie का profit calculate करना है और फिर हमें बताना है कि वो movie like उसका performance कैसा था hit है, super hit है, flop है, average है हमें ये निकालना है तो इसका logic कैसे लिखोगे आप आप सारी movies का profit calculate कर लोगे profit calculate करने का मतलब है you will subtract budget from worldwide gross income तो आपको profit मिल जाएगा हर movie का और फिर आप क्या करोगे उस profit के उपर आप एक logic लगाओगे कि अगर profit negative है it means it's a flop movie अगर profit 25 करोड तक है 0 से 25 करोड तक अगर आपका profit है then it's a average movie 25 करोड से 100 करोड तक it's a hit और 100 करोड के उपर कमाने वाली super hit हमें इस तरह का एक output दिखाना है user को ठीक है तो यह आप कैसे लिखते हो आप sql में जाते हो और आप लिखते हो select title then you type you calculate the profit so you write worldwide gross minus budget कॉमा इसको आप बोल सकते हो profit कॉमा अब जो थर्ड चीज है यहाँ पर आपको दिखाना है verdict क्या है column का नाम होगा verdict तो आप यहाँ पर लिखोगे case case statement और case की नीचे आप if else type का structure create करते हो यहाँ पर if नहीं होता है यहाँ पर when होता है ठीक है when this thing is greater than hundred crore then I would return super hit when this thing is greater than 25 crore then and and this thing is less than hundred crore then I would write hit when this thing is greater than zero and this thing is less than 25 crore then I would print average or last else else flop और इतना करके आप end कर देते हो case को so you write end as verdict column का नाम that's it और इसके बाद बस बाहर आके लिग देते हो from table का नाम that is movies so basically आपने क्या किया title फेच किया profit फेच किया और third column के लिए आपने case लगा दिया और case में आपने when when लगाए when is basically if और if होने पर क्या करना है that is then और last में एक else होता है which will handle everything else और end as column का नाम verdict from movies that's it guys अब अगर आप इसको run करोगे तो you would get this यह देखो अगनिपत since it has earned 123 करोड it is a super hit ठीक है और अगर कोई 25 करोड के range में होगा जैसे 13 है तो this is an average और जितने भी negative है they are all flops ठीक है तो इस तरह का conditional output देने के लिए you use case statement ठीक है ठीक है guys next we are starting joints okay joints बहुत ही important चीज होती है और थोड़ा difficult भी समझा जाता इसको बहुत difficult नहीं होता unless until आप बहुत ज़्यादा tables पे join नहीं कर रहे हो join का पूरा funda वस यह है कि आपको आपके database में से कुछ data चाहिए but वो data एक single table में नहीं है distributed है अलग-अलग tables में है तो उस data को आप कैसे fetch कर सकते हो ठीक है यह होता है join so join अलग-अलग types के होते है first होता है cartesian product then inner join self join और फिर तीन और joins होते है left outer join इनको outer joins भोलते है left outer, right outer, full outer यह इतने joins आपको पढ़ने है so yeah guys let's start with cartesian products cartesian product क्या होते है आपने शायद पढ़ा भी होगा maps की class में sets में पढ़ा होगा cartesian product क्या होता है cartesian product में क्या होता है कि let's say आपके पास दो sets है 1, 2, 3 और आपके पास एक और set है 4, 5 तो इनका अगर आप cartesian product निकालोगे तो it will basically be this this will be the cartesian product हर किसी का हर किसी के साथ combination is called cartesian product हर किसी का हर किसी के साथ जबाब combination निकालोगे cartesian product ठीक है यह same काम आप क्या कर सकते हो आप दो tables के case में भी कर सकते हो I'll show you so मैंने आपर एक database और बनाया है by the name of whatsapp इसका मैं structure आपको एक बार बता दे रहा हूँ यहाँ पे तीन tables है so users है membership है groups है ठीक है so अगर मैं users पे click करूँ तो यह मेरा users का table है इसमें हर user का id है name है उसका age है और फिर emergency contact user id है मतलब अगर इस user को कोई problem है तो आप इस user को contact कर सकते हो user id 11 which is this guy ठीक है अगर इस user को कुछ problem है तो आप इस user को contact कर सकते हो which is this guy ठीक है तो यह अपना user id है user table है then we have groups वाला table so groups में मिर पास है दो columns group id group name जैसे whatsapp में groups होते है ठीक है फिर है मिर पास membership so membership में तीन चीज़े है membership id group का id और इसका user का id तो for every user that is in a group it has got a membership id ठीक है ऐसा table structure क्यों लिया मैंने क्योंकि और कोई सही तरीका नहीं है मैंने आपको बताया था first of all कोई बता सकता है कि यहाँ पर जो users table है और जो groups table है इन दोनों के बीच में relationship कैसा है one to one one to many many to many many to many होता है एक user multiple groups का part हो सकता है और एक group में multiple users हो सकते है तो this is a many to many relationship और मैंने आपको बोला था कि जब भी many to many relationship होता है आपको तीन tables बनाने पड़ते है तो that is why मैंने users table बनाया एक groups table बनाया और इन दोनों का relationship दिखाने के लिए मैंने एक membership table बनाया चीक है membership table बनाया तो that is why इस database का structure ऐसा है अब मैं क्या कर रहा हूँ ध्यान से देखना जैसे भी मेरे पस users में I have got 6 rows और groups में I have got 4 rows तो कोई सोच के बताएगा अगर मैं इन दोनों tables के ऊपर Cartesian product apply करूँ तो जो resultant table आएगा उसमें rows कितने होंगे users match 24 24 right for every user आप एक बार group में खुसोगे तो 6 users है 4 groups है तो 24 results आएंगे ठीक है लेट मी शो यू आप क्या code लिखोगे आप लिखोगे select all from users Cartesian product के बदले आप यहाँ पे cross लिखोगे cross join Cartesian product को mys equal cross join बोलता है और यहाँ पे आप लिखोगे groups that's it बस इतना code आप लिखोगे select star from users cross join groups और इतना करगे आप जैसी go पे क्लिक करोगे यह रहे 24 tables so हर user का 4 group के साथ नाम आएगा although इसका यह मतलब नहीं है कि हर user हर group का part है ऐसा नहीं है हम बस Cartesian product कर रहे है तो हम सारे combinations दिखा रहे है सारे possible combinations it does not mean कि यह बंदा इन चारो groups का part है यह बंदा इन चारो groups का part है ऐसा नहीं है ठीक है this is just all possible combinations जो cross product या फिर Cartesian product आपको दिखाता है ठीक है this is Cartesian product क्या फाइदा हुआ इसका Cartesian product to be honest बहुत काम की चीज नहीं होती है बहुत ज़्यादा जगह पे आपको ऐसे ऐसा नहीं होगा कि बहुत helpful है बहुत काम आ रहा है Cartesian product ऐसा नहीं होता है बट कभी-कभी कुछ situations में में भी काम आ जाए जैसे कि लेट से आपके पास employees है और आपके पास jobs है तो आप हर employee को हर jobs के साथ check करना चाते हो कि ये employees job के लिए कैसा है तो you are just trying out multiple combinations you can do that, that could be one scenario और भी कुछ scenario हो सकता है जहाँ पे Cartesian product काम आ जाए बट generally speaking Cartesian product काम का नहीं होता Cartesian product इसलिए use होता है क्योंकि बाकी joints इसलिए पढ़ा जाता है क्योंकि बाकी joints Cartesian product के उपर based होते है अब अगर आपसे कोई बोले कि एक pseudo code बनाओ Cartesian product का तो pseudo code कैसा दिखाई देगा मालो आपके पास यहाँ पे table है there is a table जिसमें you have got four rows और आपके बास एक और table है जिसमें you have got three rows यहाँ पे four rows है there are four rows and there are three rows तो तो can you tell कि like अगर आपको कोई बोले Cartesian product का logic लिखने के लिए तो logic कैसा होगा logic कैसा होगा अब दो nested loops चलाओगे for every row this is t1 this is 2 t2 for every row in t1 अब इसके अंदर लूप चलाओगे for every row in t2 और अंदर आपको जो भी करना है so logic बहुत सिंपल है यहाँ से एक row उठा रहे हो उसको इसके साथ multiply कर रहे हो उसको इसके साथ कर रहे हो इसको इसके साथ भी कर रहे हो same goes with this one same goes with this one same goes with this one and same goes with this one so basically आप nested loops चलाते हो इसका logic तो बस यही है nested loops that is what you do next we are going to do inner join ठीक है joins जो main joins होते हैं वो एक बार पढ़ लेते हैं चार तरीके के joins होते हैं आपको चार हो ही पढ़ने हैं let me show you मालो आपके पास when diagram से बता रहूँ मैं आपको let's say आपके पास यह एक table है यह दूसरा table है this is A this is B तो यह जो area है common area this is अगर आप यह निकालते हो तो this is called inner join inner join ठीक है अग के पास यह दो tables हैं और आप यह area निकाल रहे हो अगर A और B तो इसको बोलते हैं left join ठीक है अगर आप बना रहे हो यह और यह और अगर आप यह area निकालते हो this is called right join यह इसको left outer join भी बोलते हैं और अगर आप यह पकड़ रहे हो इसको right outer join भी बोलते हैं ठीक है और अगर आप यह पकड़ रहे हो this is A this is B इसको बोलते है full outer join यही चार joins आपको पढ़ने हैं यही चार joins आप यूज करोगें ठीक है पहले देखते है inner join inner join देखने के पहले I will show you two tables users and membership so यह मेरा users table है मेरे पास there are six users these are the six users ठीक है then I have my membership table जिसमें there are eleven entries मतलब 11 users के बारे में यहाँ पे detail है ठीक है तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे user ID 1 group ID 1 का part है user ID 2 group ID 1 का part है 3 भी 1 group का part है 4 भी 1 का part है 1 2 का part है 4 2 का part है 1 3 का part है 3 भी 3 का part है 1 4 का part है और 5 1 का part है 6 1 का part है but unfortunately you can see यह 5 बोलके कोई user यहां है यहां पर कोई 5 नहीं है similarly यहां पर कोई 6 भी नहीं है 5 और 6 है यहीं नहीं users delete हो गया या कुछ भी problem होगा but membership table में बोला गया है कि 5 और 6 group id 1 का part है बट यह दोनों users exist ही नहीं करते चीक है एक और चीज एक और चीज क्या है कि यहां पर कुछ users है जो किसी group का part नहीं है जैसे कि कौन सा user 8 और 11 यहां पर देखो 8 और 11 अगर आप notice करो तो किसी भी group के part नहीं है तो मतलब अगर आप इसको draw करो तो यह कुछ ऐसा है अगर यह आपका membership table है और यह आपका user table है तो user id user id 11 sorry user id 8 और 11 यहां पर गिरेंगे और membership में अगर आप घुसो तो user id 5 और 6 वो यहां पर घुसेंगे so this is membership this is user so यह दोनो users membership में नहीं है और यह दोनो user user में नहीं है बाकी सारे user बीच में है तो basically the idea would be this कि जैसे ही आप join करोगे तो ना 8 दिखाई देगा ना 11 दिखाई देगा ना 5 दिखाई देगा ना 6 दिखाई देगा बाकी सब कुछ दिखाई देगा ठीक है let me show you कैसे करोगे आप यहां पर जाओगे और आप query लिखोगे join का query ऐसे लिखते है select all from membership m join users u joining condition हमेशा कोई एक common column होगा and that common column is membership के अंदर user id and this should be equal to user के अंदर id so मैंने यहां पर क्या कर रखा है membership को m बुला रहा हूँ मैं user को u बुला रहा हूँ ठीक है और मैं बोल रहा हूँ m का user id u के id के बराबर होना चाहिए that is the rule और अब मैं जब इसको चलाओंगा यह देखो यहां पर आपको सिर्फ वही users दिखाई देंगे जो दोनों के common है 5, 6, 8 और 11 नहीं दिखाई देंगे यहां पर आप notice करना 5, 6 यह हमेशा common वाले आएंगे यह देखो यह दोनों हमेशा common रहेंगे क्योंकि हमने logic क्या लगा दिया अभी भी आप वो nested loop चला रहे हो बट nested loop के अंदर check कर रहे हो कि यह condition जब true है तब ही आपका code काम करना चाहिए I'll show you one demonstration inner join का by the way आप join लिख सकते हो या फिर inner join भी लिख सकते हो default join जो है mysql में that is inner join तो आप सिर्फ join लिखते हो तो समझ जाते है कि inner join करना चाहते हो I'll show you one demonstration इस चीज़ का so that आपका दिमाग थोड़ा clear हो I will go to inner join यहाँ पर लोग ने बहुत अच्छे से algorithm बना के रिखा है जैसे यह algorithm है cross join का Cartesian का यहाँ पर क्या होता है अगर आपको इस table और इस table के बीच में if you have to create Cartesian product तो यहाँ पर 3 है यहाँ पर 2 है मतलब 6 rows बनेंगे तो होगा क्या यहाँ पर देखो लिखा होगा है for each row r1 in employee table यहाँ से हर row को निकाला जाएगा for each row r2 in computer table फिर यहाँ से हर row का निकाला जाएगा और add combined result to result यहाँ पर दोनों का combined result आ जाएगा ठीक है देखना जैसी मैं next पर क्लिक कर रहूँ यह आपका first row इस first row के लिए आप यहाँ पर गुसोगे और result निकाल दोगे फिर इसी first row के लिए आप second वाले row में गुसोगे और second result निकाल दोगे अब यह अंदर वाला table loop खतम हुआ फिर आप second वाले row में गुसोगे उसके लिए अंदर वाले में फिर चौथा फिर पांचवा फिर पांचवा that is how Cartesian product works this is the output this is Cartesian product का demo ठीक है now I'll show you inner product का inner join का demo inner join में क्या होता है अभी भी आप सेम काम कर रहे हो आप ये row उठा करके सब के साथ compare कर रहे हो बट इस बार आप एक चीज़ चेक कर रहे हो कि row 1 का computer ID should match with row 2 का computer ID जब तक ये matching नहीं होगा इस column में जब तक matching नहीं होगा तब तक आप इस result में नहीं enter करोगे देखो first में गुसे आप यहाँ पे गुसे अब आप चेक करोगे कि ये दोनों match कर रहे है की नहीं ये दोनों match कर रहे है तो entry हो जाएगी देखो green हो गया entry हो गये ठीक है अब आप अगले वाले में गुसे फिर से आप चेक कर रहे हो कि ये और ये same है की नहीं नहीं है entry नहीं होगी red हो गया अब अगले रो में आगए ठीक है फिर से आप चेक कर रहे हो कि ये null match कर रहे है की नहीं नहीं कर रहे है अगले वाले से भी नहीं कर रहे है फिर आप यहाँ पे आगए अब आप चेक कर रहे हो दोनों का common, ये condition जब तक true नहीं होगा, तब तक आप result नहीं display करोगे, that is how it works, let's do left join, left join करने में क्या होता है, वो समझते हैं, फिर से देखो, left join का मतलब है, कि left वाले table का सारा content आएगा, left table कौन सा होता है, जैसे यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए, कि left table कौन सा है, तो क्या बोलोगे, कौन सा table left है, जो भी left side में, आप देख रहो इस query को, अपने left side में देखो, membership है, तो membership is the left table, user बात में आ रहा है, that is the right table, तो जो table पहले आता है query में, वो होता है left table, और जो बात में आता है, वो होता है right table, ठीक है, यह हमेशा याद रखना, तो यहाँ पर मैं क्या बोल रहा हूँ, कि जितना match करेगा, उतना तो रखना ही है, जितना match नहीं करेगा, एका, उसको भी रखना है, मतलब इसका यह हुआ, कि यह मेरा membership table है, इस row को और इस row को रखोगे data में, तो इनका, इसके सामने जो user का detail होगा, वो null आएगा, let me show you, अगर आप फिर से code लिखते हो, और इस बार आपका code अगर यह है, select all from membership m, join users u, और join इस बार मैं कर रहा हूँ, left outer join, on m.uid is equal to u.id, same ही है जब कुछ, बस मैंने इस बार join के बदले, left outer join किया, ठीक है, अब देखना क्या होगा, इसका output will be this, कि membership के सारे रोज आएंगे, no matter what, यह देखो, membership के सारे रोज आ रहे हैं, in fact last वाला भी आ रहा है, जहां पर user id 5 और 6 है, बट उसके आगे, you can see, user table से, since कोई record fetch नहीं हुआ, सारी values null है, that is how this thing works, ठीक है, इसका भी demonstration देखो, अगर आप आगे जाओ, left outer join है, तो यह table left table है, यह table right table है, ठीक है, और यह आपका query है, तो logic कुछ ऐसा है, कि for each row r1 in employee table, ठीक है, अब क्या गरोगे आप, set matched in computer to false, matched in computer to false, यह basically एक algorithm है, अब आप अंदर घुसे, यहाँ पे matched in false है, आप अंदर घुसे, और आपने check किया, कि match हुआ की नहीं, match हुआ, तो आपने result डाल दिया, और इसको green कर दिया, इस flag को आपने green कर दिया, ठीक है, फिर आप second row में गए, और आपने, फिर से comparison किया, इस बार match नहीं हुआ, match नहीं हुआ, तो, match नहीं हुआ, तो आपने, यह नहीं किया, add नहीं किया, और set matched in comparison to true भी नहीं किया, आप वापस आ गए, हाँ, अंदर वाला loop खतम हो गया, तो आप बाहर आ गए, और आपने बाहर आ कर किया किया, if match in computer is false, तो add गर दिया, जो कि condition true है, क्या हुआ यहां पर एक बार रुखो, एक बार देख लेते हैं क्या हो रहा है यहां पर, एक बार स्टार्टिंग से करते हैं, तो आपने पहला रुख उठाया, एक flag था, उसको false कर दिया, अंदर वाले loop में गुसे, basically दूसरे table में गुसे, आपने compare किया, यह true है, तो आप अंदर वाले if के अंदर गुसे, और आपने add कर दिया, flag को आपने true कर दिया, फिर आप दुबारा अंदर वाले loop में गए, second वाले को पकड़ा, इस बार यह match नहीं कर रहा, तो आप अंदर नहीं गुसे, और अंदर वाला loop खतम हो गया, अंदर वाला loop खतम हो गया, तो आप बाहर आए और आपने check किया, इस बाहर निकल गए और आप सीधे अप यहाँ पर आगए, second row ठाने, यह true नहीं है, आप सीधे यहाँ पर आगए, अब आप second row की बात कर रहो, ठीक है, second row में आपने क्या किया, फिर से इसको false कर दिया, फिर से वहाँ पर गुसे, आपने compare किया, this is false, तो आप if में नहीं गुसे, आप अगली line में चले गए, ठीक है, यहाँ पर भी it is false, आप यहाँ आ गए, और अब अगर यह false है, तो आपने इस employee को यहाँ पर add कर दिया, like this, ठीक है, और यह सब obviously नहीं है आपके पास, तो आप null डालते जा रहो, फिर आप आगे गए, third वाले की case में, match नहीं किया, match नहीं किया, फिर आप बाहर आए और आपने add कर दिया, and that's it, that is how this thing is working, ठीक है, basically आप flags को use करके, you are making sure कि comparison नहीं भी हो रहा है, तो right वाले का, sorry, left वाले का rows entry कर जाए, ठीक है, that is how this logic is working, basically the idea is important, आपको ये कोई code लिखने को नहीं बोलेगा, आपके पास ये funda already है, आप उसको use कर सकते हो directly, मैं बस आपको बस algorithmic point of view से समझा रहा था, कि ऐसे चीज़े काम करती है, ठीक है, तो ये हो गया left outer join, next आपका होता है, right outer join, next is right outer join, right outer join के case में क्या होता है, आपका no matter what, right वाले का सारा रोज आएगा, ठीक है, जैसे कि अगर मैं यहाँ पे जाओं, तो यहाँ पर आपके बस अभिनव, और राहूल बोलके दो users हैं, जो किसी group का part नहीं है, बट फिर भी, यह दोनों दिखाई देंगे, और इनका group info नल आएगा, तो अगर मैं वापस जाओं इस code में, और यहाँ पे जाके मैं लिखो, select all from membership m, join users u on, condition सेम रहेगा, m.id, m.uid is equal to u.id, यह मेरा condition है, और इस बार join कौन सा रहेगा, right, outer join, तो इस बार क्या होगा, users सारे दिखाई देंगे, भले उनका membership ना हो, जैसे आप go पे click करोगे, यह देखो, सारे users दिखाई दे रहे हैं, और यह दो users भी दिखाई दे रहें, बट इनका membership कुछ नहीं है, तो वो सब कुछ नल आ रहे है, just opposite of what left outer join was, ठीक है, and the last one is full outer join, so full outer join के case में, दोनों के सारी चीज़े आएंगी, ठीक है, दोनों की सारी चीज़े आएंगी, वो users भी दिखाई देंगे, जो exist नहीं करते, और वो users भी दिखाई देंगे, जिनका कोई membership नहीं है, ठीक है, but unfortunately आपके पास, directly mysql में, full outer join नहीं होता है, मतलब you cannot write this code, I'll show you, ये code काम नहीं करेगा, this will not work, full outer join will not work, so अगर मैं इसको run करूँ, देखो बोल रहा है, ये काम नहीं कर रहा है, ठीक है, अगर आपको full outer join चाहिए, तो आपको क्या करना पड़ता है, अलग से left outer join चलाना पड़ता है, और अलग से right outer join चलाना पड़ता है, और उनके बीच में आपको union करना पड़ता है, union भी एक operation होता है, जो दो queries को जोड़ता है, ठीक है, next हम लोग जल्दी से union कर लेते हैं, फिर देखेंगे कि full outer join कैसे बनता है, union क्या करता है, कि union आपके दो queries के result को जोड़ता है, let me show you, let's say, अगर मुझे, मिर पास groups में, group ID है, और मिर पास users में, user ID है, मुझे क्या करता है, मुझे users से ID निकालना है, group से group ID निकालना है, और दोनों को जोड़ना है, तो मैं क्या करूँगा, मैं ये code लेकूँगा, I would write, select ID from users, और इसको मैं union करूँगा, with this statement, select group ID from groups, दो queries के result को जोड़ रहा हूँ, अब जोड़ते टाइम आपको हमेशा याद रखना है, कि जितने number of columns आप यहाँ पे ले रहे हो, उतने ही number of columns आपको यहाँ पे लेने हैं, आप ऐसा नहीं कर सकते कि उपर एक column लिया, नीचे दो column ले रहे हो, कभी काम नहीं करेगा, second consideration, इन दोनो number of columns में, हर column का, जो data type है, वो same होना चाहिए, आप ऐसा नहीं कर सकते कि यह integer है और यह character है, यह दो considerations आपको हमेशा माननी पड़ेंगी, third, union will always give you the unique results, कभी भी result repeat नहीं होंगे, so इसका मतलब यह हुआ, कि यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 तक है, और यहाँ पर आपके पास, 1, 2, 3 है, तो 1, 2, 3, since already आ चुका है, दोबारा 1, 2, 3 नहीं आएगा, हर चीज एक बार आएगा, तो अगर मैं यह वाला query run करूँ, तो आपका output यह होगा, 1, 2, 3, 4, 8, 11, and 7, सारे unique values, दोनों outcome से, अगर आपको सारी values चाहिए, irrespective of repeat हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो आपको union all statement use करना पढ़ता है, you would write this code, अगर आप यह लिखोगे, union all, यह आपको सारे के सारे values देगा, यह देखो, 1, 2, 3, 4, 8, 11, और फिर 1, 2, 3, 4, यह groups है, और यह आपको सारे users है, ठीक है, तो union का काम क्या होता है, दो queries के result को जोड़ना, बट दो conditions होती है, पहला number of columns सेम होने चाहिए, दूसरा type of columns भी सेम होने चाहिए, ठीक है, यह logic हम लोग use करेंगे, full outer join create करने के लिए, so what we will do is, we will write this code, we will write, select all from membership m join, join में left outer join, users you, यह मेरा पहला query है, इसको मैं union कर रहा हूँ, और मैं लिक रहा हूँ, select all from membership m, right outer join, users you, और obviously मैं एक चीज भूल गया, कि जब भी आप join करते हो, आपका एक criteria होता है, join करने का, और वो criteria है, m.id, m.uid, is equal to, u.id, ठीक है, similarly, यहाँ पर भी, m.id, is equal to, u.id, this is the code, और जैसी आप इस code को run करोगे, पहले, उपर वाला result आ जाएगा, उसके नीचे, नीचे वाला result जुड जाएगा, और unique values आएगी, repeat नहीं होगा, unique values आएगी, जैसी go पर क्लिक किया, यह देखो, यह तो ठीक है, 5 और 6, यह values कहां से आ रही है, अभिनव और राहूल के लिए, यह तो खाली होना जाएगा, अभिनव और राहूल किसी भी ग्रूप के पार्ट नहीं है, यह कैसे हो रहा है, user ID 3 से क्यों जूड़ा है, query में थोड़ा गलत है, क्या गलत है, same.uid होगा, last वाला, oh oh, mid क्या होता है, oh, mid वो है, sorry, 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 my bad, sorry, गलती क्या, यहाँ पे, uid होगा यह, mid यह अक्चली membership ID है, इसलिए गलत result दे रहा था, अब run करने पे, यह देखो, पहले यह हो गया, left outer join, और यह हो गया, right outer join, और सारी unique values को अपने जोड़ दिया, that is why आपको ऐसा दिखाई दे रहा है, ठीक है, that is why आपको ऐसा दिखाई दे रहा है, okay, so, हमने चारो joins देखे, हमने, inner join देखा, हमने outer join देखा, outer join में तीनों join देखा, एक और होता है special self join, यह हम लोग थोड़ी देर के बात करेंगे, उसके पहले, मैं आपको एक question दे रहा हूँ, उसको solve करने का try करो, यह देखो, आपका membership में, group ID भी है, user ID भी है, what I want is, इसकी मुझे हर user का नाम चाहिए, और उसके बगल में, वो कौन से group में है, वो लिखा होना चाहिए, जैसे नितिश, कौन से कौन से group में है, तो अगर नितिश group 1 में है, तो नितिश के आगे group 1 लिखा होना चाहिए, नितिश group 2 में भी है, तो उसके नीचे फिर से नितिश group 2 लिखा होना चाहिए इस तरीके का result चाहिए मुझे, तो एक बार सोचो क्या code लिखना पड़ेगा, query लिखनी पड़ेगी इस बार आपको तीन tables में join करना पड़ेगा आप पहले membership को join करोगे user से फिर membership को join करोगे group से क्योंकि group का information यह देखो, membership के पास यह information है कि हर user कितने group में है बड़ इसके पास ना user का नाम है ना group का नाम है, तो user का नाम user से join करके मिलेगा और group का नाम group से join करके मिलेगा, तो इस बार आपको दो groups मारने पड़ेंगे, देखो गईस कभी-कभी आपको 2 से जादा, 3 से जादा 4-5 टेबल पर भी join मारने पड़ते हैं एक बार देखो multiple joins कैसे मारते हैं देखो आप ये code लेखोगे, आप लेखो कि select मुझे निकालना है बस name, as in user का name और मुझे निकालना है group का name from membership m join users u join condition is m.uid is equal to u.id और फिर मुझे join करना है फिर से, जो result आई रहा है तो फिर से join करना है और ये सब inner joins हो रहे हैं join करना है फिर से on groups g और इस बार joining condition होगा m.gid is equal to g.gid ये मेरा code रहेगा गईज दो join statements हैं दोनों का अपना-पना criteria है और इसको run करने पे you should get this तो नितिश ग्रूप 1 का पार्ट है नितिश ग्रूप 2 का भी पार्ट है नितिश ग्रूप 3 का भी पार्ट है अंकित ग्रूप 1 का पार्ट है और किसी और का पार्ट नहीं है नेहा ग्रूप 1 की पार्ट है और नेहा ग्रूप 3 की भी पार्ट है So that is how this thing will work आप दोनो information निकाल पा रहे हो ठीक है और सिर्फ आठ ही आया 11 membership में से because बाकी तीनो या तो user ने मिला या तो group ने मिला ये देखो अगर आप browse पे जाओ तो 5 और 6 user ने मिला इसलिए ये दोनों रोज ignore हो गए और यहाँ पे group IDF4 ये group ही exist नहीं करता ये देखो group IDF4 है ही नहीं इसलिए 11 में से 3 rows ignore हो गए बाकी जो 8 थे उसके लिए उसके लिए मैंने user और group दोनों फेच कर लिया ठीक है? So that is how you do multiple joins एक से ज़्यादा join आप इस तरीके से करते हो ठीक है? चलो हमने यहाँ तक कर लिया inner join हो गए inner join में मैंने आपको multiple joins भी करके दिखा है outer joins भी हमने सारे कर लिये partition product भी कर लिया एक self join बचा है self join is a special case जहाँ पे आप एक table को खुद से ही join कर देते हो ऐसा कभी कभी requirement आ जाता है let me show you ऐसा एक requirement यह देखो यहाँ पे users है users है और साथ में उसका emergency contact user का id दिया हुआ अब जैसे नितिश का id is 11 तो मुझे कुछ ऐसा output चाहिए देखो मुझे कुछ ऐसा output चाहिए I'll show you यहाँ पे इसको minimize कर देता हूँ मुझे एक ऐसा output चाहिए कि नितिश के बगल में लिखा हो 11 वाले का नाम that is राहुल ठीक है अंकित के बगल में लिखा हो 1 वाले का नाम that is नितिश नेहा के बगल में भी नितिश राधिगा के बगल में 3 that is नेहा ठीक है? अभिनव के बगल में 11, मतलब राहुल और राहुल के बगल में 8, मतलब अभिनव मुझे ये output चाहिए This is the output that I want सोचो, इस बार मुझे ये output चाहिए Obviously ये सारा information इसी table के अंदर है but मैं directly नहीं निकाल पाऊँगा मुझे क्या करना पड़ेगा? इस table को खुदी से एक बार join करवाना पड़ेगा देखो आप क्या code लिखोगे? आप ये code लिखोगे आप लिखोगे select name comma name from users u1 जब मैं पहली बार same table को ले रहा हूँ और इसलिए मुझे first वाले का table से u1.name चाहिए और इसको मैं join करवा रहा हूँ users से और इसको मैं u2 बोल रहा हूँ और second वालो जो नाम चाहिए वो मुझे u2 table से चाहिए और join का condition क्या है? on u1.emergency contact is equal to u2.id this is my criteria जैसी मैं इसको run करूँगा यह रहा मेरा output c c nitish, rahul, ankit, nitish neha, nitish, radika, neha, abhinav, rahul, rahul, abhinav that is how this thing is working this is called self join इसका अगर आप को algorithm देखना है तो आप क्या कर सकते हो फिर just one second इसका algorithm आप देखोगे तो तुरंट समझ में आ जाएगा I'll go to self join अब यहाँ पे जैसे क्या हो रहा है यहाँ पे आप निकाल रहे हो कि employee का manager कौन है और manager में फिर से id दिया हुआ है जैसे 2 तो इसका manager 2 है मतलब यह बन दा है Ethan McCarthy ठीक है तो इसका logic क्या है इसका logic यह है कि आप यही आपका employee table है और यही same आपका employee table है दोनो same tables ठीक है आपने for each row in इसको उठाया यह आपका पहला row है उसके लिए आप इसमें घुसे और आपने check कि r1.manager यह value is equal to r2.id इसके बरावर है कि नहीं यह value इसके बरावर है कि नहीं है नहीं है है तो यही manager है James Potter का manager Emily Rayner like this ठीक है फिर आप अगली वाले में घुसे फिर सापने check किया null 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 तो इसका कुछ entry नहीं हुआ फिर यह बंदा आया यहाँ पे match कर गया और यह आपका output है और फिर 3rd वाले में बस that's it this is your output यही same काम हमने यहाँ पे किया जब हमने यह query चलाई this is called self-join कभी-कभी इसका ज़रवत पढ़ सकता है special cases में useful है और कभी-कभी आता है इस तरह के questions आपको मिल सकता है next is sub query sub query थोड़ा सा interesting है और थोड़ा सा difficult भी है sub query का मतलब होता है आपको यूज करना पड़ता है उससे क्या होता है कि आप complex problems solve कर पाते हो ठीक है जैसे if के अंदर if लगा सकते हो वैसे आप query के अंदर query डाल सकते हो ठीक है पहले अंदर वाला query solve होगा फिर बाहर वाला query solve होगा that is how nested queries work अब दो तरह के sub queries होते है एक होता है independent sub query और एक होता है correlated sub query ठीक है independent sub query का मतलब है कि अंदर वाले query का execution से बाहर वाले query के execution को कोई मतलब नहीं दोनों independently काम करते है दोनों के execution में there is no colliding factor correlated query में क्या होता है कि अंदर वाला query और बाहर वाला query they are related तो हमें दोनों तरह के queries पढ़ने है दोनों तरह के sub queries पढ़ने है independent sub query भी पढ़ना है correlated sub query भी पढ़ना है तो मैं आपको कुछ examples पहले दिखाता हूँ independent query के जहाँ पे अंदर वाली query को बाहर वाली query से फर्क नहीं पढ़ रहा ठीक है, let me show you इसके लिए I'll go to Bollywood movies वाला data set इसमें हम लोग काम करेंगे अब जैसे हमें ये निकालना है guys कि सबसे जादा budget वाली movie कौन सी है ये हमें निकालना है तो ये निकालने के लिए आप ने कल order buy करके किया था that was one way, एक दूसरा तरीका वो है कि आप सब queries use करो like ये लिखो आप ध्यान से देखना मैं लिख रहा हूँ select all the rows from movies where budget is equal to the output of inner query और इधर क्या लिखा हुआ है, इधर लिखा हुआ है select max of budget from movies so ये एक nested query है, जहाँ पे ये अंदर वाली query है और ये बाहर वाली query है, ठीक है तो पहले अंदर वाली query solve होगी तो अंदर वाली query में आपने simply equation पूछा है कि budget column का maximum value क्या है तो इस पूरे के बतले एक value आ जाएगा और फिर मैं, मालो ये value आ गया, ठीक है, और फिर मैं क्या कर रहा हूँ, मैं बाहर वाली query को execute कर दूँगा, तो मैं बोल रहा हूँ, select movies में से, वो movie जिसका budget ये है, अंदर वाला query अपना अलग run किया, बाहर वाला अलग run कर रहा है, और इसको अगर आप run करोगे, तो this will be the output, पद्मावत 215 करोड, ठीक है, that is how this thing works, तो अब यहाँ पर क्या scene है, कि कभी-कभी आपको, हो सकता है, अंदर वाला query एक ही result दे रहा हूँ, जैसे यहाँ पर, कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है, कि आपको अंदर वाला query multiple results दे रहा हूँ, जैसे उसका एक example मैं आपको बताता हू let's say, आपको सिर्फ उन्ही movies को list करना है, जिसमें actor का नाम A से start होता है, ठीक है, अब obviously actor का नाम A से start होगा, मतलब multiple actors होंगे, तो यह query को आप कैसे लिखोगे, आप इसको ऐसे लिखोगे, you would write, select all the rows, all the columns from movies where actor in this bracket, और यहाँ पे आप लिखोगे, select actor from movies where actor like A percent, that is how you will do it, आपने गया किया, आपने यह subquery चला दिया, So, इसका output will give you the list of actors, जो आपके database में है, जो उनका नाम A से start होता है, और फिर आप उसके उपर in चला रहे हो, तो, just give me one minute, एक बार मैं इस code को run कर रहा हूँ, directly, just to see, इसका output क्या है, This is giving me 624, because इसमें actors repeat हो रहे हैं, हमें repetition नहीं चाहिए, हमें क्या चाहिए, हर actor का नाम एक बार आना चाहिए, तो मैं क्या लिखूँगा, मैं लिखूँगा, select distinct actor from movies, where actor like A, अब ये सिर्फ 184 है, तो इतने actors हैं, जिनका नाम A से start होता है, these are unique, अब मैं इसको उठाऊँगा, और इस query को मैं इस तरीके से लिखूँगा, I would write, select all the movies, select all the columns from movies, where actor in this list, तो ये मुझे 184 actors का list मिलेगा, और उनी में से जो actors होंगे, उनी को मैं fetch करूँगा, तो इसको run करने से I will get इतनी movies, 624 movies, 624 movies में ये actors है, जिनका नाम A से start होता है, तो वह नहीं आपको बोरा था कि अंदर वाली query, ऐसा भी हो सकती कि आपको एक ही row दे, एक result दे, या फिर ऐसा हो सकते कि आपको multiple results दे, अगर आप multiple results ले रहे हो, तो आपको in में उसको लेना पड़ेगा, अगर single results ले रहे हो, तो उसको equal to में लेना पड़ेगा, या greater than, less than में लेना पड़ेगा, ठीक है, तो ये तो examples होगए guys, independent query के, अब मैं आपको एक difficult question पूछ रहा हूँ, try करना इसको answer करने का, मुझे, जो top five actors हैं, जिन्होंने आज तक सबसे ज़्यादा profit earn किया है, in total, जो हमने कल निकाला भी था, उन five actors की सारी movies चाहिए, तो कैसे करोगे ये code, using nested queries, group by अगर नहीं करना हो तो, group by, order by नहीं करना है, आपको ये निकालना है, वो सारी movies जिसमें actor, top five actor में से एक हो, और top five actor वो है, जिसकी movies ने सबसे ज़्यादा पैसे कमाए हैं, sum, सलमान खान की सारी movies का sum कर दो, that is the sum of सलमान खान का profit, वो आपको top five actors निकालना है, और उनके उपर आपको ये काम करना है, यहाँ पर आपके तीन nested queries लगेंगे, query के अंदर, query के अंदर, query लगेगा, ठीक है, देखो कैसे, आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको सबसे पहले निकालने top actors, अच्छा, order by तो लगे गई, order by और group by तो लगे गई न, उसके मेना तो नहीं हो पाएगा, select actor and उसका profit, profit कैसे निकलेगा, worldwide gross minus budget, और इसका sum करना है आपको, जितना भी उसने आज तक profits कमाए, सबका sum, from movies, group by, group by करना पड़ेगा, उसके मेना नहीं हो पाएगा, obviously, sorry, my bad, actor, और order by, this profit, as profit, profit के basis पे, descending order में, limit 5 कर दिया, असा करने से हमें, top 5 actors मिल जाएंगे, सल्मान, आमिर, शारुक, और अक्षे कुमार, and अजे देबगन, मिल गए, अब, मुझे इन में से actors का नाम चाहिए, इस पूरे में से actors का नाम चाहिए, तो I will copy this entire code, and I will write, select actor from this table, see, ये पूरी चीज, एक table है, उस table में से, मैं actors को निकाल रहा हूँ, तो ये nested query होगे, तो मैं जैसी run करूँगा, क्या हो गया, oh, select actor from this, और ये पूरा जो table बना, इसको आपको एक reference name देना पड़ेगा, कुछ भी एक reference name दे तो, let's say A बोल दिया आपने, ये पूरा एक table बना ना, बट इस table का कोई नाम नहीं, तो आप इसको एक नाम दे रहो, तो आप बस ऐसे लिख रहो, select actor from this table, और ये table क्या है, जो भी यहां से आ रहा है, ये syntax है, और go पे जैसे क्लिक किया, ये वही सारे actors का नाम आ गया, सल्मान, आमिर, शारू, अक्षय, अजे देवकन, ठीक है, अब मुझे इन पाँच actors से movies निकालनी है, तो I will copy this entire code, and I will write this code, select all from movies where actor in this table, ठीक है, आप चाओ तो यहां पे भी एक reference दे सकते हो, बी, उसे कोई फर्क नहीं बढ़ेगा, go पे क्लिक किया, reference देनी की जरूरत नहीं है, क्यों नहीं है, in है, और in में आपको directly मिल रहा है, अच्छा, आपको from, जब आप from में nested query डालते हो, तो तब आपको reference देना पड़ता है, जब आप where में डालते हो, तो आपको reference देनी की जरूरत नहीं होती, हमेचा याद रखना, from में अगर आप डाल रहे हो, nested query, तो आपको एक reference देना पड़ेगा, बट जब आप where के अंदर डाल रहे हो, तो you don't need to provide a reference, sub query, जहाँ पर अंदर वाला query, बाहर वाला query, अलग अलग चल रहा था, फिर कभी-कभी scene आता है, correlated query का, मतलब अंदर वाला query का execution, will depend on बाहर वाला query, ऐसा होता है कभी-कभी, I'll give you one example, let's say हमें पता करना है, कि हर genre की top profitable movie कौन सी है, अलग-लग genres है हमारे पस, मुझे पता करना है कि हर genre की सबसे profitable movie कौन सी है, horror की सबसे profitable movie कौन सी है, action की सबसे profitable movie कौन सी है, तो हर genre के लिए एक ही movie का नाम चाहिए, और वो है सबसे profitable कौन सी movie है, देखो आप यह query लिखोगे, आपको end में क्या दिखाना है, worldwide gross minus budgets है, इसको आप बोल दोगे as profit, ठीक है, select title, genre, profit from movies, from movies, where, this thing, this thing is equal to select, this thing, from movies, where, यहाँ पर मैं movies को बोल रहा हूं, m1, और यहाँ पर मैं movies को बोल रहा हूं, m2, where, m2.genre, is equal to, m1.genre, I'll just copy this once, और एक पर इस code को run कर रहा हूं है, subquery returns more than one rows, माक्स निकालने हैं मुझे, कितने output आया, 14 rows, सही लग रहा है, अडल्ट जॉनर में लव सेक्स और धोका, सबसे प्रॉफिटेबल है, मिस्ट्री में 36 चाइना टाउन, साइफाई में कोई मिल गया, हॉरर में रास्त्री, लव स्टोरी में ये जवानी है दिवानी, ड्रामा में दंगल, मसाला में बहु बली, डॉक्यमेंटरी में सचिन, कॉमेडी में गोलमाल है गेन, आक्शन में टाइगर जिंदा है, और ट्रिलर में रेस्थ्री, देखो, यही है आपका query, कैसे काम गढ़ रहा है, वो समझते हैं पर, यहाँ पर क्या हो रहा है, आपका अंदर वाला query is related to बाहर वाला query, कैसे, जैसे आपने first बार चलाया, तो first बार आपका, जो movie था, that was अगनी पत, मतलब, यह रापका first movie, अगनी पत, तो अगनी पत के आपके बाद सारे details हैं, उसका genre भी है, genre action है, तो आपने क्या किया, आपने पूछा, मुझे print करना है, title, genre, यह सब कुछ, from movies, wherever, this condition is true, तो अगनी पत, print होगा, या नहीं होगा, वो इस बात पर depend करेगा, कि यह पूरा expression true है की नहीं, अब यह expression निकालने के लिए, मुझे क्या निकालना है, अगनी पत का profit, जो मैंने तुरंद निकाल लिया, और फिर मैंने उसको equate करना है, इसके बराबर, अब इसको, इसके बराबर करने का मतलब क्या है, इसके बराबर करने का मतलब क्या है, यह वाले पर focus करते हैं, अब मैंने क्या किया, मैंने यह question किया, select max of budget from movies, अगर मैंने सिर्फ इतना query लिखा होता, तो सारे के सारे profit में, सबसे profitable movie निकल जाता, बट मैंने वहाँ पर condition लगाया, where, m2.journer, मतलब सिर्फ वही movies ले रहें, जिनका genre is equal to m1.journer, और currently हम अगनी पत का बात कर रहें, तो अगनी पत का genre क्या था, action, तो m2.journer will be equal to action, तो यहाँ पर अब मैं max निकाल रहा हूँ, सिर्फ action movies का, तो यहाँ पर मुझे एक number मिला, and that number is action movies का max, और उसको मैंने अगनी पत के profit से match किया, match नहीं हुआ, it means अगनी पत action genre की सबसे profitable movie नहीं है, अब यहाँ पर मालो tiger जिन्दा है होती, तो tiger जिन्दा है का जब आप profit निकालते, और उसको जब आप इस से compare करते, वो दोनों नंबर सेम आते, तो यह पूरा चीज true हो जाता, और जैसी ही पूरा चीज true हो जाता, तो आप tiger जिन्दा है का title, उसका genre, और आप उसका worldwide budget minus, worldwide gross मतलब minus budget आप print कर देते, तो this is correlated query, क्योंकि यहाँ पर अंदर वाला query, is actually depending on outer query, this is an example, अब आप इसको कोई और तरीके से भी solve कर सकते हो, आसा नहीं किस question को solve करने का यही एक तरीका है, I'm not sure, हो भी सकता है, बट यह एक example है, और मैंने जानवच के example create किया, so that आप example देख पाओ, कि correlated queries कैसे काम करती है, so that was the video guys, please comments नो बताना आपको कैसा लगा, although I would not say कि आपको बस यह video पढ़ने के बाद छोड़ देना चाहिए, इसके बाद I'll be attaching a resource list, जहाँ पर मैंने कुछ websites का नाम दिया है, जिनको आप जहाँ पर जाकर के practice कर सकते हो SQL, तो I would recommend इस video को complete करने के बाद, एक बाद आप उन websites पर जाके practice करो, ठीक है, so that's it from my side, thanks for watching, bye.